नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका study for civil services में। वीडियो को पूरा देखिए, कोई भी आपका फीडबैक है, कोई सजेशन है, तुरंत वीडियो में कमेंट करके जरूर बताइए। अच्छा लगे तो वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा। study for civil services का कोई भी पेड ग्रुप अगर आपको ज्वाइन करना है तो सिर्फ eight five six four double eight zero five three zero nine six nine six zero six zero eight nine seven five two three eight six four four five five यही नंबर है हमारे सिर्फ, जहां पे कॉल या WHATSAPP कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पे हमारा पेज जरूर फॉलो कर लीजिएगा, study for civil dot services है। ट्विटर पे हमको जरूर फॉलो कर लीजिएगा, at the rate study for civils है।
नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है study for exams में। दोस्तों, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि वीडियो एग्जाम का पेपर आपका कल और परसों होने वाला है। उसी क्रम में हम लोग सामान्य अध्ययन का जो है यह papa video रिलीज कर रहे हैं। इसमें जो है सभी सब्जेक्ट का कंप्लीट कंबाइन क्विक रिवीजन कराया जाएगा। तो आप लोग वीडियो एक से दो बार देख लीजिएगा, वीडियो हो सके तो इसकी स्पीड बढ़ा लीजिएगा और इससे आपकी परीक्षा में बहुत से प्रश्न देखने को मिलेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले मैं बताना चाहता हूँ, UPSC RO, BO, Allahabad high court RO aro सहित हमारे कई पेड ग्रुप चल रहे हैं। अगर आप इन पेड ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं तो ये हमारे दिए गए नंबर है, इस पर कॉल या WHATSAPP करके जो है जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो आइए हम लोग शुरू करते हैं क्विक रिवीजन। संविधान की सातवीं अनुसूची के अंतर्गत जनगणना को संघ सूची के अंतर्गत रखा गया है। जैसा कि हम लोग जानते हैं, हमारे भारतीय संविधान में टोटल तीन सूचियों का वर्णन है। एक आपका संघ सूची, दूसरी आपकी राज्य सूची, तीसरी आपकी समवर्ती सूची। तो संविधान की सातवीं अनुसूची के अंतर्गत जो है जनगणना को संघ सूची के अंतर्गत रखा गया है। और यही कारण है कि देश की जनगणना जो दायित्व है यह भारतीय संविधान के आर्टिकल 246 के अंतर्गत जो है यह केंद्र सरकार को प्रदान किया गया है कि केंद्र सरकार का जो कर्तव्य है वह जनगणना कराना है। और इसका जो उल्लेख है यह सातवीं अनुसूची के अंतर्गत आर्टिकल 246 के तहत दिया गया है। भारत में जो पहली जनगणना हुई थी वह लॉर्ड मेयो कार्यकाल में वर्ष अठारह सौ बहत्तर में हुई थी और पहली जो आधिकारिक जनगणना हुई थी वह लॉर्ड रिपन कार्यकाल में वह अठारह सौ इक्यासी में हुई थी। परीक्षा में आपके प्रश्न दोनों जगह से पूछ सकता है। और इसके बाद जो लॉर्ड रिपन के कार्यकाल में जो जनगणना हुई थी, इसके पश्चात भारत में प्रत्येक दस वर्ष में जो है जनगणना होती है। और दो हज़ार सो, दो हज़ार इक्कीस की जो जनगणना हो, हो रही है वह सोलहवीं जनगणना है भारत की। वर्ष 1948 में जनगणना अधिनियम पारित किया गया था, जो जनगणना को वैधानिक स्तर प्रदान करता है। केंद्र सरकार ने जनगणना के महत्व को देखते हुए वर्ष 1961 में गृह मंत्रालय के अधीन जनगणना विभाग का गठन किया था। केंद्रीय स्तर पर इस विभाग का जो शीर्ष अधिकारी होता है वह महारजिस्ट्रार एवं जनगणना आयुक्त कहलाता है।
2021 में जो जनगणना हो रही है वो आपकी सोलहवीं जनगणना है और इसके जो जनगणना आयुक्त हैं वो आपके डॉक्टर विवेक जोशी जी हैं। और 2021 की जन, जन, जो जनगणना हो रही है उसकी जो थीम रखी गई है जन भागीदारी से जन कल्याण, इसकी थीम रखी गई है। आइए हम लोग कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट कवर कर लेते हैं 2011 की जनगणना से। 2011 की जनगणना का जो नारा दिया गया था वह हमारी जनगणना हमारा भविष्य, यह नारा दिया गया था। और कुल साक्षरता दर की बात करें तो भारत की साक्षरता दर 2011 के अनुसार है वो आपकी तिहत्तर प्रतिशत है। ग्रामीण साक्षरता दर वो आपकी सड़सठ दशमलव आठ प्रतिशत है। बात करते हैं हम लोग शहरी साक्षरता दर की। शहरी साक्षरता दर जो भारत की है वह चौरासी दशमलव एक प्रतिशत है। सबसे अधिक लिंगानुपात जो पाया जाता है वह केरल में पाया जाता है और वहाँ पर जो है एक हज़ार चौरासी जो है यहाँ का लिंगानुपात है। सबसे अधिक लिंगानुपात यह अरुणाचल प्रदेश में है और यहाँ पर नौ सौ बहत्तर यहाँ पर लिंगानुपात है अरुणाचल प्रदेश में, जो सभी राज्यों में सबसे अधिक है। सबसे अधिक साक्षरता दर की बात करें तो आप लोग जानते हैं केरल है और यहाँ पर लगभग चौरानवे प्रतिशत जो जनसंख्या है वह शिक्षित है। बात करते हैं हम लोग सबसे अधिक जनसंख्या घनत्व की, डेंसिटी की, तो सबसे अधिक जो डेंसिटी वो भारत के राज्यों में तो आपके बिहार में है। बिहार में 1106 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर जो है यहाँ पर डेंसिटी है, जो सभी राज्यों में सबसे अधिक है। सबसे अधिक जो शहरी साक्षरता, सॉरी, सबसे अधिक जो शहरी जनसंख्या जो निवास करती है किसी राज्य में तो आपके महाराष्ट्र में है। सबसे अधिक शहरी जनसंख्या महाराष्ट्र में निवास करती है। भारत की जनसंख्या में वर्ष 2001 से 2011 की अवधि के दौरान अट्ठारह दशमलव एक आठ करोड़ की वृद्धि दर्ज की गई है। और बात करते हैं वार्षिक वृद्धि दर की, तो आपके सोलह दशमलव चार प्रतिशत जो है वार्षिक वृद्धि दर रही है। सबसे इंपॉर्टेंट जो आपकी परीक्षा के लिए है वो आपका वर्ष 1921 को जनसंख्या के इतिहास में महान विभाजन वर्ष बताया गया है। यह कई बार परीक्षाओं में पूछा गया है, इसलिए इसे आप लोग नोट कर लीजिएगा। 2011 की जो जनगणना हुई थी वो भारत की पंद्रहवीं जनगणना हुई थी। राज्यों और संघ राज्य क्षेत्रों में अगर देखा जाए तो जो सबसे अधिक दस की वृद्धि दर्ज की गई है वह दादर और नगर हवेली में दर्ज की गई है और यहाँ पर पचपन दशमलव नौ प्रतिशत जनसंख्या वृद्धि दर्ज की गई है। और वहीं पर देखा जाए सबसे कम का, सबसे कम कहाँ पर हुई है तो आपके नागालैंड में हुई है और यहाँ पर माइनस शून्य दशमलव छः प्रतिशत जो है जनसंख्या वृद्धि दर्ज की गई है, जो सभी राज्यों में सबसे कम है। अगर जिला वाइज देखा जाए तो सबसे अधिक जनसंख्या वृद्धि वृद्धि दर जो देखा गया है वो आपके अरुणाचल प्रदेश का एक जिला है कुरुंग कुमे, यहाँ पर एक सौ ग्यारह दशमलव शून्य एक प्रतिशत जो है जनसंख्या वृद्धि दर्ज की गई है। और दूसरा जो जिला है सबसे अधिक जनसंख्या वृद्धि दर वाला वह आपका पुडुचेरी का है, यानम। यानम जिला में सत्रह दशमलव एक पाँच प्रतिशत की वृद्धि दर दर्ज की गई है। भारत में जो वर्तमान जीवन प्रत्याशा है वो आपकी सड़सठ दशमलव पाँच वर्ष है और इसे जो है बढ़ाकर 2025 तक भारत सरकार का जो लक्ष्य है वो आपका 70 वर्ष करना है। तो अगर प्रश्न आज के पूछता है कि भारत में वर्तमान में जीवन प्रत्याशा वर्ष कितना है, वो आपका सड़सठ दशमलव पाँच सड़सठ दशमलव पाँच वर्ष है और जो लक्ष्य रखा गया 2025 तक वो 70 वर्ष भारत ने लक्ष्य रखा है जीवन प्रत्याशा का।
मिशन इंद्रधनुष जो है यह 2014 में शुरू किया गया है और यह बच्चों के टीकाकरण संबंधित है। पोषण अभियान आपका 2018 में शुरू किया गया था और यह बच्चों, बालिक महिला, बालिक बालिकाएँ, गर्भवती माताएँ और स्तनपान कराने वाली माताओं के पोषण की जो कमी हो उसको सुधारना था। पोषण अभियान यह आपके 2018 में शुरू किया गया था। आयुष्मान भारत यह प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना है और इसे 25 सितंबर 2018 को शुरू किया गया था और इसके तहत जो है प्रत्येक पात्र परिवार को 5 लाख रुपए जो है कि यह पॉलिसी मिलती है। इसके तरह जो है इसके, इसके अंतर्गत जो है 5 लाख रुपए का तक जो आप इलाज करवा सकते हैं और इसके लिए जो बेसिक आधार है वो आपके गरीबी रेखा से नीचे होना अनिवार्य है और यह एक प्रकार का हेल्थ कवरेज है। आयुष्मान भारत जिसे 2018 में शुरू किया गया था। राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन में दो मिशन शामिल किए गए हैं। एक आपका ग्रामीण है जिसे 2005 में शुरू किया गया था, दूसरा आपका शहरी स्वास्थ्य मिशन है जिसे 2013 में शुरू किया गया था। 2014 तक गरीबी रेखा का निर्धारण जो किया गया है, ग्रामीण इलाकों में अगर आप बत्तीस रुपये कमाते तो आप गरीब नहीं हैं और वहीं पर कस्बों और शहरों में देखा जाए तो जो प्रतिदिन सैंतालीस रुपये कमाते हैं वह गरीब नहीं है। तो ग्रामीण क्षेत्रों के लिए बत्तीस रुपये है और शहरी क्षेत्रों के लिए सैंतालीस रुपये निर्धारित किया गया था, जो काफ़ी कम है मेरे हिसाब से, आपके अनुसार से भी हो सकता है जो काफ़ी कम है। बत्तीस रुपये ग्रामीण में अगर कमाते तो आप गरीब नहीं हैं और सैंतालीस रुपये आप कमाते हैं तो शहर में आप गरीब नहीं हैं। यह सरकार का डेटा है। एशिया में देखा जाए तो सबसे अधिक जो शीर्ष नगरीकृत देश हैं उनमें कौन-कौन से हैं? इनमें आपका सिंगापुर, हांगकांग, मकाऊ या कुवैत, ये सभी जो है सौ प्रतिशत जो है नगरीकृत देश हैं और हम लोग काफ़ी पीछे हैं। सिंगापुर, हांगकांग, मकाऊ और कुवैत ये सभी जो है सौ प्रतिशत एशिया के शीर्ष नगरीकृत देश हैं। भारत की वन स्थिति रिपोर्ट जो 2021 जारी की है उससे कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट को हम लोग देख लेते हैं। 2021 के भारत में कुल वनावरण जो है आपका सात लाख तेरह हज़ार सात सौ नवासी वर्ग किलोमीटर है और सबसे अधिक जो वन क्षेत्र है भारत में वो सबसे अधिक मध्य प्रदेश में है और यहाँ पर सतहत्तर हज़ार चार सौ तिरानवे वर्ग किलोमीटर है। दूसरा जो स्थान है वह अरुणाचल प्रदेश का है। ये क्षेत्रफल की दृष्टि से देखा जा रहा है। मध्य प्रदेश पहले पर है, अरुणाचल प्रदेश दूसरे पर है, छत्तीसगढ़ तीसरे पर, उड़ीसा चौथे पर और पांचवें पर आपका महाराष्ट्र है। छाछठ हज़ार चार सौ इकतीस वर्ग किलोमीटर आपके अरुणाचल प्रदेश में है। छत्तीसगढ़ में पचपन हज़ार सात सौ सत्रह वर्ग किलोमीटर है। अरुणाचल उड़ीसा में आपके बावन हज़ार एक सौ छप्पन वर्ग किलोमीटर है और महाराष्ट्र में आपका पचास हज़ार सात सौ अट्ठावन अट्ठानवे वर्ग किलोमीटर है। तो इस प्रकार जो है सबसे अधिक वनावरण वाले राज्य हैं। कुल मैंग्रोव आवरण भारत में कुल चार हज़ार नौ सौ बयानवे वर्ग किलोमीटर है। अगर शीर्ष पाँच राज्य पूछा जाए तो सबसे अधिक आपका पश्चिम बंगाल में है, दूसरे स्थान पर गुजरात है, तीसरे स्थान पर अंडमान निकोबार द्वीप समूह है, चौथे पर आपका आंध्र प्रदेश है और पांचवें आपका महाराष्ट्र है। 2021 के अनुसार जो है भारत में आदिवासी जिलों की जो संख्या आपकी 218 है, जिनमें 28 राज्यों में आदिवासी हैं और सबसे अधिक जो आवा सबसे अधिक जो आपके आदिवासी ज़िले हैं वो आपके मध्य प्रदेश में हैं। टोटल आपके 24 ज़िले हैं आदिवासी। पूरे भारत में 218 ज़िले हैं टोटल 26 राज्यों में, और सबसे अधिक आदिवासी जो जिला है वो आपके मध्य प्रदेश में है। टोटल आपके 24 हैं। उत्तर प्रदेश की जो वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट है उसको हम देख लेते हैं कुछ इंपॉर्टेंट। जैसा कि हम लोग जानते हैं 2018 में वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट शुरू किया गया था स्थानीय चीज़ों के प्रमोशन के लिए। चमड़ा उत्पाद जो है वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट आपके आगरा का है, वस्त्र उत्पाद अम्बेडकर नगर का, मूज उत्पाद अमेठी का, जरी जरदोजी यह बदायूं का है, बरेली का भी जरी जरदोजी उत्पाद है और कासगंज का भी जरी जरदोजी उत्पाद उत्पाद है। दूध प्रसंस्करण देसी घी आपके औरैया का है, खाद्य प्रसंस्करण ये आपके बलरामपुर का है, खाद्य प्रसंस्करण केला ये आपके कौशाम्बी का है और दाल जो है खाद्य प्रसंस्करण के अंतर्गत ये आपके बलरामपुर का है। आंवला जो काफ़ी फेमस है यह खाद्य प्रसंस्करण ये आपके प्रतापगढ़ का है और खाद्य प्रसंस्करण जो दाल है ये आपके गोंडा का भी है। आप लोग अपने अपने डिस्ट्रिक्ट के कौन सा वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट दिया गया आप लोग कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। उपयोग के आधार पर सब्जियों का वर्गीकरण किस प्रकार किया गया है, हम लोग कौन सी किस सब्जी का कौन सा भाग यूज करते हैं उसको हम लोग देखते हैं। जड़ के रूप में हम लोग यूज करते हैं गाजर, मूली, चुकंदर और शलजम का, और तने का रूप में हम लोग इस्तेमाल करते हैं आपके आलू है, अरबी है, गांठ गोभी, अदरक, हल्दी, प्याज, जिमीकंद, इन सभी का हम लोग तने का भाग खाने में यूज करते हैं। जड़ में जड़ जो हम लोग खाते हैं आपकी गाजर है, मूली है, चुकंदर और शलजम है। और तने का हम लोग भाग जो खाते हैं आपके आलू है, अरबी है, गांठ गोभी, अदरक, हल्दी, प्याज और जिमीकंद है। मृदा रक्षक फसलें कौन कौन सी होती हैं? इनमें आपका मूंगफली, मूंग, उड़द, शकरकंद, लूसर्न और बरसीम, ये सभी जो है मृदा रक्षक फसलें हैं। खरीफ की फसलें, खरीफ की फसलों में आपका धान आता है, बाजरा, मक्का, कपास, मूंगफली और शकरकंद, ये सभी जो है खरीफ की फसलें हैं। इन्हें जून जुलाई में जो है बोया जाता है और इसके बाद आपका अक्टूबर के आसपास इसे काट लिया जाता है। इसी प्रकार से रबी की फसलें हैं, इन्हें नवंबर के आसपास बोया जाता है और जिन्हें मार्च अप्रैल में काट लिया जाता है। रबी की फसलों में आपका गेहूं, जौ, चना, सरसों, मटर, बरसीम, मसूर, आलू और तंबाकू, ये सभी जो है रबी की फसलें हैं। तीसरी आपकी जायद फसलें हैं, इनमें आपका मिर्ची है, टमाटर है, सूरजमुखी है, कद्दू है, खरबूजा है, तरबूजा, ये सभी जो है मार्च अप्रैल में बोया जाता है और मई जून में इन्हें काट ली जाती हैं। तो फसलें आपकी खरीफ, रबी और जायद हो चुकी हैं। तिलहनी फसलें कौन कौन सी होती हैं? सरसों है, अरंडी है, तिल है, मूंगफली, सूरजमुखी, अलसी, सोयाबीन और राई, ये सभी जो है आपकी तिलहनी फसलें हैं। दलहनी फसलों में आपका चना है, उड़द है, मूंग है, मटर है, मसूर, अरहर, मूंगफली तथा सोयाबीन, ये सभी जो है दलहनी फसलें हैं। कुछ प्रमुख खेती से प्रश्न पूछता आपकी परीक्षा में। अंगूरों की खेती को कहा जाता है विटीकल्चर, मछली पालन से को कहा जाता है आपका पिसीकल्चर, रेशम कीट उत्पादन को सेरीकल्चर कहा जाता है, शहतूत की खेती को मोरीकल्चर कहा जाता है, केंचुए के पालन को कहा जाता है वर्मीकल्चर, फलों की खेती को कहा जाता है आपका पोमिलोजी, मधुमक्खी पालन ये आपका एपीकल्चर है, जैतून की कृषि को कहा जाता है ओलिविकल्चर कहा जाता है, झींगा मछली के उत्पादन को गुलाबी क्रांति कहा जाता है, मांस या टमाटर उत्पादन को आपका लाल क्रांति कहा जाता है, अंडा उत्पादन को रजत क्रांति कहा जाता है, आलू उत्पादन को गोल क्रांति कहा जाता है, तिलहन उत्पादन को आपका पीली क्रांति कहा जाता है। कुछ प्रमुख मुख्यालय कहाँ पर है प्रमुख चीज़ों के, जैसे कॉफ़ी बोर्ड का जो मुख्यालय आपका बेंगलुरु कर्नाटक में है, रबर बोर्ड का कोट्टायम ये आपके केरल में है, चाय बोर्ड का मुख्यालय कोलकाता पश्चिम बंगाल में, तंबाकू बोर्ड का गुंटूर आंध्र प्रदेश में है, मसाला बोर्ड का कोच्चि केरल में है, भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद का मुख्यालय आपके नई दिल्ली में है, भारतीय गन्ना अनुसंधान संस्थान लखनऊ उत्तर प्रदेश में है, केंद्रीय कॉफ़ी अनुसंधान संस्थान ये आपके चिकमंगलूर कर्नाटक में स्थित है, केंद्रीय आलू अनुसंधान संस्थान ये आपके शिमला हिमाचल प्रदेश में स्थित है, भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान आपके नई दिल्ली में स्थित है। इसी प्रकार से राष्ट्रीय चावल शोध संस्थान आपके कटक उड़ीसा में स्थित है, राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान आपके करनाल करनाल हरियाणा में स्थित है और राष्ट्रीय केला अनुसंधान संस्थान आपके त्रिची तमिलनाडु में स्थित है। आइए हम लोग कुछ साइंस के कुछ फैक्ट कवर कर लेते हैं हम लोग। आलू आलू का जो हरा रंग होता है ये सोलेनिन कारण होता है। इसी प्रकार से मिर्ची का जो लाल रंग होता है वो कैप्सेंथिन कारण होता है। गाजर में जो लाल रंग होता है वो आपका एंथोसाइनिन कारण होता है। मूली का जो तीखापन होता है ये आपका आइसोसाइनेट कारण होता है। लहसुन में जो गंध का कारण होता है वह एलिसिन या एलाई या डाई एलाइल डाइसल्फाइड होता है। और टमाटर में जो लाल रंग होता है वो आपका लाइकोपीन कारण होता है। प्याज में जो लाल रंग होता है वह एंथोसाइनिन कारण होता है। हल्दी में जो पीला रंग होता है वह करक्यूमिन कारण होता है। और गाजर का जो नारंगी रंग होता है वो आपका कैरोटीन कारण होता है। काली मृदा, इसका जो क्षेत्र है ये आपका महाराष्ट्र, गुजरात, मध्य प्रदेश, तमिलनाडु, ये सभी जो है यहाँ सभी में काली मिट्टी काफ़ी विशेष रूप से पाई जाती है और यह लावा क्षेत्र में पाई जाती है। इनमें कुछ प्रमुख फसलें होती हैं जिनमें आपका कपास है, सोयाबीन, चना, ज्वार, गेहूँ, मूंगफली और केला जो है ये सभी का उत्पादन अच्छा होता है काली मृदा में और ये आपके महाराष्ट्र, गुजरात, मध्य प्रदेश, तमिलनाडु इन सभी में पाई जाती हैं। और इनमें जो प्रचुरता होती है इनमें पोटास की प्रचुरता होती है, चूना, मैग्नीशियम और एल्युमिनियम इन सब की प्रचुरता होती है। और कमी किसकी होती है? आपके नाइट्रोजन की, फास्फोरस की और कार्बनिक पदार्थों की जो है इसमें कमी होती है। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जो है कुछ वर्ष घोषित किया जाता है किसी विशेष चीज़ के लिए, जैसे 2010 को जैव विविधता वर्ष घोषित किया गया था। अंतर्राष्ट्रीय मृदा वर्ष घोषित किया गया था 2015 को। 2022 को कलात्मक मत्स्य पालन और एक्वाकल्चर का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष घोषित किया गया था। और 2023 जो हमारा चल रहा है यह काफ़ी इंपॉर्टेंट है, अंतर्राष्ट्रीय बाजरा वर्ष घोषित किया गया है। और इसके लिए जो अनुमोदन ने की, अनुमोदन किसी देश ने किया था, वो अपने भारत देश ने अनुमोदन किया था संयुक्त राष्ट्र संघ से कि 2023 को जो है अंतर्राष्ट्रीय बाजरा वर्ष घोषित किया जाए। लाल मिट्टी, लाल मिट्टी में लोहे की प्रचुरता होती है। लेटेराइट मिट्टी लोहे और एल्युमिनियम की प्रचुरता होती है। मरुस्थलीय मृदा में लवण और फास्फोरस की प्रचुरता होती है और पर्वतीय मृदा में पोटाश, चूना और कार्बनिक पदार्थों की प्रचुरता होती है। गोल्डन फाइबर क्रांति जूट के उत्पादन में वृद्धि से संबंधित है। सिल्वर फाइबर क्रांति आपके कपास के उत्पादन में जो है वृद्धि से संबंधित है। मूक क्रांति या मोटे अनाज के उत्पादन में वृद्धि से संबंधित है और ग्रे क्रांति आपके उर्वरकों के उत्पादन में वृद्धि से संबंधित है। कुछ प्रमुख फसलें हैं और उनके लिए जलवायु कौन कौन सी चाहिए वो वह हम लोग देखते हैं। धान के लिए उष्णकटिबंधीय आर्द्र प्रकार की जलवायु होनी चाहिए। मक्का के लिए उपोष्ण कटिबंधीय प्रकार की जलवायु होनी चाहिए। ज्वार की जो अच्छी खेती होती है वो आपके उष्णकटिबंधीय प्रकार की जलवायु चाहिए और बाजरे के, के लिए भी आपका उष्णकटिबंधीय जलवायु चाहिए। गेहूँ के लिए आपका समशीतोष्ण प्रकार की जलवायु होनी आवश्यक है और जौ के लिए भी समशीतोष्ण प्रकार की जलवायु होनी आवश्यक है। कुछ हम लोग हस्तांतरित कृषि देख लेते हैं और उसके क्षेत्र को देख लेते हैं हम लोग। रेत जो हस्तांतरित कृषि होती है यह आपका वियतनाम और लाओस में होती है। लोगन कहा जाता है यह पश्चिमी अफ्रीका में, कोनुको कहा जाता है आपका वेनेजुएला में, तोंगिया कहा जाता है आपके म्यांमार में और लदांग कहा जाता है आपका इंडोनेशिया में। ये सभी जो है हस्तांतरित कृषि और उसके संबंधित क्षेत्र हैं। हम लोग अब भारत के क्षेत्र में देख लेते हैं। बेवर, दहिया या डहिया कहा जाता है आपके बुंदेलखंड संभाग में, जो आपके मध्य प्रदेश में है। जारा और एरका कहा जाता है या दक्षिणी भारतीय राज्यों में कहा जाता है। पोडू या पेंडा या कहा जाता है आंध्र प्रदेश में। पामा दाबी, कोमन, ब्रिंगा और धाबी कहा जाता है आपके उड़ीसा में कहा जाता है और कुरुआ कहा जाता है आपके झारखंड में। ये सभी हस्तांतरित कृषि और संबंधित क्षेत्र हैं। पशुओं में कुछ इंपॉर्टेंट रोग होते हैं और उसके कारक क्या होते हैं उसको हम लोग देख लेते हैं। पोकनी जो है ये आपके वायरस से होता है। थनैला जो काफ़ी फेमस रोग है ये आपके जीवाणु से होता है। गिल्टी रोग भी आपका जीवाणु से होता है और लंगड़ा बुखार जो होता है ये भी आपका जीवाणु से होता है। कुछ फसल उसके रोग देख लेते हैं हम लोग। बाजरे में अर्गट रोग होता है। प्रश्न आपकी परीक्षा में सीधे पूछेगा अर्गट रोग किस फसल में होता है, तो आपके बाजरे में होता है। इसी प्रकार से मूंगफली में टिक्का या पर्णचित्ती रोग होता है। अरहर में आपका उकटा रोग होता है। गेहूं में आपका करनाल बंट रोग होता है। मछ मछलियों में आपका सेप्रोलेग्निया रोग होता है और यह आपके कवक कारण होता है। जुगाली करने वाले पशुओं में अफारा रोग ये दूषित आहार के कारण होता है।
गायों में मिल्क फीवर रोग जो आपके कैल्शियम कमी के कारण होता है। शलजम में आपका वाटर कोर रोग होता है, ये आपके मैग्नीज कमी से होता है। फूल गोभी में व्हिपटेल रोग होता है, आपके मोलिब्डेनम कमी के कारण होता है। और फूल गोभी में आपका बटनिंग रोग होता है, ये आपके नाइट्रोजन कमी होता है। और बोरान कमी से फूल गोभी ब्राउनिंग रोग होता है। न्यूनतम समर्थन मूल्य वर्तमान टोटल 22 फसलों के लिए जो है न्यूनतम समर्थन मूल्य घोषित किया जाता है और साथ में जो है गन्ने के फसल के लिए उचित एवं लाभकारी मूल्य अलग से जारी किया जाता है। जो सात अनाज है उनमें आपका धान, गेहूँ, मक्का, बाजरा, ज्वार, रागी और जौ है। इन सभी के लिए जो है एमएसपी जारी की जाती है। और पांच दालें हैं वो कौन कौन सी हैं? इनमें चना, अरहर या तूर, उड़द, मूंग और मसूर है। इन पांचों दालों को जो है एमएसपी जारी की जाती है। और सात तिलहन फसलें हैं, इनमें आपका रैपसीड, सरसों, मूंगफली, सोयाबीन, सूरजमुखी, तिल, कुसुम और राम तिल, इनके लिए जो है एमएसपी जारी की जाती है। और तीन आपकी व्यापारिक फसलें हैं जिनमें आपका कपास है, खोपरा और कच्चा जूट है, इनकी जो है एमएसपी जारी की जाती है। अभी हाल ही में जो है एमएसपी जारी की गई 2023 में, ये आपके खरीफ की, तो इनमें आपका धान की जो एमएसपी जारी की गई है वो आपका इक्कीस सौ तिरासी रुपये प्रति कुंतल है, एमएसपी जारी की गई है। बाजरे का वह ढाई हज़ार रुपये प्रति कुंतल है, मक्का का दो हज़ार नब्बे रुपये प्रति कुंतल है, तुअर या अरहर वह सात हज़ार रुपये प्रति कुंतल है, मूंग की एमएसपी जो है वो आपके पचासी सौ अट्ठावन रुपये प्रति कुंतल है और उड़द की छः हज़ार नौ सौ पचास रुपये प्रति कुंतल है, मूंगफली की वह छः हज़ार तीन सौ सत्तर रुपये प्रति कुंतल है, सूरजमुखी के बीज वो आपका सड़सठ सड़सठ सौ साठ रुपये प्रति कुंतल है और सोयाबीन जो पीला है उसके लिए एमएसपी जो जारी की गई वह छियालीस सौ रुपये प्रति कुंतल है। सत्रहवीं उत्तर प्रदेश वन सर्वेक्षण रिपोर्ट को हम लोग देख लेते हैं जो 2021 में जारी की गई है और यह है सत्रहवीं उत्तर प्रदेश वन वन सर्वेक्षण रिपोर्ट है। और इसके अनुसार उत्तर प्रदेश में वन आवरण जो आपका चौदह हज़ार आठ सौ आठ सत्रह दशमलव आठ नौ वर्ग किलोमीटर है उत्तर प्रदेश में कुल वन आवरण। और उत्तर प्रदेश के कुल क्षेत्र का, भौगोलिक क्षेत्र का जो वनावरण है वो आपका छः दशमलव एक पाँच प्रतिशत है, जो काफ़ी कम है। और राज्य में जो है वन आवरण में टोटल बारह दशमलव दो चार वर्ग किलोमीटर की जो है वृद्धि दर्ज की गई है। उत्तर प्रदेश में वृक्ष आवरण की बात करें तो आपका सात हज़ार चार सौ इक्कीस वर्ग किलोमीटर जो है वृक्ष आवरण है और यह पूरे राज्य के भौगोलिक क्षेत्रफल का तीन दशमलव शून्य आठ प्रतिशत है, जो काफ़ी कम है। राज्य में वृक्ष आवरण में उन्यासी वर्ग किलोमीटर की वृद्धि दर्ज की गई है। पिछले रिपोर्ट के अनुसार कुल और प्रतिशत दोनों के दृष्टि से जो है अगर देखा जाए उत्तर प्रदेश में सबसे अधिक वन आवरण आपका कहाँ पर है? ये आपके सोनभद्र है, सोनभद्र में है। कुल क्षेत्रफल दृष्टि से देखा जाए और प्रतिशत के हिसाब से देखा जाए, और यही स्थिति है कुल और प्रतिशत दोनों की दृष्टि से सबसे कम अगर वनावरण आपके भदोही में है, तो यह काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि आपका सोनभद्र जो सबसे अधिक में है और भदोही आपका सबसे कम है। वनावरण में सबसे अधिक जो वृद्धि दर्ज की गई वो आपके सहारनपुर में दर्ज की गई है और सबसे ज़्यादा कमी जो आपकी हुई है ये आपके सोनभद्र में हुई है।
कुछ संगठन को हम लोग देख रहे थे, इसका मुख्यालय कहाँ पर है और इसकी जो स्थापना कब हुई है। संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम जो स्थापना वर्ष उन्नीस सौ पैंसठ में हुई है और इसका जो मुख्यालय आपका न्यूयॉर्क में है और ये न्यूयॉर्क आपका यूएसए में स्थित है। संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम की जो स्थापना है वो आपके उन्नीस सौ बहत्तर में हुई है और इसका जो मुख्यालय आपके नैरोबी केन्या में स्थित है। संयुक्त राष्ट्र जनसंख्या कोष की जो स्थापना वर्ष उन्नीस सौ उनहत्तर में हुई है और इसका जो मुख्यालय आपके न्यूयॉर्क सिटी यूएसए में है। संयुक्त राष्ट्र मानव निपटन निपटान कार्यक्रम की जो स्थापना है वर्ष उन्नीस सौ अठहत्तर में हुई है और इसका जो मुख्यालय आपके नैरोबी केन्या में है। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति के जो मुख्यालय आपका लोसाने स्विट्जरलैंड में है और इसकी जो स्थापना हुई है वह अठारह सौ चौरानवे में हुई है। अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी की जो स्थापना है वह वर्ष उन्नीस सौ सत्तावन में हुई है और इसका जो मुख्यालय आपका वियना ऑस्ट्रिया में है। 1944 में अंतर्राष्ट्रीय नागरिक उड्डयन संगठन की स्थापना हुई है और इसका जो मुख्यालय आपका मॉन्ट्रियल कनाडा में है। रेड क्रॉस की अंतर्राष्ट्रीय समिति की जो स्थापना हुई है वो आपका अठारह सौ तिरसठ में हुई है और इसका जो मुख्यालय आपके जिनेवा स्विट्जरलैंड में स्थित है। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का जो मुख्यालय आपके द हेग नीदरलैंड में स्थित है और इसका, इसकी जो स्थापना हुई है वह 1945 में इसकी स्थापना हुई है। और नाटो अर्थात नॉर्थ अटलांटिक संधि संगठन इसकी जो स्थापना हुई है वह वर्ष उन्नीस सौ उनचास में हुई है और इसके जो, इसका जो मुख्यालय आपका ब्रुसेल्स बेल्जियम इसका स्थान, इसका जो मुख्यालय है। नॉर्थ अटलांटिक संधि संगठन। आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि नाटो का जो नवीनतम देश कौन सा बना है, इसका उत्तर आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा। संयुक्त राष्ट्र शैक्षिक वैज्ञानिक और सांस्कृतिक संगठन जिसे हम लोग यूनेस्को के नाम जानते हैं, इसकी जो स्थापना हुई है वह वर्ष 1945 में हुई है और इसका जो मुख्यालय आपके पेरिस फ्रांस में है। पेट्रोलियम निर्यातक देशों का संगठन जिसे हम लोग ओपेक के नाम जानते हैं और इसका जो मुख्यालय आपका वियना में है और इसकी जो स्थापना हुआ है आपका 1960 में इसकी स्थापना हुई है और वियना आपके ऑस्ट्रिया में है। संयुक्त राष्ट्र अंतर्राष्ट्रीय बाल आपातकालीन कोष इसकी जो स्थापना है वर्ष उन्नीस सौ छियालीस में हुई थी और इसका जो मुख्यालय यॉर्क संयुक्त राष्ट्र अमेरिका में है। कॉपर अयस्क के सबसे बड़े भंडार और संसाधन तीन राज्यों में पाए जाते हैं। इनमें आपका राजस्थान है, झारखंड और आपका मध्य प्रदेश है। सबसे पहले स्थान पर आपका राजस्थान है, दूसरे स्थान पर झारखंड, तीसरे स्थान पर आपका मध्य प्रदेश है। राजस्थान में 813 मिलियन टन है, दो सौ पंचानवे मिलियन टन के साथ झारखंड दूसरे स्थान पर है और दो सौ तिरासी मिलियन टन के साथ जो है कॉपर अयस्क का वो आपका मध्य प्रदेश तीसरे स्थान पर है। कोयला जो रिजर्व है सबसे अधिक आपका झारखंड में है, दूसरे स्थान पर आपका उड़ीसा और तीसरे स्थान पर आपका छत्तीसगढ़ है। कॉप ट्वेंटी एट ये अबू धाबी में आयोजित होगा 2023 में और अबू धाबी आपके संयुक्त अरब अमीरात में है। इससे पहले कॉप ट्वेंटी सेवन हुआ था 2022 में शर्म अल शेख मिस्र में। कॉप ट्वेंटी सिक्स इससे पहले ग्लासगो में हुआ था। यह United Kingdom of Great Britain और उत्तरी आयरलैंड के जो है संयुक्त रूप से हुआ था 2021 में। तो कॉप ट्वेंटी एट जो आयोजित होने वाला आपके 2023 में होने वाला है।
अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस ये आपके आठ सितंबर को मनाया जाता है। विश्व हेपेटाइटिस दिवस ये आपके अट्ठाईस जुलाई को मनाया जाता है। ग्यारह जुलाई को आपका विश्व जनसंख्या दिवस मनाया जाता है और विश्व प्रेस दिवस आपका तीन मई को मनाया जाता है। विश्व बौद्धिक संपदा दिवस आपके छब्बीस अप्रैल को मनाया जाता है और जैविक विविधता के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया जाता है आपके बाईस मई को मनाया जाता है। 2023 में कुछ सम्मेलन आयोजित होने वाले हैं और कुछ हो चुके हैं, उनको हम लोग देख लेते हैं। आसियान की जो अध्यक्षता है 2023 में आपके इंडोनेशिया कर रहा है और इसी प्रकार से ब्रिक्स की जो अध्यक्षता है वो आपके दक्षिण अफ्रीका करेगा 2023 में और एस सी ओ शिखर सम्मेलन की जो मेजबानी है 2023 में वो अपना भारत देश करेगा और भारत जो है जी ट्वेंटी की अध्यक्षता भी कर रहा है और जी सेवन की जो अध्यक्षता है वो 2023 में ये जापान कर रहा है, यह अध्यक्षता हो चुकी है। जी सेवन की जो अध्यक्षता 2023 में किया है वो आपका जापान किया है। आसियान की इंडोनेशिया, दक्षिण अफ्रीका कर रहा है वह ब्रिक्स की, एस सी ओ शिखर सम्मेलन या इसकी अध्यक्षता वो आपका भारत देश करेगा और साथ में जो है जी ट्वेंटी की जो अध्यक्षता है वह भी भारत कर रहा है और जी सेवन की आपके जापान कर चुका है। संयुक्त राष्ट्र 2023 जल सम्मेलन यह जो है ताजिकिस्तान और नीदरलैंड के सहयोग से जो है 22 से 24 मार्च 2023 में तो तेईस को आपका न्यूयॉर्क में आयोजित किया गया है, संयुक्त राष्ट्र के मुख्यालय में। यह जो दोनों देश है यह काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इन दोनों देश के जो है सह मेजबानी में आयोजित किया गया है न्यूयॉर्क में संयुक्त राष्ट्र 2023 जल सम्मेलन। नमूना पंजीकरण प्रणाली सांख्यिकी रिपोर्ट 2020 जो जारी की गई थी और यह भारत के महापंजीयन द्वारा जारी की जाती है। इसके अनुसार आशोधित जन्म दर जो आपके भारत की वह उन्नीस दशमलव पाँच है। अगर कुल जन्म दर की बात की जाए, कुल प्रजनन दर की बात की जाए तो वो आपकी 2.0 है। प्रारंभिक नवजात से मृत्यु दर वो आपकी है वह शून्य से सात दिन के लिए देखा जाए तो आपकी पंद्रह है। और देश में बिहार और मेघालय में जो है प्रजनन दर सबसे अधिक है और जबकि सिक्किम व अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में जो है सबसे कम है। सबसे अधिक जो प्रजनन दर आपके बिहार और मेघालय में और सबसे कम आपका सिक्किम और अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में। तो इस जैसा कि हम लोग जानते हैं कि पूर्व में 16 महाजनपद थे और इन 16 महाजनपदों में वर्तमान में आठ महाजनपद जो है वह उत्तर प्रदेश में स्थित है। इनमें आठ महाजनपदों में आपका कुरु है, पांचाल, काशी, कोसल, शूरसेन, चेदि, वत्स और मल्ल। आपकी परीक्षा में यहाँ डायरेक्ट प्रश्न पूछा सकता है कि वर्तमान में जो 16 महाजनपद पूर्व में थे, वर्तमान में कितनी महाजनपद उत्तर प्रदेश में है? तो उसका आंसर आप लोग लाएंगे आठ महाजनपद जो है वर्तमान में उत्तर प्रदेश से संबंधित है। और वह सोलह महाजनपद कौन थे और उनकी कौन कौन सी राजधानियाँ थी उनको हम लोग देख लेते हैं।
अंग महाजनपद की राजधानी चंपा थी, काशी की वाराणसी, कोसल की श्रावस्ती थी, मल्ल की कुशीनगर, चेर की सुक्तिमती, कुर की इंद्रप्रस्थ, वत्स कौशाम्बी थी, पांचाल की काम्पिल्य या अहिछत्र थी, सूरसेन की मथुरा थी, मत्स्य विराटनगर थी, अस्मक की पाटन थी, अवंती की महिष्मती, कंबोज की हाटक थी, गांधार की राजधानी तक्षशिला थी और इसी प्रकार से वज्जी की राजधानी वैशाली थी और मगध की राजधानी राजगृह या गिरिब्रज थी। तो इस प्रकार जो है सोलह महाजनपद थे और वर्तमान में कुल आठ महाजनपद जो है वह उत्तर प्रदेश में पड़ते हैं। अगला जो फैक्ट है वह गौतम बुद्ध से रिलेटेड है और वो आपकी परीक्षा के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। गौतम बुद्ध और महावीर जैन जी। गौतम बुद्ध का जन्म जो है वह शाक्य कुल में हुआ था और इनको ज्ञान जो प्राप्त हुआ था वह पीपल वृक्ष के नीचे प्राप्त हुआ था और इनको ज्ञान जो प्राप्त हुआ था वह निरंजना नदी और उसका जो दूसरा नाम फल्गु नदी है। इसी नदी के तट पर जो है किनारे जो है गौतम बुद्ध जी को पीपल वृक्ष के नीचे ज्ञान प्राप्त हुआ था और गौतम बुद्ध को लाइट ऑफ एशिया भी कहा जाता है। गौतम बुद्ध के जो पहले गुरु थे वह अलार कलाम थे और जिनसे इन्होंने सांख्य दर्शन की शिक्षा ली थी और इन्हें निरंजना नदी किनारे ज्ञान प्राप्त हुआ था। प्रश्न आपकी परीक्षा में पूछा सकता है कि भावी बुद्ध किसे कहा जाता है, तो मैत्रेय को जो है भावी बुद्ध कहा जाता है। बौद्ध धर्म जो बौद्ध धर्म ग्रंथ जो लिखे गए हैं वह पाली भाषा में लिखे गए हैं और गौतम बुद्ध ने जो उपदेश दिया है वह पाली भाषा में ही दिया है और बौद्ध धर्म को त्रिपिटक में संकलित किया गया है और त्रिपिटक के जो है तीन भाग हैं। इनमें आपका एक विनय पिटक है, दूसरा आपका सुत्त पिटक और तीसरा आपका अभिधम्म पिटक है। तो ये आपके त्रिपिटक है और गौतम बुद्ध ने जो उपदेश दिया है वो पाली भाषा में इन्होंने दिया था। सबसे अधिक जो उपदेश दिया है गौतम बुद्ध ने वह कोसल देश की राजधानी श्रावस्ती में उन्होंने सबसे अधिक उपदेश दिया है। गौतम बुद्ध का जो परिनिर्वाण है वह अस्सी वर्ष की अवस्था में कुशीनगर में इनको परिनिर्वाण प्राप्त हुआ था। गौतम बुद्ध को जो मोक्ष प्राप्त हुआ था वह कुशीनगर में प्राप्त हुआ था। सबसे अधिक जो उपदेश वह श्रावस्ती में दिया था इन्होंने। और एक मंदिर काफ़ी फेमस मंदिर है, महाबोधि मंदिर। यह जो मंदिर है यह बोध गया बिहार में स्थित है। यह एक पर्यटन स्थल भी है महाबोधि मंदिर और ये आपके बोध गया में स्थित है। सारनाथ में कुछ विशेष चीज़ें हैं, जैसे इन्होंने पहला उपदेश जो है वह सारनाथ में दिया है। वहाँ पर धमेख स्तूप और चौखंड चौखंडी स्तूप भी सारनाथ में स्थित है। गौतम बुद्ध ने पहला जो उपदेश दिया था वह सारनाथ में दिया था। बौद्ध धर्म त्रिरत्न है, इनमें आपका बुद्ध है, धम्म, संघ, यह आपके त्रिरत्न है।
बुद्ध धर्म संघ। जैसा कि हम लोग जानते हैं कि बौद्ध धर्म में कुल प्रमुख रूप से चार बौद्ध संगीतियाँ हुई हैं, जहाँ से प्रश्न बार बार परीक्षा में परीक्षा में प्रश्न पूछे जाते हैं। पहली बौद्ध संगीति जो हुई थी वह चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में राजगृह में हुई थी और यह आजात शत्रु के शासनकाल में हुई थी और अजात शत्रु ये हर एक वंश का एक राजा था और इसी समय जो है विनय पिटक और सुत्त पिटक का जो है संकलन किया गया था। द्वितीय बौद्ध संगीति तीन सौ तिरासी ईसा पूर्व में हुई थी और यह वैशाली में आयोजित की गई थी और उस समय जो शासक थे वह कालाशोक था और यह जो कालाशोक यह सुसनाग वंश का एक शासक था। तृतीय बौद्ध संगीति दो सौ इक्यावन ईसा पूर्व में हुई थी पाटलिपुत्र में और वह जो है अशोक के कार्यकाल में अब तृतीय बौद्ध संगीत आयोजित की गई थी। और जैसा कि हम लोग जानते हैं कि अशोक जो है यह मौर्य वंश का प्रतापी राजा था। चौथी बौद्ध संगीति या कुंडलवन जो कश्मीर में स्थित वहाँ पर आयोजित की गई थी और इसे कनिष्क ने आयोजित किया गया, कनिष्क के द्वारा जो है आयोजित किया गया था। और जैसा कि हम लोग जानते हैं कनिष्क जो है ये कुषाण वंश का एक शासक था। और चौथी बौद्ध संगीति में जो है बौद्ध धर्म दो भागों में विभाजित होता है, एक आपका हीनयान और एक आपका महायान। तो हीनयान और महायान जो है ये बौद्ध धर्म के शाखाएं हैं। इस प्रकार जो है बौद्ध धर्म संबंधित जो इंपॉर्टेंट फैक्ट हम लोग कवर कर लिए हैं। अगला हम लोग जैन धर्म से संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट कवर करते हैं। जैन धर्म में टोटल जो है चौबीस तीर्थंकर हुए हैं और पहले जो तीर्थंकर हुए हैं वह ऋषभ देव, जिन्हें आदि नाम आदिनाथ के नाम से भी जाना जाता है। तेईसवें जो तीर्थंकर हुए हैं पार्श्वनाथ हुए हैं और चौबीसवें तीर्थंकर आपके महावीर स्वामी हुए हैं। पार्श्वनाथ ने कुल चार शिक्षाएं दी थीं, एक आपका सत्य, अहिंसा, आस्तेय और अपरिग्रह। बाद में जो है इसी में पांचवा जो है शिक्षा जोड़े थे महावीर स्वामी ब्रह्मचर्य को। महावीर स्वामी का जन्म ज्ञात्रिक कुल में हुआ था और इन्हें जो है जमरिका गांव है और ऋजुपालिका नदी किनारे और एक साल वृक्ष था, उसी के नीचे महावीर स्वामी जी को ज्ञान प्राप्त हुआ था। अगर नदी पूछे तो ऋजुपालिका नदी, वृक्ष पूछे तो साल वृक्ष और जगह पूछे तो आपका जिमरिका एक गांव था, वहीं पर इन्हें ज्ञान प्राप्त हुआ था। महावीर स्वामी के जो पहले अनुयायी हुए थे वह उन्हीं के दामाद जमाली थे, जो पहले अनुयायी हुए थे और पहली महिला अनुयायी जो हुई थी वह चंपा हुई थी। जैसा कि इससे पहले गौतम बुद्ध ने पाली भाषा में अपना उपदेश दिया था और इसी प्रकार जो है महावीर स्वामी ने जितना उपदेश दिया वह सब प्राकृत भाषा अर्धमागधी में उन्होंने अपना उपदेश दिया है। पाली में गौतम बुद्ध और प्राकृत में जो है महावीर स्वामी ने अपना उपदेश दिया था। जैन धर्म में त्रिरत्न है, सम्यक ज्ञान, सम्यक दर्शन, सम्यक आचरण। सबसे पहले आप ज्ञान प्राप्त करेंगे, फिर दर्शन करेंगे और इसके बाद उसका जो है आचरण करेंगे। ये आपके त्रिरत्न है।
जैन धर्म में पांचवा जो महाव्रत था उसे महावीर स्वामी ने जोड़ा था। इससे पहले चार महाव्रत थे, वह पार्श्वनाथ ने जोड़े थे, सत्य, अहिंसा, आस्तेय और अपरिग्रह। और पांचवा आपका ब्रह्मचर्य जो है महावीर स्वामी ने जोड़ा था। महावीर स्वामी का जो निर्माण है वह चार सौ अड़सठ ईसा पूर्व बिहार के पावापुरी में हुआ था। महावीर स्वामी ने पावा में जैन संघ की स्थापना की थी और जिसके ग्यारह प्रमुख अनुयायी थे और यही बाद में जो है गणधर कहलाए हैं। तो गणधर की संख्या अगर पूछता है तो आपकी ग्यारह है। भद्रबाहु के जो समर्थक थे वह दिगंबर हो, जो नग्न नग्न रहने वाले थे। जैन धर्म दो शाखाओं में बांटता है, एक आपका दिगंबर, दूसरा आपका श्वेतांबर। जो कोई भी वस्त्र न धारण करते हैं वह दिगंबर थे और यह जो है भद्रबाहु के समर्थक थे। और दूसरे आपके जो श्वेत वस्त्र धारण करने वाले थे वे श्वेतांबर थे और यह जो है स्थूल भद्र के समर्थक थे। पहली जैन सभा जो है वह चंद्रगुप्त मौर्य ने आयोजित की थी पाटलिपुत्र में और इसमें जो है स्थूल भद्र ने जो है अध्यक्षता की थी। और इसी प्रथम जैन सभा में जो है जैन धर्म दो भागों में विभाजित होता है, एक आपका दिगंबर, दूसरा आपका श्वेतांबर। दो भागों में विभाजित होता है प्रथम जैन सभा में जैन धर्म, और इसे जो है चंद्रगुप्त मौर्य आयोजित करता है और इसकी जो अध्यक्षता है वह स्थूलभद्र इसकी अध्यक्षता करते हैं। द्वितीय जैन सभा वल्लभी में आयोजित की गई थी और इसमें जो है देवर्ष क्षमा श्रमम ऋषि जो है इसकी अध्यक्षता करते हैं। जैन धर्म के अन्य उप संप्रदाय थे, एक आपका थेरापंथी, दूसरा आपका तेरापंथी और बीस पंथी, ये सभी जो है ये जैन धर्म के उप संप्रदाय है। कल्प सूत्र की जो रचना है वह भद्रबाहु ने की थी। कुछ जो प्रमुख तीर्थंकर हैं, जहाँ से प्रश्न आपकी परीक्षा में पूछ सकते हैं, उनके हम लोग प्रतीक देख लेते हैं। पहले जो तीर्थंकर ऋषभ देव हैं, इनका जो प्रतीक है वह सांड है। अजीतनाथ का हाथी है, संभवनाथ का घोड़ा है, अरिष्टनेम का शंख है और तेईसवें जो तीर्थंकर हैं पार्श्वनाथ, इनका जो प्रतीक है वह सर्प है और चौबीसवें महावीर स्वामी की जो जो प्रतीक आपका है वह सिंह है। तो इस प्रकार जो है हम लोग जैन जैन धर्म से संबंधित जो भी इंपॉर्टेंट फैक्ट थे उनको हम लोग कवर कर लिए हैं। कुछ हम लोग इस वीडियो में एग्रीकल्चर संबंधित इंपॉर्टेंट फैक्ट को कवर करेंगे। भारत में जो है कृषि फसल चक्र जो चलता है वह जुलाई से जून तक चलता है। यह काफ़ी इंपॉर्टेंट डेटा है, इसको जरूर नोट कर लीजिएगा आप लोग। जून से जुलाई तक, जून से जुलाई तक फसल चक्र चलता है भारत में। जैसा कि हम लोग जानते हैं कि भारत में तीन प्रकार की फसलें बोई जाती हैं, एक आपकी रबी है, दूसरी खरीफ और तीसरी आपकी जायद फसलें होती हैं। रबी सी रबी सीजन की जो फसलें होती हैं इनकी बुआई अक्टूबर नवंबर में की जाती है और कटाई इनका जो है अप्रैल मई में होती है। आइए हम लोग कुछ फसलों को देख लेते हैं प्रमुख रूप से। गेहूं, जौ, आलू, चना, मसूर, अलसी, मटर और सरसों जो है ये सभी रबी सीजन की फसलें हैं। खरीफ सीजन की फसलें जो होती है वह जून जुलाई में बोई जाती हैं और अक्टूबर के आसपास जो है काटी जाती हैं।
इनमें आपकी प्रमुख जो फसलें वो आपका चावल है, ज्वार है, बाजरा, मक्का, मूंग, मूंगफली, गन्ना, सोयाबीन और कपास, ये सभी फसलें जो है ये खरीफ की फसलें हैं। जायद की फसलें जो होती हैं वो विशेष रूप से मार्च अप्रैल में बोई जाती हैं और मई जून में जो है इन्हें काटी जाती हैं। इनमें आपका तरबूजा हुआ, खीरा हुआ, खरबूजा हुआ, ककड़ी, ये सभी जो है जायद फसलें हैं। प्रश्न आपकी परीक्षा में पूछता अक्सर कि कौन सी व्यापारिक फसलें होती हैं, तो इनमें आपका कपास है, जूट है, गन्ना है, रबर, ये सभी जो है व्यापारिक फसलें होती हैं। प्रमुख जो व्यापारिक फसलें भारत की हैं वह कपास, जूट, गन्ना, रबर, ये सभी जो है व्यापारिक फसलें हैं। भारत सबसे महत्वपूर्ण जो मिट्टी वो आपकी जलोढ़ मिट्टी है और सबसे अधिक क्षेत्रफल में भी जलोढ़ मिट्टी ही पाई जाती है भारत में। प्रश्न आपकी परीक्षा में यहाँ पर पूछा सकता है कि भारत में सर्वाधिक क्षेत्रफल पर खेती किस फसल की होती है, तो आपकी धान की खेती जो है सबसे अधिक क्षेत्रफल पर होती है भारत में। नवीन जलोढ़ को खादर कहा जाता है और पुरानी जलोढ़ को बांगर कहा जाता है। काली मिट्टी का जो दूसरा नाम था वह रेगुर मिट्टी है और काली मिट्टी में सबसे अधिक जो फसल अच्छी होती है वो आपकी कपास होती है। इसका हम लोग क्षेत्र देख लेते हैं। काली मिट्टी जो है प्रमुख रूप से गुजरात, महाराष्ट्र, कर्नाटक और मध्य प्रदेश में पाई जाती है और इसमें जो है कपास काफ़ी अच्छे उत्पादन होता है कपास का। लाल मिट्टी में जो लाल रंग होता है वह लौह ऑक्साइड के कारण होता है और चाय के लिए सब सबसे अधिक उपयुक्त मिट्टी होती है वो आपकी लेटेराइट मिट्टी होती है। भारत में जो है भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद ने टोटल भारतीय मिट्टियों को वर्गीकृत किया है और यह जो मिट्टियों को वर्गीकरण किया इन्होंने टोटल आठ प्रमुख समूहों में जो है विभाजित किया है। आई सी ए आर ने जो है भारतीय मृदाओं को आठ प्रमुख समूहों में विभाजित किया है। आइए हम लोग देख लेते हैं कौन कौन सी मृदाएं हैं। जलोढ़ मिट्टी, काली मिट्टी, लाल मिट्टी, लैटेराइट मिट्टी, पर्वतीय मिट्टी, मरुस्थलीय मिट्टी, लवणीय मिट्टी और पीट या दलदली मिट्टी। तो यह जो है आठ विभाजन इन्होंने किया है भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद ने। कृषि कुछ प्रमुख क्रांतियां उनको हम लोग देख लेते हैं, जहाँ से परीक्षा में बार बार प्रश्न पूछता रहते हैं। हरित क्रांति जो है यह खाद्यान्न उत्पादन संबंधित है। श्वेत क्रांति दुग्ध उत्पादन से, कृष्ण क्रांति क्रांति आपकी पेट्रोलियम उत्पादन संबंधित है। लाल क्रांति टमाटर या मांस उत्पादन से, गुलाबी क्रांति झींगा मछली उत्पादन से, सेरीकल्चर रेशम कीट पालन से, एपीकल्चर मधुमक्खी पालन से, पीसीकल्चर मत्स्य पालन से, फ्लोरिकल्चर फूलों के उत्पादन से, विटीकल्चर इसके तहत अंगूर खेती की जाती है, वर्मी कल्चर में केंचुओं का पालन किया जाता है। नीली क्रांति आपके मत्स्य उत्पादन संबंधित है, भूरी क्रांति उर्वरक उत्पादन से, रजत क्रांति या अंडा उत्पादन संबंधित है, पीली क्रांति तिलहन उत्पादन से और सुनहरी क्रांति आपके बागवानी उत्पादन संबंधित है।
अगला जो फैक्ट है यह प्रमुख फलों में खाने योग्य भाग कौन सा होता है, यहाँ से भी प्रश्न परीक्षा में पूछा जाता है। आलू का हम लोग खाते हैं तना। इसी प्रकार से नारियल में जो है भ्रूण पोष होता है, उसे हम लोग खाने के रूप में उपयोग करते हैं। केले में मध्य और अंतःभित्ति हम लोग खाने में प्रयोग करते हैं। गाजर, शलजम, चुकंदर और मूली के हम लोग जड़ खाने में इस्तेमाल करते हैं। गाजर, शलजम, चुकंदर और मूली की हम लोग जड़ खाते हैं। इसी प्रकार से आम और पपीता में जो है मध्य फल भित्ति का हम लोग खाने में प्रयोग करते हैं। सेब, नाशपाती का मांसल पुष्पासन खाया जाता है। सिंघाड़े का बीज पत्र खाया जाता है। अमरूद और अंगूर का जो है फल भित्ति तथा प्लेसेंटा को खाने के रूप में इस्तेमाल किया जाता है। तो इस प्रकार जो है प्रमुख फलों के खाने योग्य भाग कौन कौन से होते हैं उनको हम लोग देख लिए हैं। भारत में हरित क्रांति, ग्रीन रिवोल्यूशन, इसकी जो शुरुआत हुई भारत में वो वर्ष उन्नीस सौ छाछठ सड़सठ में भारत में शुरुआत हुई है। और भारत में हरित क्रांति के जो जनक हैं वह एम एस स्वामीनाथन जी हैं। और इसे अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर देखा जाए तो नॉर्मन ई बोरलॉग जो है इन्हें हरित क्रांति का जनक कहा जाता है और इन्हें वर्ष 1970 में शांति के लिए नोबेल पुरस्कार भी प्रदान किया गया था नॉर्मन ई बोरलॉग को। भारत में जो है हरित क्रांति जो सफल रही है वो गेहूं और चावल के उत्पादन में सफल रही है। गेहूं जो आयात किया गया था, गेहूं के जो बीज प्राप्त हुए थे भारत को, वह मैक्सिको से मंगाया गया था। यह भी परीक्षा में प्रश्न पूछा गया है पूर्व में। आइए हम लोग अगला फैक्ट देखते हैं। प्रमुख फसल और संबंधित रोग को हम देखते हैं। कौन सा रोग किस फसल में होता है यह भी परीक्षा में पूछा जाता है। खैरा रोग आपके धान में होता है और इस यह जो है कारण होता है जस्ते कमी कारण है। जब जस्ते कमी हो जाती है धा, धान में तो वहाँ पर खैरा रोग होता है। इसी प्रकार से लाल सड़न रोग ये आपके गन्ने में होता है। करनाल बंट रोग यह गेहूँ में होता है। श्वेत कीट रोग यह सरसों में पाया जाता है। पनामा सूखा रोग यह केले का एक रोग है। अरगट रोग यह बाजरे में होता है। उकठा रोग चने में होता है। टिक्का रोग मूंगफली में होता है। प्रश्न आपकी परीक्षा में सीधे पूछेगा कि टिक्का रोग किस फसल का एक रोग है, तो आप बताएंगे मूंगफली का यह रोग है, मूंगफली में होता है। ब्लैक आर्म रोग या कपास का एक रोग है। साइट्रस कैंकर यह नींबू में होता है। पीत सिरा रोग यह भिंडी, पपीता और तंबाकू में होता है। इसमें जो पत्तियां होती हैं वह पीली हो जाती हैं। इसी प्रकार से हेन व चिकन रोग यह अंगूर में होता है। मोजाइक रोग ये आपके तंबाकू में होता है। मटर में जो मांस मार्स रोग होता है यह मैग्नीज की कमी से होता है। चाय में कैफीन पाया जाता है। तंबाकू में निकोटीन पाया जाता है। भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान आई ए आर आई की जो स्थापना है वर्ष उन्नीस सौ उनतीस में हुई है।
फलों और सब्जियों के रंगों और स्वाद का कारण को हम लोग देखते हैं। आलू में जो हरा रंग हो जाता है वह सोलेनिन के कारण होता है। आंवले का कसैलापन होता है यह टैनिन के कारण होता है। इसी प्रकार से करेले में जो कड़वाहट होती है वह मेमोडिकोसाइड के कारण होती है। खीरे में जो कड़वाहट होती है वह कुकुर बिटेसिन के कारण होती है। गाजर में लाल रंग जो होता है यह एंथोसाइनिन के कारण होता है। टमाटर जो लाल होता है इसका कारण यह लाइकोपिन होता है। यह कई बार परीक्षा में पूछा गया है। तिलहनों में तेल में जो पीला रंग होता है वह कैराटिनाइज्ड के कारण होता है और पपीते में पीला रंग जो होता है वह केरिजेंथ के कारण होता है। केरिजेंथिन के कारण होता है पपीते में पीला रंग। प्याज में जो लाल रंग होता है वह एंथोसाइनिन के कारण होता है। करकुमिन कारण हल्दी में पीला रंग होता है और मिर्च में जो तीखापन होता है वह कैप्सेनिन कारण होता है। कुछ फैक्ट बायो सेक्शन से है। न्यूरॉन को तंत्रिका कोशिका कहा जाता है और न्यूरॉन जो है यह मनुष्यों में सबसे बड़ी, सबसे लंबी जो है कोशिका होती है और यह है तंत्रिका कोशिका कहा जाता है न्यूरॉन को। मानव मांसपेशियों की जो संख्या होती है वह छः सौ उनतालीस होती है। मछली में जो हृदय होते हैं वह दो कक्षी होते हैं और वहीं पर मानव की बात करें तो मानव में हृदय के जो है चार कक्षा होते हैं, चार जो कक्ष होते हैं। इसी प्रकार से मछली में दो होते हैं। पिट्यूटरी ग्रंथ को मास्टर ग्रंथ कहा जाता है और यह मस्तिष्क के आधार पर स्थित होती है और यह एक अंतःस्रावी ग्रंथि है, पिट्यूटरी ग्रंथि। एड्रेनलिन हार्मोन को अधिवृक्क अधिवृक्क ग्रंथ द्वारा स्रावित होता है और इसे आपातकालीन हार्मोन या फाइट या फ्लाइट हार्मोन के रूप में भी जाना जाता है। एड्रेनलिन हार्मोन को आपातकालीन हार्मोन भी कहा जाता है। फुसफुस धमनी में अशुद्ध रक्त का वहन होता है और मानव शरीर की सबसे बड़ी जो ग्रंथि होती है वह यकृत होती है और यकृत से पित्त का उत्पादन होता है। और कई बार परीक्षा में पूछा गया है इसके वजन के बारे में, तो यकृत का जो वजन होता है वह डेढ़ किलो के आसपास होता है। 1.5 से लेकर 1.6 किलोग्राम इसका वजन होता है शरीर के। तरंगे तीन प्रकार की होती हैं, एक श्रव्य तरंगे होती हैं, दूसरी अवश्रव्य, तीसरी आपकी पराश्रव्य होती हैं। श्रव्य तरंगे जो 20 हर्ट्ज से लेकर बीस हज़ार हर्ट्ज हर्ट्ज आवृत्ति की होती हैं, दूसरी अवश्रव्य होती हैं, यह 20 हर्ट्ज से कम आवृत्ति तरंगों कहा जाता है। तीसरी आपकी पराश्रव्य होती हैं, यह बीस हज़ार हर्ट्ज से ऊपर की तरंगों को कहा जाता है। तो तरंगें इस प्रकार जो है तीन प्रकार होती हैं, श्रव्य, अवश्रव्य और आपकी पराश्रव्य। कुछ प्रमुख अम्ल और उसके स्रोत को देख लेते हैं। सिरके में एसिटिक एसिड पाया जाता है, चींटी के डंक में साइट्रिक एसिड पाया जाता है, लैक्टिक अम्ल के जो प्रमुख स्रोत हैं उनमें आपका दूध है, दही है, मट्ठा है, लस्सी, ये सभी जो है लैक्टिक अम्ल के स्रोत हैं। ऑक्जेलिक अम्ल के जो स्रोत हैं वो आपके टमाटर हैं, पालक हैं। टार्टरिक एसिड ये आपके अंगूर, इमली, सिट्रस, केला, कच्चे आम में पाया जाता है। मैलिक अम्ल पका सेब, नाशपाती, ये सभी जो है मैलिक अम्ल के स्रोत हैं। बेंजोइक अम्ल घास हैं, पत्तियाँ हैं, मूत्र, ये जो, जो है ये बेंजोइक अम्ल के स्रोत हैं। इसी प्रकार से टैनिक अम्ल जो है यह चाय में पाया जाता है। ग्लूटामिन अम्ल यह गेहूं में पाया जाता है। इस प्रकार जो है प्रमुख अम्ल उसके स्रोत को भी हम लोग देख लिए हैं। अगला जो फैक्ट है वह भारत की प्रसिद्ध जो है खाने कौन कौन सी है और किसके लिए खाने प्रसिद्ध हैं उनको हम लोग कवर करेंगे। लौह अयस्क के उत्पादन के जो प्रमुख खाने उनमें आपका कुद्रेमुख खाना है, यह कर्नाटक में है। बैलाडीला छत्तीसगढ़ में है। मयूरभंज और क्योंझर जो है ये आपके उड़ीसा में है। प्रश्न आपकी परीक्षा में कभी कभी सुमिलित करने को भी दे देता है कि कुद्रेमुख खान कहाँ पर है या कुद्रेमुख जो खान है ये किसके लिए फेमस है, तो ये लौह अयस्क के लिए फेमस है और ये आपके कर्नाटक में स्थित है। इसी प्रकार से मध्य प्रदेश हीरे का सबसे बड़ा जो भंडार वो आपका मध्य प्रदेश में पाया जाता है और वहाँ पर पन्ना के खाने हैं। तो हीरे के जो सबसे अधिक उत्पादन होता है आपका मध्य प्रदेश में होता है। और प्रसिद्ध जो कोहिनूर का हीरा है यह तेलंगाना के गोलकुंडा खान से निकाला गया है। कोहिनूर का जो हीरा है, कोहिनूर का जो हीरा है ये आपके गोलकुंडा खान से निकाला गया है और जो तेलंगाना में स्थित है। कर्नाटक के जो कोलार की खान और हट्टी खान है यह सोने के खाने हैं। सोने के खानों के लिए प्रसिद्ध है कोलार की खान और हट्टी की खान। इसी प्रकार से चांदी के लिए जो है जवार खान प्रसिद्ध है और यह आपके राजस्थान में स्थित है। नेल्लोर जिला जो आंध्र प्रदेश का है यह अभ्रक उत्पादन के लिए काफ़ी फेमस है। इसी प्रकार से जादूगोड़ा जो खान है यह प्रसिद्ध है यूरेनियम के खान के लिए और यह आपके झारखंड में स्थित है। थोरियम का जो उत्पादन किया जाता है वह केरल के समुद्री तट पर मोनाजाइट बालू से जो है थोरियम निकाला जाता है। तो इस प्रकार जो है प्रमुख जो खाने हैं किसके लिए फेमस है उनको हम लोग कवर कर लिए हैं। अगला जो फैक्ट है कोयले संबंधित है। कोयला चार प्रकार का होता है, एक आपका एंथ्रेसाइट, दूसरा बिटुमिनस, तीसरा आपका लिग्नाइट और चौथा आपका बीट पीट कोयला होता है। चार प्रकार का कोयला होता है। सबसे अच्छा जो क्वालिटी होती है वह एंथ्रेसाइट की होती है। सबसे अधिक जो कार्बन पाया जाता है वह एंथ्रेसाइट कोयले में पाया जाता है और सबसे जो बेकार क्वालिटी होती है वह आपकी पीट कोयले की होती है। तो कोयला आपका चार प्रकार का होता है, एंथ्रेसाइट, बिटुमिनस, लिग्नाइट और पीट। भारत में जो है एंथ्रेसाइट की जो मात्रा है वो काफ़ी कम पाई जाती है, जो सबसे अच्छे किस्म का कोयला होता है। कोयले का जो भंडार भारत में पाया जाता है वो विशेष रूप से झारखंड, छत्तीसगढ़ और उड़ीसा, यह प्रमुख राज्य है जहाँ पर कोयले का भंडार पाया जाता है। और कोयले के कुछ प्रमुख खाने जिनमें आपका झरिया झारखंड या आपकी झार झरिया धनबाद या आपके झारखंड में है। इसी प्रकार से रानीगंज क्षेत्र या पश्चिम बंगाल में है, सिंगरेनी तेलंगाना में है और आपका सिंगरौली यह मध्य प्रदेश में स्थित है। सिंगरेनी जो है यह तेलंगाना में है और सिंगरौली मध्य प्रदेश में है। तलचर जो प्रसिद्ध कोयला क्षेत्र आपके उड़ीसा में स्थित है।
तो कोयले से रिलेटेड जो भी इंपॉर्टेंट फैक्ट है उनको हम लोग कवर कर लिए हैं। कुछ पेट्रोलियम संबंधित है। पेट्रोलियम जो है वो मुंबई हाई से निकाला जाता है विशेष रूप से, और असम के जो है डिगबोई से निकाला जाता है, और डिगबोई को जो है तेल नगरी के नाम से भी जाना जाता है। और डिगबोई जो है ये एशिया में पहली बार तेल के कुएं का खनन किया गया था डिगबोई में, और ये आपके असम में स्थित है। और अंकलेश्वर जो पेट्रोलियम उत्पादन क्षेत्र है ये आपका गुजरात में स्थित है। डिगबोई तेल रिफाइनरी और नुमालीगढ़ तेल रिफाइनरी जो आपके असम में स्थित है। बरौनी तेल रिफाइनरी आपके बिहार में है। तातीपाक तेल रिफाइनरी आंध्र प्रदेश में है। पारादीप यह उड़ीसा में है। बीना तेल रिफाइनरी आपके मध्य प्रदेश में है। और उत्तर प्रदेश में एक है, ये आपकी मथुरा तेल रिफाइनरी है, और इसका जो संचालन है वह इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड द्वारा किया जाता है। जनजाति आबादी। वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार भारत का जनजातीय समुदाय देश की जनसंख्या का 8.6% है। और अगर जनसंख्या की दृष्टि से देखा जाए तो सबसे अधिक आबादी जो निवास करती है जनजातियों की, वो आपके मध्य प्रदेश में निवास करती है। अगर प्रतिशतता के हिसाब से देखा जाए तो मिजोरम में सबसे अधिक जनजाति समूह है और यह चौरानवे चार परसेंट है। जनसंख्या के हिसाब से देखा जाए तो सबसे अधिक आबादी मध्य प्रदेश में है। अगर प्रतिशतता के हिसाब से देखा जाए तो मिजोरम में सबसे अधिक जनजाति आबादी है। 2011 की जनगणना के अनुसार भारत का सबसे बड़ा आदिवासी जो समूह आपका भील है और दूसरी सबसे बड़ी जनजाति जो आपकी गौंड है। यह तो आपके भारत के परिप्रेक्ष्य में है। उत्तर प्रदेश की जो सबसे बड़ी जनजाति समूह वो आपका थारू है। यहाँ पर जितने फैक्ट बताए जा रहे हैं वह आयोग द्वारा जो आंसर बताए गए हैं उनके अनुसार यहाँ पे आपको बताया जा रहा है। अगला आपका है ब्रू रियांग। ब्रू रियांग यह पूर्वोत्तर भारत में पाई जाने वाला जनजाति समूह है और यह विशेष रूप से आपके त्रिपुरा, मिजोरम और असम में यह पाए जाते हैं। असम में अनुसूचित जनजाति, अनुसूचित जनजातियों में सबसे बड़ा जो समूह आपका वो बोडो है। बोडो जनजाति जो विशेष रूप से आपके असम में पाई जाती है। इसी प्रकार से एक ऐतिहासिक समझौता हुआ है त्रिपक्षीय कार्बी आंगलोंग समझौता, और इसमें भारत सरकार, असम सरकार और कार्बी के छह गुटों के बीच यह हस्ताक्षर हुआ है। कुछ यहाँ पर आदिवासी कहाँ पर निवास करते हैं जो आपकी परीक्षा के लिए उपयोगी, इसलिए यहाँ पे लिया गया है। सेंटलीज ये अंडमान निकोबार में पाए जाते हैं। संथाल, मुंडा और हो ये झारखंड में पाए जाते हैं। थारू और भोटिया विशेष रूप से उत्तराखंड में। गारो, खासी, जयंतिया यह आपके मेघालय में। यह काफ़ी इंपॉर्टेंट, इसको आप लोग जरूर नोट कर लीजिएगा। गारो, खासी, जयंतिया जो जनजाति समूह है आपका मेघालय में पाया जाता है। बक्करवाल, गद्दी और चांगपा ये जम्मू कश्मीर में पाए जाते हैं। शोम्पेन जनजाति यह निकोबार में। अरुणाचल प्रदेश में अबोर, मिसमी, डाफला ये आपके अरुणाचल प्रदेश में यह समूह पाया जाता है। और थारू जनजाति के जो लोग होते हैं यह दीपावली को शोक के रूप में मनाते हैं। यह कई बार परीक्षा में पूछा गया है, इसलिए फैक्ट यहाँ पे लिया गया है। टोडा जो जनजाति है, टोडा जनजाति जो आपकी है यह नीलगिरी की पहाड़ी पर पाई जाती है। यह कई बार परीक्षा में पूछा जा चुका है।
इकतीस अक्टूबर 2019 को लद्दाख और जम्मू कश्मीर जो है अलग अलग केंद्र शासित प्रदेश बने हैं। अब वर्तमान में टोटल 28 राज्य हैं और 8 केंद्र शासित प्रदेश भारत में हैं। इससे पहले 2 जून 2014 को तेलंगाना का गठन हुआ था। पूर्वोत्तर भारत, जिन्हें हम लोग सेवन सिस्टर का नाम जानते हैं, यहाँ से कई बार परीक्षा में राजधानी के रूप में पूछा जाता है। कुछ लोग प्रश्न को हल्के हल्के में लेते हैं, अंत में उनके प्रश्न के उत्तर जो है वो गलत भी हो जाते हैं। एक बार हम लोग देख लेते हैं। अरुणाचल प्रदेश की राजधानी ईटानगर है, असम की दिसपुर है, मेघालय की शिलोंग है, मणिपुर की इम्फाल, त्रिपुरा की अगरतला है, मिजोरम की आइजोल और नागालैंड की कोहिमा है। इन सातों राज्यों की यह राजधानियाँ हैं, ईटानगर, दिसपुर, शिलोंग, इम्फाल, अगरतला, आइजोल और कोहिमा। भारत में बाघ अभ्यारण्य, भारत में प्रोजेक्ट टाइगर वर्ष 1973 में शुरू किया गया है और प्रत्येक वर्ष 29 जुलाई को विश्व बाघ दिवस मनाया जाता है। भारत में टोटल तिरपन टाइगर रिजर्व हैं वर्तमान में और इसे जो है एन जी टी ए यह मान्यता प्रदान करता है और इसके ऑफिशियल वेबसाइट के अनुसार टोटल जो है भारत में तिरपन टाइगर रिजर्व हैं। बात करते हैं उत्तर प्रदेश में, तो उत्तर प्रदेश में टोटल जो है चार टाइगर रिजर्व हैं। पहला आपका दुधवा, दूसरा अमानगढ़, पीलीभीत और रानीपुर। रानीपुर ही भारत का तिरपनवा टाइगर रिजर्व घोषित किया गया है। सबसे बड़ा टाइगर रिजर्व यह नागार्जुन सागर श्रीशैलम टाइगर रिजर्व है और यह आंध्र प्रदेश और तेलंगाना के बॉर्डर पर यह स्थित है। सबसे छोटा जो टाइगर रिजर्व है वो बोर टाइगर रिजर्व है और यह महाराष्ट्र में स्थित है। सबसे बड़ा नागार्जुन सागर श्रीशैलम टाइगर रिजर्व यह आंध्र प्रदेश और तेलंगाना में स्थित है और सबसे छोटा यह आपका बोर टाइगर रिजर्व महाराष्ट्र में स्थित है। कैलाश सांखला जी को टाइगर मैन ऑफ इंडिया कहा जाता है और अभी हाल ही में गणना की गई है टाइगरों की, तो इसके अनुसार भारत में जो टाइगर की संख्या वह आपकी इकतीस सौ सड़सठ टाइगर हैं भारत में और सबसे अधिक जो टाइगर वह मध्य प्रदेश में पाँच छब्बीस सबसे अधिक हैं और इसे टाइगर स्टेट भी कहा जाता है। इसके बाद कर्नाटक में पाँच सौ चौबीस और उत्तराखंड में चार सौ बयालीस टाइगर रिजर्व हैं, सॉरी टाइगर हैं। सबसे अधिक जो बाघ वो आपके मध्य प्रदेश में पाँच छब्बीस हैं। अगला जो टॉपिक है वह है उत्तर प्रदेश के प्रमुख पक्षी अभयारण्य। नवाबगंज पक्षी अभयारण्य आपके उन्नाव में है, सांडी पक्षी अभयारण्य हरदोई में, सुर सरोवर पक्षी अभयारण्य आगरा में और इसे कीठम झील के रूप में भी जाना जाता है सुर सरोवर को। बखीरा पक्षी अभयारण्य आपके संत कबीर नगर में है। पटना पक्षी विहार यह इटावा इटावा में है। यह कई बार परीक्षा में पूछा जा चुका है। पटना पक्षी अभयारण्य इटावा में है। समन पक्षी विहार आपके मैनपुर में है। पार्वती अर्गा पार्वती अर्गा पक्षी अभ्यारण्य आपके गोंडा में है। सलीम अली राष्ट्रीय पक्षी उद्यान आपके जम्मू कश्मीर में है। पहला राष्ट्रीय उद्यान जिम कार्बेट नेशनल पार्क है और इसका पहले जो नाम था वह हेली नेशनल पार्क था और इसकी जो स्थापना है वर्ष 1935 में इसकी स्थापना हुई है। और जिम कार्बेट नेशनल पार्क के मध्य से रामगंगा नदी होकर गुजरती है। यह भी फैक्ट काफ़ी इंपॉर्टेंट है। रामगंगा नदी जो है यह जिम कार्बेट नेशनल पार्क के मध्य से होकर गुजरती है और इसकी स्थापना वर्ष 1935 में हुई थी और यह भारत का पहला राष्ट्रीय उद्यान था। और भारत सबसे बड़ा जो राष्ट्रीय उद्यान है यह हेमिस नेशनल पार्क है और यह आपके लद्दाख में स्थित है। हेमिस नेशनल पार्क यह भारत सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान है। अगला जो टॉपिक है भारत के प्रमुख बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना। टिहरी बांध परियोजना यह भागीरथी नदी पर स्थित है और यह उत्तराखंड में स्थित है। भाखड़ा नांगल परियोजना यह सतलुज नदी पर स्थित है और यह पंजाब और हिमाचल प्रदेश के मध्य स्थित है। नाथपा झाकरी परियोजना यह सतलुज नदी पर स्थित है और यह हिमाचल प्रदेश में यह योजना परियोजना चल रही है। बगलीहार, दुलहस्ती और सलाल जल विद्युत परियोजना है, यह तीनों चिनाब नदी पर स्थित हैं और यह जम्मू कश्मीर में स्थित है। कई बार परीक्षा में प्रश्न पूछा है कि सलाल जल विद्युत परियोजना किस नदी पर स्थित है, तो यह आपके चिनाब नदी पर स्थित है। तुलबुल परियोजना यह झेलम नदी पर स्थित है और यह जम्मू कश्मीर में स्थित है। हीराकुंड बांध परियोजना यह महानदी पर और यह उड़ीसा में स्थित है। नागार्जुन सागर परियोजना कृष्णा नदी पर है और यह आंध्र प्रदेश और तेलंगाना की सीमा पर स्थित है। इंदिरा गांधी नहर परियोजना यह सतलज और ब्यास नदी के संगम पर पंजाब में स्थित हरिके बैरा हरिके बैराज से यह निकलती है, इंदिरा गांधी नहर परियोजना, और इसे राजस्थान नहर या राजस्थान की मरुगंगा कहा जाता है, इंदिरा गांधी नहर परियोजना को। इडुक्की परियोजना यह पेरियार नदी पर है और यह केरल राज्य में स्थित है, इडुक्की परियोजना। माता टीला बांध परियोजना यह उत्तर प्रदेश के ललितपुर में स्थित है, माता टीला बांध परियोजना, और यह बेतवा नदी पर है, बेतवा नदी पर है माता टीला बांध परियोजना। सतलुज परियोजना यह चिनाब नदी पर है और यह जम्मू कश्मीर में स्थित है। सरदार सरोवर परियोजना नर्मदा नदी पर और यह गुजरात में स्थित है। इस प्रकार जितने भी इंपॉर्टेंट बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना है उनको हम लोग कवर कर लिए हैं। अगला जो टॉपिक है वह है प्रमुख खेल और संबंधित ट्रॉफी से। डेविस कप एक टेनिस, यह टेनिस संबंधित है, टेनिस का कप है। संतोष ट्रॉफी यह फुटबॉल का एक कप है। इसी प्रकार से थॉमस कप बैडमिंटन से संबंधित है, उबेर कप बैडमिंटन संबंधित है। उबेर कप जो होता है यह महिलाओं के लिए होता है और थॉमस कप यह पुरुष बैडमिंटन का होता है। इसी प्रकार से सुल्तान अजलान शाह का शाह कप जो है यह हॉकी का एक कप, एक ट्रॉफी है। इसी प्रकार से बैटन कप यह एक हॉकी का एक प्रतियोगिता है। डूरंड कप यह फुटबॉल संबंधित है, फुटबॉल की एक प्रतियोगिता है। इसी प्रकार से क्रिकेट के लिए Ranji trophy, Duleep trophy, Irani trophy, Deodhar trophy, Vijay Hazare trophy, ये सभी जो खेल हैं ये क्रिकेट संबंधित है। एक बार इसको हम लोग फिर से देख लेते हैं। Davis cup tennis, Santosh trophy काफ़ी इंपॉर्टेंट है, यह फुटबॉल संबंधित है। Thomas cup badminton, Uber cup badminton, Azlan Shah cup यह hockey, Beighton cup hockey, Durand cup football और यह Ranji trophy, Duleep trophy, Irani trophy, Deodhar trophy और विजय हज़ारे ट्रॉफी ये आपके क्रिकेट से संबंधित है। उत्तराखंड में कुल पंच प्रयाग हैं, इनमें आपका विष्णु प्रयाग, नंद प्रयाग, कर्ण प्रयाग, रुद्र प्रयाग और देवप्रयाग। प्रश्न आपकी परीक्षा में यहाँ से पूछता है कि जो गंगा नदी है उनमें कौन कौन सी नदियाँ कहाँ कहाँ पर मिलती हैं, यह प्रश्न बार बार परीक्षा में पूछता है। तो सबसे इंपॉर्टेंट फैक्ट आपके लिए यहाँ से है यह वाला। विष्णु गंगा और धौली गंगा जो नदियाँ हैं ये विष्णु प्रयाग में आकर मिलती हैं। इसी प्रकार से अलकनंदा नदी और नंदाकिनी नदी जो है यह एक दूसरे से नंद प्रयाग मिलती हैं। यहाँ पर आप ध्यान दीजिएगा, यह नंदाकिनी नदी है, मंदाकिनी नहीं नंदाकिनी है, मंदाकिनी बाद मिलती है। कर्णप्रयाग में पिंडार नदी और अलकनंदा नदी एक दूसरे से मिलती हैं। रुद्रप्रयाग में मंदाकिनी नदी और अलकनंदा नदी आकर मिलती हैं और देवप्रयाग में भागीरथी और अलकनंदा नदी आकर मिलती हैं। यहाँ पे एक बार जरूर इसको रिवीजन कर लीजिएगा, यह काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपकी परीक्षा के लिए है। यहाँ से कुछ भी प्रश्न पूछा जा सकता है। आते हैं आगे। और गंगा जो नदी है यह भारत और बांग्लादेश में बहती है और गंगा नदी और ब्रह्मपुत्र नदी का जो डेल्टा है यह विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा है, जिसे हम लोग सुंदरवन डेल्टा के नाम से जानते हैं। और गंगा नदी भारत और बांग्लादेश में बहती है। आपकी परीक्षा के लिए इंपॉर्टेंट फैक्ट है एक वादक और उनके वाद्ययंत्र से है। पंडित रविशंकर जी ये सितार बजाते हैं। अमजद अली खां ये सरोद के लिए प्रसिद्ध हैं। बिस्मिल्लाह खां जी ये सनाई के लिए काफ़ी फेमस हैं। शिव कुमार शर्मा ये संतूर वादन के लिए प्रसिद्ध हैं। हरिप्रसाद चौरसिया जी ये बांसुरी के लिए काफ़ी फेमस हैं। तबला वादक जाकिर हुसैन हैं, अल्लाह रखा खां हैं और किशन महाराज हैं। ये सभी जो है तबला बजाने के लिए फेमस हैं। वायलिन बजाने में टी एन कृष्णन काफ़ी फेमस हैं और वीणा जो है वह एस बालचंद्रन जी बजाते हैं। एक बार हम लोग फिर इसके इसका रिवीजन कर लेते हैं। पंडित रविशंकर सितार संबंधित हैं, अमजद अली खां सरोद से, बिस्मिल्लाह खां सहनाई से, शिव कुमार शर्मा संतूर से, हरिप्रसाद चौरसिया जी बांसुरी बजाते हैं, तबला जाकिर हुसैन, अल्लाह रखा खां, किशन महाराज और वायलिन टी एन कृष्णन और वीणा आपके एस बालचंद्रन जी बजाते हैं।
विश्व के प्रमुख संगठन और उसके मुख्यालय कहाँ पर हैं, उनको हम लोग एक बार रिवीजन कर लेते हैं। ईडीबी के जो मुख्यालय है वह मनीला है। आसियान का जकार्ता इंडोनेशिया में इसका मुख्यालय है। नाटो का जो मुख्यालय है वह ब्रुसेल्स बेल्जियम में स्थित है। सार्क का मुख्यालय काठमांडू में स्थित है। यहाँ से प्रश्न पूछता है कौन सार्क का सदस्य है या कौन नहीं है, तो सार्क में आपका अफगानिस्तान है, बांग्लादेश है, भूटान है, भारत है, मालदीव, नेपाल, पाकिस्तान और श्रीलंका। ये टोटल आठ देश हैं सार्क के और इसका जो मुख्यालय आपके काठमांडू में स्थित है। संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम यूएनईपी के जो मुख्यालय आपका नैरोबी में है। इंटरपोल का मुख्यालय लियोन्स फ्रांस में स्थित है। विश्व व्यापार संगठन डब्ल्यूटीओ का जो मुख्यालय आपका जिनेवा में स्थित है। अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी का मुख्यालय वियना में स्थित है। पेट्रोलियम उत्पादन देशों का जो संगठन जिसे हम लोग ओपेक के नाम जानते हैं, इसका भी मुख्यालय आपके वियना में स्थित है। यूनिसेफ का मुख्यालय न्यूयॉर्क में है। यूनेस्को का मुख्यालय आपके पेरिस में है। विश्व बैंक का मुख्यालय वाशिंगटन डीसी में है और न्यूयॉर्क में संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय है और इसकी जो स्थापना है वर्ष 1945 में न्यूयॉर्क में जो है संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना हुई है और इसका जो मुख्यालय है आपके न्यूयॉर्क में है। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का मुख्यालय वाशिंगटन डीसी में है। विश्व खाद्य कार्यक्रम का मुख्यालय आपके रोम इटली में है। विश्व स्वास्थ्य संगठन का मुख्यालय जिनेवा स्विट्जरलैंड में है। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय हेग नीदरलैंड में है। संघीय सहयोग संगठन का मुख्यालय बीजिंग चीन में है और ब्रिक्स का जो मुख्यालय आपके शंघाई चीन में स्थित है। ब्रिक्स में टोटल पाँच देश हैं, इसमें आपका ब्राज़ील है, रूस है, भारत है, चीन है और दक्षिण अफ्रीका। यह जो सदस्य देश है इनको आप लोग नोट करते चलिएगा, आपकी परीक्षा के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और एक क्वाड संगठन जिसमें भारत भी शामिल है। क्वाड में टोटल चार देश हैं, इसमें भारत है, अमेरिका है, जापान है, ऑस्ट्रेलिया है। यह चार देश जो है क्वाड के सदस्य देश हैं। अंतर्राष्ट्रीय बाजरा वर्ष वर्ष 2023 को घोषित किया गया है संयुक्त राष्ट्र संघ द्वारा। और इसी प्रकार से एक्वाकल्चर का राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय ईयर जो घोषित किया गया था वो वर्ष 2022 को घोषित किया गया था। 2023 वाला काफ़ी इंपॉर्टेंट है अंतर्राष्ट्रीय बाजरा वर्ष। संयुक्त राष्ट्र के सुरक्षा परिषद के जो अस्थायी सदस्य हैं वो टोटल पाँच हैं। इनमें आपका संयुक्त राज्य अमेरिका है, रूस है, फ्रांस है, चीन है और यूनाइटेड किंगडम है। टोटल जो है पाँच इसके अस्थायी सदस्य होते हैं और पाँच इसके अस्थायी सदस्य होते हैं संयुक्त राष्ट्र के सुरक्षा परिषद में। अगला जो टॉपिक है वो भारत के परमाणु ऊर्जा गृह है। भारत में कहाँ कहाँ पर परमाणु ऊर्जा गृह हैं, जिनमें आपका देखिए तारापुर है, ये आपके महाराष्ट्र में स्थित है। रावत भाटा राजस्थान में, काकरापारा ये आपके गुजरात में है, नरौरा उत्तर प्रदेश के बुलंदशहर में स्थित है, कलपक्कम तमिलनाडु, कैगा कर्नाटक में स्थित है और कुडनकुलम जो आपके तमिलनाडु में स्थित है। यहाँ से आपके परीक्षा में डायरेक्ट फैक्ट पूछा जाएगा, आपको सही विकल्प का चयन करना होगा। तारापुर महाराष्ट्र, रावत भाटा राजस्थान, काकरापार ये आपके गुजरात में, नरौरा बुलंदशहर उत्तर प्रदेश में, कलपक्कम तमिलनाडु में, कैगा कर्नाटक और कुडनकुलम आपके तमिलनाडु में स्थित है। यह बायो से कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट को लिया गया है।
जैसे जीवाणु से होने वाले रोग कौन कौन से, ये आपके परीक्षा में पूछा सकता है। जीवाणु से आपके टिटनेस, निमोनिया, क्षय रोग जिसे हम टीबी के नाम से जानते हैं, टाइफाइड, डिप्थीरिया, काली खांसी और हैजा, ये सभी रोग जो है ये जीवाणु से होते हैं। अगला जो आपका है वह विषाणु से होने वाले रोग कौन कौन से हैं। इनमें आपका चेचक है, पोलियो, डेंगू, हेपेटाइटिस, पीलिया, रेबीज, खसरा, गलसुआ, इन्फ्लुएंजा, एड्स के विषाणु से होते हैं। प्रोटोजोआ से जो रोग होते हैं वो आपका पायरिया है, कालाजार है, मलेरिया और पेचिस, ये सभी रोग आपके प्रोटोजोआ, प्रोटोजोआ से होते हैं। यहाँ से प्रश्न आपकी परीक्षा में हो सकता है, एक आध प्रश्न देखने को मिल सकता है, कौन कौन से रोग किसके कारण से होते हैं। अगला जो topic आपका है प्रमुख रोग और कौन से अंग जो इससे प्रभावित होते हैं। डिप्थीरिया से गला प्रभावित होता है, ट्रोकोमा जो रोग है आपके आंख को प्रभावित करता है, मेनिनजाइटिस यह मस्तिष्क का एक रोग है और निमोनिया जो आपके फेफड़े को प्रभावित करता है। क्षय रोग जो आपका टीबी है यह विशेष रूप से फेफड़े को प्रभावित करता है। टाइफाइड, हैजा, पेचिस ये आपके आंत को प्रभावित करता है। पीलिया से हमारा यकृत प्रभावित होता है और पार्किंसन यह रोग जो है, जो रोग है आपके मस्तिष्क का एक रोग है। विशेष रूप से आप डिप्थीरिया ध्यान दे दीजिएगा, निमोनिया और पीलिया, यह कई बार परीक्षा में पूछा गया है, आगे के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। डिप्थीरिया से गला होता है, फेफड़ा जो है ये निमोनिया और टीबी से प्रभावित होता है और पीलिया से जो है आपका यकृत प्रभावित होता है। विटामिन उसके प्रकार और भी जितने फैक्ट आपकी परीक्षा के लिए उपयोगी है उनको हम लोग इसमें कवर करेंगे। विटामिन के प्रकार जो है, विटामिन दो प्रकार का होता है, एक वसा में विलय विटामिन, दूसरा आपका जल में विलय विटामिन। वसा में आपका vitamin A, vitamin D, vitamin E और विटामिन के जो है ये आपके वसा में विलय होते हैं। दूसरा आपका जल में विलय विटामिन, इनमें विटामिन बी कॉम्प्लेक्स और आपका विटामिन सी होता है। आइए हम लोग एक एक करके देखते हैं। विटामिन ए का जो रासायनिक आपका रेटिनॉल है और इससे जो है इसकी कमी से रत-, रतौंधी रोग आपका होता है। दूसरा आपका विटामिन बी वन है और इसका जो रासायनिक नाम आपका थायमिन है और इसकी कमी से बेरी बेरी रोग होता है। बी टू का रासायनिक नाम आपका राइबोफ्लेविन है। आप लोग जो विटामिन के रासायनिक नाम है इनको नोट करते चलेगा, विशेष रूप से बी वन वाले जो बी सीरीज के हैं, B one, B two, B three, B six, B twelve, ये, क्योंकि परीक्षा में यहाँ से प्रश्न बार बार पूछ-, पूछता रहता है। बी थ्री का जो रासायनिक नाम आपका नियासिन है, बी सिक्स का रासायनिक नाम पायरिडॉक्सिन है और इसी प्रकार से बी ट्वेल्व का जो रासायनिक नाम आपका साइनोकोबालामिन है और विटामिन सी का जो रासायनिक नाम आपका एस्कॉर्बिक अम्ल है और इसकी कमी से इसका स्कर्वी रोग होता है। विटामिन डी का रासायनिक नाम कैल्सीफेरॉल है और इसकी कमी से रिकेट्स, रिकेट्स अस्थि रोग होता है। विटामिन डी से रिकेट्स रोग होता है और विटामिन ई से प्रजनन क्षमता का ह्रास होता है और इसका जो रासायनिक नाम आपका टीकोफेरॉल्स है विटामिन ई का। और विटामिन के का रासायनिक नाम फाइलोक्विनोन, इसका रासायनिक नाम है फाइलोक्विनोन और इसके कमी जो है रसक्रंदन होता है। रस जो आपका रक्त है वह थक्का जनने में अधिक समय लेता है विटामिन के की कमी के कारण। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है विटामिन के हमारे शरीर के लिए।
टोक्यो ओलंपिक 2021 जो आयोजित किया गया था, टोक्यो जापान में आयोजित किया गया था और इसमें पदक तालिका में जो पहला स्थान रहा वो आपका संयुक्त राज्य अमेरिका रहा। इसमें टोटल उनतालीस गोल्ड, इकतालीस रजत और तैंतीस ब्रॉन्ज पदक सहित टोटल 113 पदक इसने जीता है और इसी के साथ यह पहले स्थान पर रहा है। दूसरे स्थान पर चीन रहा है जिसने अड़तीस गोल्ड, सिल्वर बत्तीस और ब्रॉन्ज आपका उन्नीस, टोटल जो है नवासी पदक सहित चीन दूसरे स्थान पर रहा। तीसरे स्थान पर जापान रहा है जिसने सत्ताईस गोल्ड, चौदह सिल्वर और ब्रॉन्ज सत्रह, टोटल जो है अट्ठावन पदक सहित जापान जो है तीसरे स्थान पर रहा है। भारत ने टोटल सात पदक जीता था जिसमें एक गोल्ड, दो सिल्वर और चार ब्रॉन्ज सहित टोटल सात पदक जीता था और इसके साथ भारत जो है अड़तालीसवें स्थान पर रहा पदक तालिका में। आइए हम लोग देखते हैं कौन कौन से किसने पदक जीता है। नीरज चोपड़ा ने गोल्ड मेडल जीता है ओलंपिक 2021 में। मीराबाई चानू सिल्वर, रवि दहिया सिल्वर पदक जीते हैं, पीवी सिंधु ब्रॉन्ज मेडल जीती हैं, लवलीना बोरगोहेन जो है ये आपकी ब्रॉन्ज पदक जीती हैं, बजरंग पुनिया जी ये ब्रॉन्ज मेडल जीते थे और भारतीय पुरुष हॉकी टीम ने जो है ये ब्रॉन्ज मेडल जीता था। आगे हम लोग कुछ साइंस के इंपॉर्टेंट फैक्ट को कवर करेंगे। इसमें हम लोग सबसे पहले देखते हैं कुछ विशेष पदार्थ, उनके रासायनिक नाम क्या होते हैं और उसके जो है रासायनिक सूत्र क्या होते हैं। विरंजक चूर्ण, जिसे हम लोग ब्लीचिंग पाउडर नाम जानते हैं, इसका जो रासायनिक सूत्र होता है वह C A O C L two होता है। इसी प्रकार से चूने का पानी के जो रासायनिक सूत्र होता, रासायनिक नाम होता है वो आपका कैल्शियम हाइड्रोक्साइड होता है। इसका जो रासायनिक सूत्र होता है वो आपका सी ए ओ एच का ट्वाइस होता है। जिप्सम का जो रासायनिक सूत्र होता है वो आपका कैल्शियम सल्फेट होता है और इसका जो रासायनिक सूत्र होता है वो आपका C A S O four into two H two O होता है और कैल्शियम सल्फेट जो है इसका रासायनिक नाम है। प्लास्टर ऑफ पेरिस का रासायनिक नाम जो आपका कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट होता है। इसका जो रासायनिक सूत्र होता है वह two C A C S O four into H two O होता है। इसी प्रकार से खड़िया का जो रासायनिक सूत्र होता है, रासायनिक सूत्र होता है वो आपका सी ए सी ओ थ्री होता है और इसका रासायनिक नाम कैल्शियम कार्बोनेट होता है। जला हुआ चूना या बुझा हुआ चूना, इसका जो रासायनिक सूत्र होता है वो आपका सी ए ओ होता है और रासायनिक जो नाम आपका वह कैल्शियम ऑक्साइड होता है। संगमरमर का जो रासायनिक नाम होता है वो आपका कैल्शियम कार्बोनेट होता है और इसका जो रासायनिक सूत्र होता है वो आपका सी ए सी ओ थ्री होता है। हाइपो का रासायनिक नाम आपका सोडियम थायोसल्फेट होता है और इसका रासायनिक सूत्र आपका N A two S two O three into five H two O होता है। मार्स गैस का रासायनिक नाम आपका मेथेन होता है और इसका जो रासायनिक सूत्र होता है आपका सी एच फोर होता है। प्रश्न आपकी परीक्षा में सीधे पूछेगा कि हाइपो का रासायनिक नाम क्या होता है या प्लास्टर ऑफ पेरिस का रासायनिक नाम क्या होता है या चूने के पानी का रासायनिक सूत्र क्या होता है या प्लास्टर ऑफ पेरिस का रासायनिक सूत्र क्या होता है। सीधे प्रश्न आपकी परीक्षा में पूछता है। तो जो भी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है उनको हम लोग इस वीडियो के माध्यम से कवर करेंगे। प्रोड्यूसर गैस का जो रासायनिक सूत्र होता है वह आपका C O plus N two होता है, यह काफ़ी इंपॉर्टेंट है।
इसी प्रकार से साधारण नमक का रासायनिक नाम आपका होता है वह सोडियम क्लोराइड होता है और रासायनिक सूत्र आपका एन ए सी एल होता है। बेकिंग सोडा का sodium bicarbonate N A H C O three, sodium धावन सोडा का सोडियम कार्बोनेट होता है N A two C O three into ten H two O. Caustic soda का रासायनिक सूत्र आपका एन ए ओ एच होता है और रासायनिक नाम आपका सोडियम हाइड्रोक्साइड होता है। और यह तीनों काफ़ी इंपॉर्टेंट है। बेकिंग सोडा, धावन सोडा और कास्टिक सोडा, इसका नाम पूछ सकता है, इसका सूत्र आपको मिलान करने को दे सकता है। यूरिया का रासायनिक नाम कार्बामाइड होता है, N A two sorry N H two C O N H two होता है। इसी प्रकार से क्लोरोफार्म का जो रासायनिक सूत्र होता है वह C H C L three होता है और इसका जो रासायनिक नाम होता है ट्राइक्लोरोमेथेन होता है। फाजिन का कार्बोनिल क्लोराइड होता है, इसका जो रासायनिक सूत्र होता है वह सी ओ सी एल टू होता है। सिरके का रासायनिक सूत्र आपका होता है C H three C O O H होता है, एसिटिक एसिड। कार्बोनिक कार्बोलिक अम्ल का आपका फेनॉल होता है, इसका रासायनिक नाम और इसका जो रासायनिक सूत्र होता है C six H five O H होता है। एल्कोहल को हम लोग एथिल अल्कोहल के नाम जानते हैं और C two H five O H इसका रासायनिक सूत्र होता है। जल गैस का जो रासायनिक सूत्र होता है वह सी ओ एच टू होता है। और इसी प्रकार से एक्वारेजिया जो है यह एच एन ओ थ्री और एच सी एल का मिश्रण होता है और यह जो मिश्रण होता है वो आपका एक अनुपात तीन होता है और यह मिश्रण जो है ये सोने को भी गला सकता है, सोने को भी गला सकता है। प्रश्न आपके परीक्षा में सीधे पूछेगा सोने को किसमें गला सकता है, तो आपका एक्वारेजिया में हो सकता है। या पूछेगा एक्वारेजिया में एच एन ओ थ्री और एच सी एल का अनुपात कितना होता है, वो आपका एक अनुपात तीन का होता है। और यह जल, जल गैस और एक आपका प्रोड्यूसर गैस, ये दोनों काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो इसको आप लोग नोट करते चलिएगा। आइए हम लोग कुछ पदार्थ देखते हैं और उसके पीएच मान को देख लेते हैं। नींबू का पीएच मान 2.2 से लेकर 2.4 होता है, सिरके का 2.4 से 3.4 होता है, शराब का 2.8 से लेकर 3.8 होता है, कॉफ़ी का 4.5 से लेकर 5.5 होता है, मानव मूत्र का साढ़े पाँच से साढ़े सात के मध्य होता है और मानव लार का आपका साढ़े छः से साढ़े सात के मध्य होता है और मानव रक्त का जो पीएच मान होता है वह 7.3 से लेकर 7.5 होता है और दूध का आपका 6.4 से लेकर 6.6 तक होता है और जो शुद्ध जल का जो पीएच मान होता है वो आपका सात होता है। एक चीज़ आप लोग ध्यान दीजिएगा, एक आपका अम्ल होता है, दूसरा आपका लवण होता है और तीसरा आपका क्षार होता है। अम्ल जो होता है इसका पीएच मान सात से कम होता है, सात से कम होता है। लवण का एकदम करेक्ट जो है वो सात के बराबर होता है और क्षार का जो है ये सात से अधिक होता है। अम्ल का सात से कम, लवण का एग्जैक्ट एग्जैक्ट सात होता है और क्षार का आपका सात से अधिक होता है।
पीएच जो पैमाना है, इसकी जो खोज है वो आपका सेरेंसन ने की थी। सेरेंसन ने जो है वो पीएच पैमाने खोज की थी। हाइड्रोजन खोज आपका कैवेंडिश ने की थी और ऑक्सीजन खोज आपका प्रिस्टले और सीले ने मिलकर की थी। और यूरिया ने जो है ये भारी वाटर, जिसे हम लोग डी टू ओ के नाम जानते हैं, इसकी खोज आपने आपके यूरिन ने की थी। इसी प्रकार से सीएनजी में मीथेन और एथेन प्रमुख रूप से पाया जाता है। एलपीजी में जो है ब्यूटेन और प्रोपेन पाया जाता है। कोल गैस में हाइड्रोजन, मीथेन और कार्बन मोनोऑक्साइड पाई जाती है। और इसी प्रकार से वाटर गैस में आपका कार्बन मोनोऑक्साइड और हाइड्रोजन पाई जाती है। तो यह काफ़ी इंपॉर्टेंट है, अक्सर परीक्षा में आपके पूछता रहता है। पूछेगा सीधे प्रश्न, एलपीजी में मुख्य पदार्थ कौन है? ब्यूटेन, प्रोपेन। सीएनजी में मीथेन और एथेन। इस प्रकार जो है वाटर गैस में कार्बन मोनोऑक्साइड और हाइड्रोजन होता है। यूरिया में जो नाइट्रोजन की मात्रा अक्सर कई बार परीक्षा में पूछा पूछा जा चुका है, वो आपकी छियालीस परसेंट होती है। फ्रेयान गैस का जो प्रयोग होता है वह प्रशीतक के रूप में होता है। अम्ल वर्षा जो होती है वो सल्फर डाइऑक्साइड के कारण होती है। फ्लोराइड प्रदूषण से जो है धब्बेदार दांत हो जाते हैं और यह जो है कमज़ोर दांत के लिए उत्तरदायी होते हैं। भोपाल गैस त्रासदी जो हुई थी इसमें मिथाइल आइसोसाइनेट का जो है रिसाव हुआ था और ओजोन क्षरण से जो है इससे चर्म कैंसर हो सकता है। और जल में नाइट्रेट की जो अधिकता होती है, अधिकता से जो है ब्लू ब्लू बेबी सिंड्रोम होता है। विभिन्न गैसों का वैश्विक तापन के प्रति सापेक्षिक योगदान कितना होता है? सबसे अधिक योगदान होता है आपका जलवाष्प का होता है। दूसरे स्थान पर आपका कार्बन डाइऑक्साइड का होता है, वह छब्बीस परसेंट होता है। आठ परसेंट साथ ओजोन जो है यह तीसरे स्थान पर होता है। और मीथेन जो है यह लगभग चार परसेंट होता है। डेढ़ परसेंट के आसपास नाइट्रस ऑक्साइड होता है और अन्य जो होते हैं शून्य दशमलव एक प्रतिशत होते हैं। तो यहाँ पर आप लोग देखे होंगे कि जो वैश्विक तापमान के प्रति सापेक्ष योगदान जो होता है सबसे अधिक आपका होता है जलवाष्प का। दूसरे स्थान पर आपका कार्बन डाइऑक्साइड का। ओजोन तो जो ओजोन जो है इस लिस्ट में तीसरे स्थान पर आता है। प्रश्न आपकी परीक्षा में सीधे पूछेगा कि इसमें कौन शामिल नहीं है, वैश्विक तापन के प्रति जो सापेक्षता में जो योगदान देते हैं इनमें कौन शामिल नहीं है। तीन में से तीन दे देगा, एक कोई दूसरा चीज़ दे देगा, तो इसको आप लोग ध्यान दीजिएगा। कोशिकी और उसके साधारण नाम। लाइसोसोम को हम लोग कोशिका की आत्म आत्महत्या की थैली के नाम से जानते हैं। क्लोरोप्लास्ट जो है ये कोशिका का प्रकाश संश्लेषण केंद्र होता है और ये कोशिका के अंदर कोशिका होती है। राइबोसोम जो है यह कोशिका का प्रोटीन संश्लेषण केंद्र होता है। क्रोमोसोम एक आनुवंशिकी गुणों का वाहक होता है और केंद्रक जो है यह कोशिका की समस्त क्रियाओं को जो है नियंत्रण करता है। और माइटोकॉन्ड्रिया को जो है यह जो है कोशिका का शक्ति स्थल, कोशिका का ऊर्जा स्थल होता है। सीधे प्रश्न पूछेगा कि कोशिका का शक्ति स्थल कौन होता है? वो आपका माइटोकॉन्ड्रिया होता है। इसी प्रकार से कोशिकी और उसके खोजकर्ता कौन होते हैं? गोल्जी काय के जॉर्ज गोल्जी ने की है। माइटोकॉन्ड्रिया की जो खोज वह सी बेंडा ने की है। क्रोमेटिन को की खोज आपके फ्लेमिंग ने की है। राइबोसोम खोज पैलेट ने की है। जीव द्रव्य की खोज डुजार्डिन ने की है। केंद्रक खोज रॉबर्ट ब्राउन ने की है। और स्पेशली जो कोशिका खोज है वह रॉबर्ट हुक ने की है। रॉबर्ट हुक ने जो है वह कोशिका खोज की है। तारकाय की खोज आपका बोवेरी ने की है और लाइसोसोम खोज जो है वह डी डुबे ने की है। हार्मोन में आपका एक टेस्टोस्टेरोन होता है जिसे पुरुष सेक्स हार्मोन कहा जाता है। इसी प्रकार से महिलाओं में जो है एक प्रोजेस्टेरोन होता है, दूसरा आपका एस्ट्रोजन होता है। तो ये आपका टेस्टोस्टेरोन जो यह पुरुष सेक्स हार्मोन होता है और प्रोजेस्टेरोन और एस्ट्रो, एस्ट्रोजन जो आपके महिलाओं में पाया जाता है। टायलिन जो है यह स्टार्च के पाचन में सहायक होती है। पेप्सिन जो ये प्रोटीन के पाचन सहायक होती है और ऑक्सीटोसिन जो है यह गर्भाशय की मसृण पेशियों स्मूथ मसल में जो है सिकुड़न प्रेरित के लिए जो प्रेरित करती है। साथ में जो है ये दूध के उत्पादन में भी सहायक होती है और ऑक्सीटोसिन के जो है ये लव हार्मोन के नाम से भी जाना जाता है। पेप्सिन एंजाइम भोजन में प्रोटीन के पाचन में जो है सहायता करती है। रुधिर वर्ग ए में जो है एंटीजन ए और एंटीबॉडी बी उपस्थित होता है, जबकि रुधिर वर्ग बी में एंटीजन बी व एंटीबॉडी ए जो है उपस्थित होता है। रुधिर वर्ग ए बी में एंटीजन ए और बी दोनों उपस्थित होते हैं, परंतु एंटीबॉडी अनुपस्थित होता है, और जबकि रुधिर वर्ग ओ में एंटीजन अनुपस्थित होता है, परंतु एंटीबॉडी ए व बी दोनों उपस्थित होते हैं। और इसी प्रकार जो है रुधिर वर्ग ए बी को सर्वग्राही कहा जाता है और रुधिर वर्ग ओ को सर्वदाता कहा जाता है। सर्वदाता ओ को कहा जाता है और सर्वग्राही आपका ए बी को कहा जाता है। कुछ फैक्ट हम लोग विटामिन देख लेते हैं। विटामिन ए जिसका रासायनिक नाम रेटिनॉल होता है और इसकी कमी जो आपका रतौंधी रोग विशेष रूप से होता है। और जीरोप्थैल्मिया जो भी रोग आपका होता है वह भी आपका विटामिन ए की कमी से ही होता है। दूसरा आपका विटामिन बी वन होता है आपका, इससे रासायनिक जो नाम है आपका थायमिन होता है, इससे जो है बेरी बेरी रोग होता है। विटामिन बी टू जिसका रासायनिक नाम राइबोफ्लेविन है, इसके जो कमी से आपका किलोसिस होता है। विटामिन बी थ्री जिसका रासायनिक नाम आपका नियासिन होता है और इससे जो है किसी कमी से पेलाग्रा होता है। विटामिन बी फाइव जिसका रासायनिक नाम पेंटोथेनिक अम्ल होता है, इससे चर्म रोग, वृद्धि, बाल सफेदी, ये सभी जो रोग आपका बी फाइव से होता है।
विटामिन बी सिक्स, इसका जो रासायनिक नाम आपका है पायरिडॉक्सिन है। इसमें जो है रक्त क्षीणता, चर्म रोग और पेशी ऐंठन होती है। विटामिन बी सेवन, जिसका रासायनिक नाम बायोटीन होता है, इससे चर्म रोग, बालों का झड़ना आपका प्रभावित होता है। विटामिन बी नाइन, जिसको रासायनिक नाम आपका फॉलिक एसिड है, इससे जो है रक्त क्षीणता, कुंठित वृद्धि होती है। विटामिन बी बारह का रासायनिक नाम साइनोकोबालामिन होता है और यह जो है घातक रक्त क्षीणता, तंत्रिका तंत्र की गड़बड़ियाँ आदि होती है। और जनगणना 2011 और यह जो है उत्तर प्रदेश के परिप्रेक्ष्य में हम लोग देखेंगे। सबसे अधिक अनुसूचित जाति की जो, जो जनसंख्या निवास करती है वो आपके सीतापुर में निवास करती है। यह ओवरऑल जनसंख्या की बात की जा रही है। और सबसे कम अनुसूचित जाति की जो जनसंख्या निवास करती है वो आपके बागपत में निवास करती है। अगर प्रतिशतता की दृष्टि से देखा जाए तो सबसे अधिक अनुसूचित जाति की जो जनसंख्या निवास करती है यह आपके कौशाम्बी में निवास करती है। और अगर प्रतिशतता की दृष्टि से देखा जाए तो सबसे कम अनुसूचित जाति की जो जनसंख्या निवास करती है वो आपके बागपत में करती है। तो ओवरऑल जनसंख्या में देखा जाए तो अनुसूचित जाति की जो जनसंख्या है वो आपके सीतापुर में है, सबसे कम आपके बागपत में है। अगर प्रतिशतता की दृष्टि से देखा जाए तो सबसे अधिक अनुसूचित जाति की जनसंख्या कौशाम्बी में है और प्रतिशतता के हिसाब से देखा जाए तो सबसे कम अनुसूचित जाति की जो जनसंख्या आपके बागपत में है। सबसे अधिक अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति की जनसंख्या वाला जो जिला आपका वो बाग, वो आपका सोनभद्र है। सोनभद्र में जो है सबसे अधिक अनुसूचित जनजाति की जनसंख्या निवास करती है और सबसे कम अनुसूचित जनजाति की जो जनसंख्या निवास करती है वो आपके बागपत में सबसे कम। सबसे अधिक अनुसूचित जनजाति की जनसंख्या जो निवास करती है अगर प्रतिशतता की दृष्टि से देखा जाए तो आपका सोनभद्र है और प्रतिशतता के हिसाब से सबसे कम अनुसूचित जनजाति की जनसंख्या निवास करती है वो आपके बागपत में। काफ़ी कन्फ्यूजन है, ऐसे प्रश्न पूछे जाते हैं तो इनको एक से दो बार जरूर देख लीजिएगा आप लोग, सबका कन्फ्यूजन आपका क्लियर हो जाएगा। सबसे अधिक नगरीय जनसंख्या जो निवास करती है वो आपके गाजियाबाद में। सबसे अधिक नगरीय जनसंख्या गाजियाबाद निवास करती है और सबसे कम नगरीय जनसंख्या जो निवास करती है वो आपके श्रावस्ती में। प्रतिशतता के हिसाब से देखा जाए तो सबसे अधिक नगरीय जनसंख्या आपके गाजियाबाद में है और प्रतिशतता के हिसाब से देखा जाए सबसे कम नगरीय जनसंख्या आपके श्रावस्ती में है। तो दोनों ही जो है एक ही प्रकार का है, ओवरऑल और परसेंट में भी दोनों एक समान है। और ओवरऑल देखा जाए तो सबसे अधिक जनसंख्या वो आपके प्रयागराज में है, सबसे अधिक जनसंख्या आपके प्रयागराज में है। सबसे अधिक दस की जनसंख्या वृद्धि जो देखी गई वो आपके गौतम बुद्ध जिले में देखी गई है। और सबसे अधिक जनसंख्या घनत्व आपके गाजियाबाद का है। सबसे अधिक लिंगानुपात आपके जौनपुर का है। न्यूनतम दस की जनसंख्या वृद्धि दर आपके कानपुर नगर की है।
और न्यूनतम जनसंख्या घनत्व वाला आपका जिला वो आपका ललितपुर है। और न्यूनतम लिंगानुपात का आपका गौतम बुद्ध नगर का है। तो इस प्रकार जो है कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट थे उत्तर प्रदेश जनगणना 2011 से। अब हम लोग थोड़ा साइंस के कुछ पोर्शन को देखते हैं, क्योंकि साइंस का सेक्शन अभी तक छूटा था, इसलिए हम लोग इस वीडियो में ज़्यादातर साइंस के कंटेंट को देखेंगे। मूल राशियाँ जैसा कि हम लोग जानते हैं टोटल सात हैं, उनकी मात्रा को देख लेते हैं। मूल राशियों में आपका लंबाई है, द्रव्यमान है, समय है, विद्युत धारा, ताप, पदार्थ की मात्रा और जैव तीव्रता। इनकी मात्रा को देख लेते हैं। लंबाई का मीटर होता है, द्रव्यमान का किलोग्राम, समय का सेकंड, विद्युत धारा का एम्पियर, ताप का केल्विन होता है, पदार्थ की मात्रा का मोल होता है और जैव तीव्रता का आपका कैंडेला होता है। आप लोग दो चीज़ का ध्यान दीजिएगा इसमें, एक आपका कैंडेला हुआ, एक आपका केल्विन हुआ। ताप का केल्विन होता है और जैव तीव्रता का आपका कैंडेला होता है। प्रकाश वर्ष, एक प्रकाश वर्ष निर्वात में प्रकाश के द्वारा जो चली गई दूरी होती है उसे प्रकाश वर्ष कहा जाता है और यह नौ दशमलव चार छः गुणे दस पावर पंद्रह मीटर के बराबर होता है। और एक आपका पार्सेक होता है और यह दूरी मापन की सबसे बड़ी इकाई होती है और एक पार्सेक बराबर होता है वह तीन दशमलव शून्य आठ गुणे दस पावर सोलह मीटर होता है और यही जो है तीन दशमलव दो छः प्रकाश वर्ष के बराबर होता है। तो यह डेटा आप लोग जरूर नोट कर लीजिएगा। कुछ आपकी परीक्षा में माइक्रॉन, नैनोमीटर, एंगस्ट्राम और फर्मी से प्रश्न आते हैं, उनको हम लोग देख लेते हैं। एक सेंटीमीटर बराबर होता है दस पावर माइनस दो मीटर होता है। एक मिमी होता है आपका दस के पावर माइनस तीन मीटर होता है। इसी प्रकार से एक माइक्रॉन बराबर होता था होता आपका दस पावर माइनस छः मीटर होता है। एक नैनोमीटर आपका दस पावर माइनस नाइन मीटर होता है। एक एंगस्ट्राम बराबर आपका दस के पावर माइनस दस मीटर होता है, ये आपका माइनस में होता है। और एक फर्मी बराबर होता है दस के पावर माइनस दस के माइनस पंद्रह मीटर होता है। तो इस प्रकार जो है कुछ दूरी से रिलेटेड जो फैक्ट है उनको हम लोग कवर कर लिए हैं। पहले जो तेल की मात्रा मापी जाती थी वो बैरल मापी जाती है, लेकिन वर्तमान में अब इसे जो है घन मीटर मापा जाता है और एक बैरल बराबर होता है एक सौ अट्ठावन दशमलव नौ आठ सात तीन लीटर होता है। तो यह डायरेक्ट प्रश्न पूछा सकता है कि एक बैरल कितने लीटर के बराबर होता है, तो ये आपके एक सौ अट्ठावन दशमलव नौ आठ सात तीन लीटर होता है। दाब का मात्रक न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर होता है, जिसे पास्कल के नाम से भी हम लोग जानते हैं, और एक पास्कल बराबर होता है एक न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर होता है। कुछ अन्य भौतिक राशियों को देखते हैं और उनकी मात्रा को देखते हैं, क्योंकि परीक्षा में सीधे पूछ सकता है कि जूल किसका मात्रक है, तो जूल आपका ऊष्मा का मात्रक है। इसी प्रकार से घनत्व का मात्रक किलोग्राम प्रति घन मीटर होता है। विद्युत आवेश, आवेश का आपका कूलाम होता है। विद्युत धारिता का फैरेड, ध्वनि तीव्रता का आपका डेसिबल होता है। आवृत्ति का हर्ट्ज होता है, तरंगदैर्घ्य का एंगस्ट्राम होता है और एसआई मात्रा का आपका मीटर होता है। समुद्र की गहराई जो मापी जाती है वो आपके फायदा मापी जाती है। और ऊष्मा का आपका जूल मात्रक होता है। विशेष ऊष्मा का जूल प्रति किलोग्राम होता है। विद्युत ऊर्जा का जो मात्रक होता है वो आप किलो किलोवाट घंटा होता है। इसी प्रकार से विद्युत धारा का, विद्युत प्रतिरोध का जो मात्रक होता है आपका ओम होता है। और गुप्त ऊष्मा का जो मात्रक है आपका जूल प्रति किलोग्राम होता है।
गॉस जो है ये चुंबकीय क्षेत्र का मात्रक होता है। ज्योति फ्लक्स का आपका ल्यूमेन होता है। डायोप्टर या आपके लेंस की क्षमता मापी जाती है इससे। आवेग का मात्रक न्यूटन सेकंड होता है। पृष्ठ तनाव का मात्रक न्यूटन प्रति मीटर होता है। इसी प्रकार से वोल्ट जो है यह विभवांतर का मात्रक होता है। जड़त्व आघूर्ण का मात्रक यह किग्रा वर्ग मीटर होता है। खगोलीय दूरी जो मापी जाती है वो आपका प्रकाश वर्ष मापी जाती है। और श्यानता का जो मात्रक होता है वह न्यूटन सेकंड प्रति मीटर स्क्वायर होता है। इसी प्रकार से न्यूटन प्रति कूलाम या आपके विद्युत क्षेत्र की तीव्रता के लिए प्रयोग किया जाता है। गुरुत्वीय त्वरण का मात्रक मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर होता है और वायुमंडलीय दाब का जो मात्रक होता है वो आपका बार होता है। चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का जो मात्रक होता है वो आपका टेस्ला होता है और इसी प्रकार से वेग का जो मात्रक मीटर प्रति सेकंड होता है और बल का मात्रक जानते हैं आप लोग, न्यूटन होता है, कई बार परीक्षा में पूछा भी गया है। इसी प्रकार से त्वरण का जो मात्रक होता है वो मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर होता है और दाब का मात्रक आप लोग पहले पढ़ाया गया आपका पास्कल होता है और कार्य का भी मात्रक आपका जूल होता है। ऊर्जा और कार्य का मात्रक जूल ही होता है, इसे न्यूटन मीटर भी कहा जाता है। इसी प्रकार से शक्ति का जो मात्रक होता है वो जूल प्रति सेकंड होता है और या उसे वाट भी कहा जाता है। इस प्रकार जो है कुछ हम लोग भौतिक राशियों की मात्रा को भी कवर कर लिए हैं। और एक प्रश्न काफ़ी इंपॉर्टेंट परीक्षा में पूछता रहता है, माइनस चालीस सेंटीग्रेड जो है यह माइनस चालीस अंश फ़ारेनहाइट के बराबर होता है। यह फैक्ट काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यह दोनों कब बराबर होते हैं? यह माइनस चालीस सेंटीग्रेड बराबर होता है आपका चालीस चालीस अंश फ़ारेनहाइट के बराबर होता है। दोनों एक समान तापमान होता है। हम लोग कुछ यंत्र उपकरण और उपयोग को देखेंगे देखेंगे हम लोग। अमीटर का जो उपयोग होता है वह विद्युत धारा को एम्पियर मापने के लिए प्रयोग किया जाता है। इसी प्रकार से अनिमोमीटर या अनिमोमीटर आपका होता है, यह वायु की शक्ति और गति मापने में किया जाता है। बैरोमीटर का जो प्रयोग है यह वायुमंडलीय दाब को मापने में प्रयोग किया जाता है। कार्डियोग्राम यह मनुष्य के हृदय गति को मापने का जो है यह एक यंत्र है। और डायनमो जो होता है यह यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है। इंडोस्कोप यह मानव शरीर के अंदर के भाग को जो है देखने हेतु यह प्रयुक्त एक यंत्र है। और इसी प्रकार से गैल्वेनोमीटर जो होता है यह विद्युत धारा की उपस्थिति को ज्ञात करने का एक यंत्र है। और हाइड्रोमीटर से हम लोग द्रवों की आपेक्षिक घनत्व को मापते हैं और हाइग्रोमीटर से हम लोग वायुमंडलीय आर्द्रता को मापते हैं। लैक्टोमीटर यह दूध की शुद्धता को मापा जाता है और माइक्रोफोन से जो है यह ध्वनि ऊर्जा को विद्युत तरंगों तरंगों में जो है परिवर्तित करने वाला एक उपकरण है माइक्रोफोन। और इसी प्रकार से वोल्ट मीटर जो है ये दो बिंदुओं के आवेश भिन्नता को मापने वाला एक यंत्र है। और ट्रांसफार्मर का जो काम होता है ये एसी विद्युत को एसी विद्युत की वोल्टेज को जो है कम या अधिक करने वाला एक यंत्र होता है आपका ट्रांसफार्मर। यह जो है यह घटा भी सकता है और बढ़ा भी सकता है। इसी प्रकार से स्फिग्मोमैनोमीटर होता है, यह हमारे धमनियों में रुधिर के दाब को मापने में जो है प्रयोग किया जाता है स्फिग्मोमैनोमीटर। आप लोग देखोगे डॉक्टर इसका इस्तेमाल करते हैं। इसी प्रकार से सिस्मोग्राफ जो होता है यह भूकंपन भूकंपीय तीव्रता मापने वाला यंत्र है।
हम लोग देखेंगे लोग, हम लोग देखेंगे अब उपकरणों द्वारा ऊर्जा का रूपांतरण किस रूप में होता है। डायनेमो जो है यह आपका यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है। इसी प्रकार से विद्युत मोटर जो होता है यह विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित करता है। माइक्रोफोन का जो काम होता है आपके ध्वनि ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलना होता है और इसी प्रकार से लाउड स्पीकर या विद्युत ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में बदलता है। सौर सेल जो है यह सौर ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है और हमारी जो ट्यूबलाइट होती है यह विद्युत ऊर्जा को प्रकाश ऊर्जा में बदलती है। विद्युत बल्ब भी आपका विद्युत ऊर्जा को ऊष्मीय ऊर्जा और प्रकाश ऊर्जा में बदलता है। विद्युत सेल होता है यह आपके रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है और मोमबत्ती जो है यह रासायनिक ऊर्जा को प्रकाश और ऊष्मीय ऊर्जा में बदलती है। विभिन्न माध्यमों में प्रकाश की गति क्या होती है उसको हम लोग देखते हैं। प्रकाश की जो गति सबसे अधिक होती है वो आपके निर्वात में होती है और ये आपकी तीन लाख किलोमीटर प्रति घंटा, सॉरी तीन लाख किलोमीटर प्रति सेकंड होती है। इसे हम लोग मीटर में अगर हम देखेंगे तो आपका तीन गुणे दस पावर आठ मीटर होती है, मीटर प्रति सेकंड होती है आपके निर्वात में प्रकाश की चाल जो सर्वाधिक होती है। अगर जल में देखा जाए तो जल में जो प्रकाश की चाल वो दो दशमलव दो पाँच गुणे दस पावर आठ मीटर पर सेकंड है और कांच में देखा जाए तो दो दशमलव दस की पावर आठ मीटर पर सेकंड चाल है आपके कांच में प्रकाश की। इसी प्रकार से हीरे हीरे में जो है प्रकाश की जो गति है वह एक दशमलव दो चार गुणे दस पावर आठ है। आप लोग इसको नोट कर लीजिए, कभी प्रश्न आपको गति के आरोही या अवरोही क्रम में भी दे सकता है, तो आप लोग विशेष रूप से ध्यान दीजिएगा कि प्रकाश की गति सबसे अधिक आपके निर्वात में होती है, वह तीन गुणे दस पावर आठ मीटर पर सेकंड या तीन लाख किलोमीटर प्रति सेकंड होती है। ध्वनि की जो तीव्रता मापी जाती है वह आपके डेसिबल में मापी जाती है। ध्वनि के स्रोत और तीव्रता को हम लोग देखेंगे। कभी कभी प्रश्न यहाँ से पूछता है कि लाउडस्पीकर की तीव्रता कितनी होती है या रॉकेट की तीव्रता कितनी होती है या साधारण जो बातचीत की जाती है वह कितने डेसिबल में की जाती है। जो फुसफुसाहट होती है वो आपके पंद्रह से बीस डेसिबल की आवाज़ होती है। इसी प्रकार से साधारण साधारण जो बातचीत होती है हमारी वह चालीस से साठ डेसिबल के मध्य होती है। लाउडस्पीकर की जो आवाज़ होती है वो आपके सत्तर से अस्सी डेसिबल के मध्य होती है। भारी मोटर वाहन या मोटर बाइक की जो आवाज़ होती है वो आपके नब्बे से पंचानवे डेसिबल तक होती है। और इसी प्रकार से पत्तों की जो सरसराहट होती है वो आपके बीस डेसिबल तक होती है। और रॉकेट की जो आवाज़ होती है वो आपके 160 से लेकर 170 डेसिबल तक होती है, जो काफ़ी ज़्यादा होती है। हम लोग कुछ प्रमुख आविष्कार और उसके आविष्कारक कौन थे उनको हम लोग देखेंगे। डायनमो का जो आविष्कार है वो माइकल फैराडे ने किया है। रेडियो का आविष्कार मार्कोनी ने किया है। इसी प्रकार से टेलीविज़न का आविष्कार जे एल बेयर्ड ने किया है। फोटोमीटर का आविष्कार चार्ल्स पिकरिंग ने किया है। कैलकुलेटर को पास्कल ने बनाया है और हमारे विद्युत बल्ब को जो है ये एडिसन ने बनाए हैं। ट्रांजिस्टर का जो आविष्कार वह शॉकले ने किया है और साइकिल का जो आविष्कार है वो आपके मैकमिलन ने किया है। माइक्रोस्कोप का जो आविष्कार है वो जेनसन एंड जेनस ने किया है। इसी प्रकार से रिवॉल्वर का जो आविष्कार है वो आपके कोल्ट ने किया है। कुछ नियम को हम लोग देखते हैं, कौन सा नियम किसने दिया है। दाब का जो नियम है पास्कल ने दिया है। सापेक्षता का जो सिद्धांत या आइंस्टीन ने दिया है। गुरुत्वाकर्षण का जो नियम है आपके न्यूटन ने दिया है। और प्लवन का जो सिद्धांत है आपके आर्किमिडीज ने दिया है। जो पानी का नियम है, जो प्लवन का नियम है वो आपके आर्किमिडीज ने दिया है। नाभिकीय विघटन का जो <clears throat> नियम है आपके ऑटो हान और स्ट्रॉसमैन ने दिया है। वायुयान जो हमारा है यह तरल गतिकी में बर्नौली के सिद्धांत पर जो है कार्य करता है और जो नाभिकीय रिएक्टर है यह नियंत्रित नाभिकीय विघटन प्रक्रिया पर कार्य करता है। कुछ खोज है उनको हम लोग देख लेते हैं। जे जे थॉमसन ने जो है वह इलेक्ट्रॉन की खोज की थी। जेम्स चैडविक ने न्यूट्रॉन की खोज की थी और प्रोटॉन की जो खोज है वह गोल्डस्टीन ने की है। इसका आप लोग विशेष ध्यान दीजिएगा, प्रोटॉन की जो खोज है वो गोल्डस्टीन ने की है। आप लोग जो शॉर्टकट अपनाते हैं वह गलत है, ठीक है। प्रोटॉन की जो खोज है वो गोल्डस्टीन ने की है। जो आयोग मानता आप लोग वही करिएगा और जो एनसीईआरटी में लिखा गया है वही आप लोग मानिएगा। गोल्डस्टीन जो है यह प्रोटॉन की खोज करता है। ग्रहों की गति से संबंधित जो नियम है वह केपलर ने दिया है और क्वांटम सिद्धांत का जो प्रतिपादन है वो मैक्स प्लांक ने दिया है और रेडियो सक्रियता की जो खोज है वो आपके हेनरी बेकरेल ने की है। और द्रव्य की जो दो प्रकृति आपकी है यह डी ब्रॉगली ने दी है। डी ब्रॉगली ने जो है द्रव्य की द्वैतीय प्रकृति का जो है सिद्धांत दिया है। हमारे प्रसिद्ध जो वैज्ञानिक हैं सी वी रमन जी, उन्होंने प्रकाश के प्रकरण संबंधित जो है रमन प्रभाव की खोज की थी और यह खोज उन्होंने 1928 में की थी और यह खोज इन्होंने 1928 में की थी और इसी के लिए जो है 1930 में नोबेल पुरस्कार प्राप्त हुआ है। और इसी कारण जो है प्रत्येक 28 फरवरी को हमारे भारत में जो है राष्ट्रीय विज्ञान दिवस मनाया जाता है। प्रत्येक 28 फरवरी को जो है राष्ट्रीय राष्ट्रीय विज्ञान दिवस मनाया जाता है। आते हैं अगला फैक्ट को हम लोग देखते हैं। जीव व निर्जीव पदार्थों में पाए जाने वाले तत्वों की तुलना की जाए। एक आपका हम लोग देखते हैं भूपर्पटी में, दूसरा देखते हैं हम लोग मनुष्य शरीर में। मनुष्य शरीर में देखा जाए तो सबसे अधिक जो मात्रा होती है वो आपकी ऑक्सीजन की होती है। और इसी प्रकार से जो है अगर भूपर्पटी में देखा जाए तो वहाँ पर भी जो ऑक्सीजन की मात्रा वह सबसे अधिक होती है, वह आपके छियालीस दशमलव छः परसेंट होती है। सबसे पहले हम लोग भूपर्पटी देख लेते हैं। सबसे अधिक मात्रा आपकी ऑक्सीजन की होती है। दूसरी जो मात्रा होती है आपके सिलिकॉन की होती है, वो आपके सत्ताईस दशमलव सात परसेंट होती है। अगर तीसरी देखा जाए तो तीसरी मात्रा आपके कैल्शियम की होती है, वो आपके तीन दशमलव तीन छः है। फिर आपका सोडियम है, वो आपका दो दशमलव दो आठ परसेंट है। इसी प्रकार से हम लोग देखते हैं मनुष्य शरीर में जो सबसे अधिक मात्रा आपके ऑक्सीजन की है। दूसरा जो स्थान होता है वो आपका कार्बन का आता है और तीसरे स्थान पर आपका नाइट्रोजन है। बाकी सभी जो है काफ़ी कम कम मात्रा में है।
तत्वों संबंधित कुछ प्रमुख जानकारियों को हम लोग देख लेते हैं। सर्वाधिक गैसीय तत्वों वाला जो वर्ग आपका शून्य वर्ग है। एक परमाणविक तत्व के जो उदाहरण वो आपके सभी अक्रिय गैसें हैं। मानव शरीर में सबसे अधिक पाए जाने वाला जो तत्व आपका ऑक्सीजन है, जैसा कि बताया जा चुका है। और मिट्टी के तेल में जो रखा जाने वाला जो तत्व आपका, ये आपका सोडियम है। सोडियम को जो है मिट्टी के तेल में रखा जाता है। हमारी जो हड्डियाँ और दांतों का जो निर्माण होता है वो आपके कैल्शियम के कारण होता है। सर्वाधिक इलेक्ट्रॉनिक बंधुत्व वाला जो तत्व आपका क्लोरीन है। आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि क्लोरीन का परमाणु क्रमांक कितना है, इसका उत्तर आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा। सर्वाधिक विद्युत ऋणात्मक जो तत्व आपका फ्लोरीन है। सबसे प्रबल ऑक्सीकारक पदार्थ आपका फ्लोरीन है। और अब तक कुल जो है 118 तत्वों की खोज की जा चुकी है। और इसमें जो है प्राकृतिक रूप से जो पाए जाते हैं वो आपके अट्ठानवे तत्व पाए जाते हैं और कृत्रिम रूप से बनाए गए जो तत्व तत्वों की जो संख्या आपकी 20 है। पृथ्वी पर सबसे अधिक मात्रा में पाए जाने वाला जो तत्व आपका ऑक्सीजन है। और पृथ्वी पर सबसे अधिक मात्रा में पाया जाने वाला जो धातु है, ये धातु वाली बात है, तो ये आपकी एल्युमिनियम है। अगर तत्व पूछा जाता है तो आपका ऑक्सीजन है, अगर धातु पूछी जाती है आपकी एल्युमिनियम है। सबसे हल्का जो तत्व आपका हाइड्रोजन है और सबसे भारी जो तत्व आपका ऑस्मियम है। अगर धातु की बात की जाए तो सबसे हल्की जो धातु, सबसे हल्का धातु जो तत्व आपका लिथियम है। द्रव, द्रव धातु तत्व आपका पारा है और द्रव अधातु जो तत्व आपका ब्रोमीन है। यहाँ से प्रश्न अक्सर बनता ही बनता है। द्रव धातु जो तत्व आपका पारा है और द्रव अधातु जो तत्व आपका ब्रोमीन है। विद्युत का सबसे अच्छा सुचालक जो तत्व आपका चांदी है और विद्युत, विद्युत का सुचालक अधातु ये आपका ग्रेफाइट है। ग्रेफाइट जो है ये आपके कार्बन का अपर रूप भी है। इसी प्रकार से सबसे अधिक आघात वर्धनीय तत्व जो आपका सोना है, मतलब जितना पीटा जाए उतना आपका फैलता जाता है। सबसे अधिक क्रियाशील अधातु जो तत्व आपका फ्लोरीन है और सबसे अधिक क्रियाशील धातु जो तत्व आपका सीजियम है। सर्वाधिक आयनन विभव वाला जो तत्व आपका हीलियम है और न्यूनतम आयनन विभव वाला तत्व आपका सीजियम है। तो यहाँ से अक्सर आप लोग देखे होंगे कि परीक्षा में प्रश्न एक आध पूछता ही रहता है, सबसे भारी या सबसे हल्का, सबसे क्रियाशील, सबसे ऋण विद्युत तत्व कौन सा है, तो यहाँ से प्रश्न आता ही आता है। निकिल का जो प्रयोग किया जाता है यह जो है एक उत्प्रेरक का कार्य करता है जब हाइड्रोजनीकरण किया जाता है। हाइड्रोजनीकरण में जो है निकिल एक उत्प्रेरक का कार्य करता है और हाइबर विधि से जो अमोनिया बनाई जाती है उसमें जो है मॉलिब्डेनम जो है एक उत्प्रेरक का काम करता है, उत्प्रेरक का कार्य करता है। तो हाइबर विधि में मॉलिब्डेनम और हाइड्रोजनीकरण जो होता है उसमें निकिल एक उत्प्रेरक का कार्य करता है। कुछ हम लोग तत्वों के कुछ तत्वों को हम लोग इसके अयस्क को देख लेते हैं। एल्युमिनियम के जो अयस्क हैं आपके बॉक्साइट है, क्रायोलाइट है, कोरंडम और डायस्पोर, ये सभी जो है एल्युमिनियम के अयस्क हैं। इसी प्रकार से सोडियम के जो अयस्क इसमें बोरेक्स है, क्रायोलाइट है। मैग्नीशियम का अयस्क डोलोमाइट और एप्सोमाइट है।
कैल्शियम के जो अयस्क है आपका लाइम, लाइम स्टोन है, जिप्सम है और फ्लोओस्पार है, ये सभी जो है कैल्शियम का अयस्क है। गैलेना और सिरुसाइट ये सभी जो है सीसा के अयस्क हैं। कापर के अयस्क आपके क्यूप्राइट जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, अक्सर परीक्षा में पूछा, पूछा जाता है। और इसी प्रकार से मैलेकाइट जो है ये आपके कापर का एक अयस्क है। कैलामीन ये आपका जिंक का एक अयस्क है। इसी प्रकार से सिनेबार जो है ये आपके पारे का अयस्क है। मैग्नेटाइट और हेमेटाइट ये आपके लोहे का अयस्क है। इसे आप लोग विशेष ध्यान दीजिएगा, यहाँ से प्रश्न अक्सर पूछा जाता है। मैग्नेटाइट और हेमेटाइट ये आपके लोहे का है और सिनेबार ये आपका पारा का एक अयस्क है। कुछ हम लोग मिश्र धातु देख लेते हैं। कांसा मिश्र धातु ये आपके तांबा और टिन से मिलकर बनी है। पीतल जो धातु, पीतल जो आपकी मिश्र धातु है आपके, यह तांबा और जस्ते से मिलकर बनी है। जर्मन सिल्वर में आपका तांबा होता है, जस्ता होता है और आपका निकिल होता है। बेल मेटल जो घंटी धातु है इसमें आपका तांबा और टिन मिला होता है। इसी प्रकार से रोल्ड गोल्ड जो होता है आपका तांबा और एल्युमिनियम के मिक्सर से बनता है। रोल गोल्ड जो है यह तांबा और एल्युमिनियम के संयोग से मिलता है, बनता है। गन मेटल में आपका तांबा, जस्ता और टिन मिलकर बनते हैं। जर्मन सिल्वर में तांबा, जस्ता और निकल मिला होता है। मुद्रा धातुएं आपके तांबा, टिन और फास्फोरस से मिलकर बनाई जाती हैं। यहाँ से एक प्रश्न बनने की संभावना है, इसको आप लोग जरूर ध्यान दीजिएगा। आपका कांसा पूछ सकता है जहाँ से तांबा और टिन के मिक्स से बनता है। पीतल में तांबा और जस्ता से मिलकर बनता है। जर्मन सिल्वर में आपका तांबा, जस्ता और निकल होता है। बेल मेटल में तांबा टिन होता है। रोल गोल्ड में आपका तांबा एल्युमिनियम होता है। इसी प्रकार से गन मेटल में तांबा, जस्ता और टिन होता है और मुद्रा धातु में आपका तांबा, टिन और फास्फोरस होता है। अम्ल के नाम और पाए कहाँ जाते हैं उनको हम लोग देखते हैं। एसिटिक अम्ल जिसे हम लोग एथेनोइक अम्ल कहते हैं, ये आपके सिरका में पाया जाता है। एसिटिक अम्ल जो है यह सिरके में पाया जाता है। फार्मिक एसिड जो है ये आपकी चीनी की डंक में पाई जाती है। साइट्रिक एसिड या विटामिन सी जो है ये आपके आंवला है, नींबू है, संतरा है और सभी प्रकार जो खट्टे फल होते हैं उनमें आपका साइट्रिक एसिड पाया जाता है। लैक्टिक अम्ल आपके दही, दूध, मट्ठा, लस्सी जो दूध से बने हुए पदार्थ हैं उनमें आपका लैक्टिक एसिड पाया जाता है। ऑक्जेलिक अम्ल आपका टमाटर और पालक पाया जाता है। टार्टरिक अम्ल आपका अंगूर, इमली, सिट्रस, केला, कच्चे आम, इसमें जो है टार्टरिक एसिड पाया जाता है। पके सेब और नाशपाती में आपका मैलिक अम्ल पाया जाता है। बेंजोइक अम्ल जो है ये आपकी घास है, पत्तियां हैं, मूत्र में जो है बेंजोइक अम्ल पाया जाता है। चाय में आपका टैनिक अम्ल पाया जाता है और गेहूँ आपका ग्लूमा, ग्लूटामिक अम्ल पाया जाता है। गेहूँ में आपका ग्लूटामिक अम्ल पाया जाता है। अम्ल की कुछ विशेषताएं हैं और क्षार की कुछ विशेषताएं उनको हम लोग देख लेते हैं। अम्ल जो है ये स्वाद में खट्टे होते हैं और क्षार और क्षार आपके स्वाद में कड़वे होते हैं। अम्ल नीले लिटमस को लाल कर देते हैं और वहीं पे क्षार जो होते हैं ये लाल लिटमस को नीला कर देते हैं। कुछ उदाहरण हम देख लेते हैं। हाइड्रोक्लोरिक अम्ल ये आपका एच सी एल इसका सूत्र होता है। सल्फ्यूरिक अम्ल का आपका H two S O four होता है। नाइट्रिक अम्ल का एच एन ओ थ्री होता है और एसिटिक अम्ल का आपका C H three C O H होता है। इसी प्रकार से क्षार कुछ आपके हैं जैसे सोडियम हाइड्रोक्साइड आपका एन ए ओ एच होता है, पोटेशियम हाइड्रोक्साइड के ओ एच होता है, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड आपका सी ए ओ एच का ट्वाइस होता है। इसी प्रकार से अमोनियम हाइड्रोक्साइड आपका N H four O H होता है। विटामिन सी, इसका रासायनिक नाम एस्कॉर्बिक अम्ल होता है और इसकी कमी से स्कर्वी रोग होता है। विटामिन डी, इसका रासायनिक नाम कैल्सीफेरॉल होता है और इसकी कमी से सूखा रोग जिसे हम लोग रिकेट्स के नाम जानते हैं और इसके अलावा ऑस्टियोमैलेशिया नाम नामक जो है रोग होता है विटामिन डी कमी से। विटामिन ई, जिसका रासायनिक नाम टोकोफेरॉल है और इसकी कमी से जनन क्षमता में कमी होती है। जननांग और पेशियों का जो है कमजोर होना होता है विटामिन ए की कमी से, जिसका रासायनिक नाम आपका टोकोफेरॉल होता है। इसी प्रकार से विटामिन के का रासायनिक नाम नेफ्थेक्विनोन होता है और इसकी कमी जो है चोट लगने पर रक्त का जो थक्का नहीं जमता है। तो यह दोनों, यह जो आपका काफ़ी इंपॉर्टेंट है विटामिन के, इससे जो है रक्त का थक्का नहीं जमता है। डीपीटी का जो टीका लगता है ये आपका डिप्थीरिया, काली खांसी और टेटनस से आपका बचाता है डीपीटी टीकाकरण से। विभिन्न रोगों की कमी से होने वाले रोग कौन-कौन से हम, एनीमिया जो रोग होता है वह लोहे की कमी से होता है। स्कर्वी रोग आपका होता है आपके विटामिन सी की कमी से। घेंघा जो होता है वह आपका आयोडीन कमी से होता है। मैरेस्मस जो रोग होता है यह दीर्घकालीन उपवास कारण प्रोटीन सहित ऊर्जा के सभी स्रोतों के अभाव कारण आपका मैरेस्मस होता है। क्वाशियोरकर जो आपका होता है यह प्रोटीन के अल्पता कारण होता है। और बच्चों में जो रिकेट्स, रिकेट्स होता है आपका यह विटामिन डी की कमी से होता है। मधुमेह जो है यह इंसुलिन कमी के कारण होता है। और जीरोप्थैल्मिया आपका रोग जो होता है वो आपका विटामिन ए की कमी से होता है। अफीम जो हमें प्राप्त होती है वो आपके यह फल के हिस्से से प्राप्त होती है। इसी प्रकार जो हींग प्राप्त होती है हमें वह जड़ से प्राप्त होती है। रबर जो प्राप्त होता है वह तने से प्राप्त होता है और कुनैन जो है ये छाल से प्राप्त होता है। अक्सर परीक्षा पूछा जाता है कि अफीम पौधे किस भाग से पाया जाता है, आपके फल से प्राप्त होता है। इसी प्रकार से प्रमुख जीव वैज्ञानिक और उनके योगदान को हम लोग देखेंगे। जोनास साल्क ने जो आपके पोलिस, पोलियो के बचाव के लिए जो है टीके की खोज की थी। ये अक्सर परीक्षा में पूछा गया है कि पोलियो का टीका किसने तैयार किया है, तो आपका जोनास साल्क ने तैयार किया है। रक्त समूह की खोज और आर एच फैक्टर जो खोज है ये आपका कार्ल लैंडस्टीनर ने की है। और इकोसिस्टम शब्द का जो प्रयोग है वह आपके एजी टांसलर ने सबसे पहले किया था। कैरोलस लीनियस को वर्गिकी का पिता भी कहा जाता है। साथ में जो है द्विनाम पद्धति का जो प्रतिपादन है वह कैरोलस लीनियस ने ही किया है। और इसने एक पुस्तक लिखी है सिस्टेमा नेचुरल स्पेसीज प्लांटोरम ये जो है इन्होंने इस पुस्तक लिखी है। और साथ में जो है जेनेरा प्लांटारम जो है यह भी पुस्तक कैरोलस लीनियस ने लिखी है। और साथ में इन्हें जो है आधुनिक वनस्पति विज्ञान के जनक भी कहा जाता है। क्रिश्चियन बर्नार्ड जिन्होंने प्रथम मानव हृदय प्रत्यारोपण ऑपरेशन का जो है श्रेय इन्हीं को दिया जाता है। सबसे पहला जो है मानव हृदय प्रत्यारोपण इन्होंने किया है। चार्ल्स डार्विन को जैव चार्ल्स डार्विन ने जो है जैव विभाग जैव विकास मत का प्रतिपादन किया था और इन्होंने जो है ओरिजिन ऑफ स्पीसीज नामक पुस्तक की रचना की है और यह जो है बीगल नामक जहाज से पूरे दुनिया का भ्रमण किए थे चार्ल्स डार्विन। फंक ने जो है विटामिन शब्द का प्रतिपादन किया था। ह्यूगो डी व्रीज जो है इन्होंने उत्परिवर्तन म्यूटेशन का सिद्धांत दिया था और हॉपकिन और फंक ने जो है विटामिन की खोज की थी। जे ई पुरकिंजे ने जीवद्रव्य का नामकरण किया था और जॉनसन ने जो है जीन शब्द का प्रतिपादन किया था। रॉबर्ट हुक ने कोशिका खोज की थी और कोशिका शब्द का प्रतिपादन किया था और इन्होंने माइक्रोग्राफिया नामक पुस्तक लिखी है और इसीलिए इन्हें जो है कोशिका विज्ञान का जनक भी कहा जाता है रॉबर्ट हुक को। इन्होंने कोशिका खोज की थी। कोश की अवधारणा सेल थ्योरी का जो प्रतिपादन है वह स्लाइडेन और स्वान ने किया है और वाटसन और क्रिक ने जो है डीएनए की आणविक रचना के लिए दो कंडलित प्रारूप का प्रतिपादन किया है। तो यह भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। स्वान और स्लाइडेन ने जो कोशिका अवधारणा दी है और वाटसन और क्रिक ने जो है डीएनए की आणविक रचना के लिए दो कंडलित प्रारूप का प्रतिपादन किया है और अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने जो है ये आपके पेनिसिलिन की खोज की है। तो जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट हम लोग उसका क्विक रिवीजन कर रहे हैं। वर्गिकी का पिता आपका कार्ल लिनियस को कहा जाता है। आनुवांशिकी का जो जनक कहा जाता है वो आपका ग्रेगर जॉन मेंडल कहा जाता है और इन्होंने जो है जो गार्डन में मटर है उस पर इन्होंने रिसर्च की थी ग्रेगोर जॉन मेंडल ने। वनस्पति शास्त्र के जनक आपका थियोफ्रास्टस कहा जाता है और रक्त परिसंचरण की जो खोज वो आपके विलियम हार्वे ने की है। जीव विज्ञान की प्रमुख शाखाओं को हम लोग देख लेते हैं। एंटोमोलॉजी में कीटों का अध्ययन किया जाता है। आर्नियो आर्निथोलॉजी के अंतर्गत जो है यह पक्षियों का अध्ययन किया जाता है। डर्मेटोलॉजी का त्वचा और इसके रोगों का अध्ययन किया जाता है। और पैडोलॉजी में जो है मृदा, मृदा निर्माण, मृदा के प्रकार आदि का जो है अध्ययन किया जाता है। मायोलॉजी में मनुष्य की पेशियों का अध्ययन किया जाता है और एंथोलॉजी में आपका फूलों का अध्ययन किया जाता है। ऑन्कोलॉजी में कैंसर व संबंधित ट्यूमर का अध्ययन किया जाता है और एपीकल्चर में व्यापारिक स्तर पर शहद उत्पादन और फसलों में परागण परागण हेतु मधुमक्खी पालन किया जाता है एपीकल्चर के अंतर्गत। एक आपका एपीकल्चर है, एक आपका एवीकल्चर है। एवीकल्चर में पक्षी पालन से संबंधित अध्ययन किया जाता है। पीसी कल्चर में मत्स्य पालन किया जाता है। ओलेरी कल्चर में सब्जियों की कृषि के संदर्भ में जो है अध्ययन किया जाता है। आर्बोरिकल्चर में वृक्षों और झाड़ियों की कृषि के संदर्भ में जो है अध्ययन किया जाता है। हॉर्टिकल्चर में फूलों, फलों, सब्जियों और मसालों की खेती की जाती है और पोमोलॉजी में जो आपका फलों की कृषि की जाती है। तो इस प्रकार जो जीव विज्ञान की विभिन्न शाखाओं और उसमें कौन कौन से अध्ययन किए जाते हैं उनको हम लोग कवर कर लिए हैं। सबसे बड़ी स्तनी जीव जो आपका नीली व्हेल है और सबसे बड़ा स्थली स्तनी जीव आपका अफ्रीकन हाथी है। सबसे छोटा पक्षी आपका हमिंग बर्ड है और सबसे लंबी जो कोशिका आपकी तंत्रिका कोशिका है, यह जो है सबसे लंबी कोशिका है। सबसे छोटी अस्थि जो आपकी स्टेपीज होती है आपके कान में पाई जाती है और सबसे बड़ी जो ग्रंथि आपकी वह यकृत होती है और सबसे बड़ी अस्थि जो आपकी होती है यह फीमर होती है। सबसे बड़ा अंग आपका स्किन होता है और हमारे शरीर में जो रक्त होता है वह पाँच से छः लीटर होता है और मानव रक्त का जो तापमान जो चाप होता है वो आपका एक सौ बीस बटा अस्सी एम एम एच जी होता है सामान्य रक्तचाप। जो आरबीसी का कार्यकाल होता है लाल रक्त कणिकाओं का वो आपका 120 दिन लगभग होता है। इसी प्रकार से डब्ल्यूबीसी का जो रक्त जो जो जीवन काल होता है वो आपका दो से पाँच दिन का होता है श्वेत रक्त कणिकाओं का। हीमोग्लोबिन का प्रतिशत देख लेते हैं हम लोग। पुरुषों में 16 से 14 जी अपान 100 सीसी रक्त होता है और यह जो महिलाओं में वह कम होता है, वह 12 से 14 जी प्रति 100 सीसी रक्त होता है। सर्वदाता जो रक्त समूह होता है आपको आपका ओ होता है और सर्वग्राही आपका ए बी होता है। और हमारे शरीर का जो तापमान होता है सामान्य तापमान वो आपका अट्ठावन दशमलव चार फॉरेन हाइट होता है। और श्वसन दर जो हमारी होती है वह सोलह से बीस प्रति मिनट होती है। एक मिनट में हम लोग सोलह से बीस बार जो है श्वास लेते हैं। इसी प्रकार से शरीर में कुल पेशियों की जो संख्या होती है वो आपका छः सौ उनतालीस होता है और शरीर में कुल भार में जल का जो हिस्सा होता है वह लगभग पैंसठ परसेंट होता है। सबसे बड़ी अंतःस्रावी जो ग्रंथि होती है आपके थायरा थायराइड होती है, थायराइड ग्लैंड। और सबसे बड़ी जो कोशिका होती है वो आपका न्यूरॉन होती है और सबसे बड़ी श्वेत रक्त कोशिका आपकी मोनोसाइट होती है। सबसे अधिक पुनरुद्भा पुनरुद्भवन क्षमता जो होती है वह यकृत कोशिकाओं में पाया जाता है और सबसे कम आपके मस्तिष्क कोशिकाओं में पाया जाता है। इसीलिए जो है हम लोग मस्तिष्क को बचा कर रखते हैं क्योंकि जो है इनमें सबसे कम पुनरुद्भवन क्षमता होती है और सबसे अधिक आपका यकृत में होती है। पेनिसिलिन की खोज आपकी अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने की है और जोनास साल्क ने आपका पोलियो का टीका बनाया है।
हम लोग कुछ फल को देखते हैं और उनके खाने वाले भाग को देखते हैं। सेब का हम लोग पुष्पासन या थैलामस हुआ खाते हैं। आम की हम लोग मध्य फल भित्ति खाते हैं। नारियल में भ्रूण पोष को खाया जाता है, भ्रूण पोष को खाया जाता है। और लीची का जो है एरिल जो भाग है वह खाया जाता है। नाशपाती में पुष्पासन या थैलामस खाया जाता है। अमरूद में फल भित्ति और बीजांडन बीजांडसन यह दोनों भाग खाया जाता है। पपीता का हम लोग मध्य फल भित्ति को खाते हैं और टमाटर में हम लोग फल भित्ति भी खाते हैं और साथ में जो है बीजांडसन को भी खाते हैं। तो इस प्रकार हम लोग फल और उसके खाने वाली भाग को भी देख लिए हैं। प्रमुख संस्थान उसके केंद्र कौन कौन से हैं? भारतीय सब्जी अनुसंधान संस्थान आपके वाराणसी में है और यह काफ़ी इंपॉर्टेंट भी है। नेशनल बोटेनिकल रिसर्च इंस्टीट्यूट ये आपके लखनऊ में स्थित है। राष्ट्रीय पादप अनुवांशिक संसाधन ब्यूरो ये आपके नई दिल्ली में है। भारतीय पशु चिकित्सा विज्ञान अनुसंधान संस्थान आपके इज्जत नगर बरेली उत्तर प्रदेश में स्थित है और सेंट्रल ड्रग रिसर्च इंस्टीट्यूट ये आपके लखनऊ में स्थित है। दूध में जो सफ़ेद रंग होता है इसका जो कारण होता है वो आपका कैसीन प्रोटीन कारण होता है और दूध में जो पीलापन होता है ये आपके कैरोटीन प्रोटीन कारण होता है। अंडे में जो पीला भाग होता है उसको एल्बुमिन कहा जाता है। एल्बुमिन कारण जो है अंडे के अंदर जो पीला वाला भाग होता है, जो लोग खाते होंगे वो विशेष रूप से जानते होंगे। रक्त का थक्का बनने में जो सहायक प्रोटीन होता है वो आपका फाइब्रिनोजम होता है। यह काफ़ी इंपॉर्टेंट है। फाइब्रिनोजम की उपस्थिति जो है रक्त का थक्का जमता है। और गेहूं से प्राप्त होने वाली ऊर्जा का जो कारण वो आपका ग्लूटिन है। यह आपको काफ़ी इंपॉर्टेंट है। फाइब्रिनोजम, इसकी उपस्थिति जो है रक्त का थक्का बनता है। रक्त क्या है? रक्त एक तरल संयोजी ऊतक है और हमारे शरीर में पाँच से छः लीटर जो है वह रक्त होता है और इसका जो पीएच मान होता है वह सेवन पॉइंट फोर से लेकर सेवन पॉइंट फाइव तक होता है। और यह जो है इसकी जो प्रकृति होती है हल्का क्षारीय होता है और इसके जो रक्त का जो अध्ययन किया जाता है वह हिमेटोलॉजी के अंतर्गत किया जाता है। और रक्त का जो तापमान होता है जो रखा जाता है, हम लोग जो ब्लड निकाल कर रखे जाते हैं वह चार अंश सेल्सियस पे उसे रखा जाता है। जो मेडिकल वगैरह में हम लोग डोनेट करते हैं उसका जो तापमान रखा जाता है वह चार अंश सेल्सियस रखा जाता है। और उसकी जो एक यूनिट होती है, रक्त की जो एक यूनिट होती है वह 350 मिली होती है। एक पाउच नहीं होता है, उसकी जो उसकी जो क्षमता होती है वह 350 मिलीलीटर होती है और इसे जो है चार अंश सेल्सियस पर रखा जाता है।
प्लाज्मा में लगभग पचपन साठ परसेंट जो है वह आपका रक्त होता है और प्लाज्मा में जो है लगभग नाइन्टी परसेंट जो है वह जल होता है और सात परसेंट आपका प्रोटीन होता है। लाल रक्त कणिकाएँ, इसका जो निर्माण होता है वो आपका अस्थिमज्जा में होता है। अक्सर परीक्षा में पूछा जाता है ये आरबीसी का जो निर्माण कहाँ होता है, तो आपका अस्थिमज्जा में होता है। और यह जो है प्लीहा में जाकर नष्ट हो जाती है आरबी, और जिसे जो है आरबीसी का कब्रिस्तान भी कहा जाता है। प्लीहा को जो है आरबीसी का कब्रिस्तान भी कहा जाता है। और इसका जीवन काल आपका होता है लगभग 120 दिन के आसपास जो है इसका जीवन काल होता है। और इसका जो कार्य होता है आरबीसी का, वह संपूर्ण शरीर में ऑक्सीजन का परिवहन करना इसका कार्य होता है। और इसका लाल रक्त, लाल होने का जो कारण है आपका हीमोग्लोबिन कारण जो है यह लाल होती है। यहाँ पर इंपॉर्टेंट एक फैक्ट है आपका, ऊँट और लामा जो है इस, इसमें जो है आरबीसी में केंद्रक होता है, अन्य किसी भी आरबीसी में जो है केंद्रक नहीं होता है। तो यह दोनों जो ऊँट है और दूसरा आपका लामा, इसमें जो है आरबीसी में केंद्रक होता है, बाकी किसी भी जो है जीव में आरबीसी केंद्रक में नहीं होता है, अन्य किसी में जो है आरबीसी के केंद्रक नहीं होता है। तो यह दोनों जानवर आप लोग नोट कर लीजिएगा। अगला आपका है डब्ल्यूबीसी, श्वेत रक्त कणिकाएं, इनका जो निर्माण है वह अस्थिमज्जा, प्लीहा और यकृत में इसका निर्माण होता है। और यह जो नष्ट होती हैं यह मानव रक्त में श्वेत रक्त कणिकाएँ नष्ट होती हैं। और इनका जो जीवन काल होता है वह दो से चार दिन इनका कार्यकाल होता है। कोई कोई पाँच दिन तक जी-, जीवित रहती हैं। और इनका जो कार्य होता है वह शरीर में रोग प्रतिरोधक क्षमता में जो है वृद्धि करना इसका काम होता है। और नोट आप लोग ध्यान दीजिएगा, अगर डब्ल्यूबीसी बढ़ जाए तो यह रक्त कैंसर की संभावना प्रबल कर देती है, और अगर कम हो जाती है तो प्रतिरक्षा क्षमता जो है वह क्षीण हो जाती है। तो इससे लाभ भी है, इससे हानि भी है। रुधिराणु, प्लेटलेट, इनका जो निर्माण होता है वह अस्थिमज्जा, प्लीहा, यकृत में इनका निर्माण होता है। और यह जो है नष्ट मानव रक्त में होती है। और इनका जो कार्यकाल होता है वह दो से बारह दिन का कार्यकाल होता है। और इसका जो कार्य होता है वह रक्त का थक्का बनाना इसका कार्य होता है। और रक्त का थक्का बनाने में जो सहायक विटामिन आपको बताया गया जा चुका है वो आपका विटामिन के इसका सहायता करती है। और गुर्दे में एक प्रकार का छनित लगा होता है जिसे नेफ्रॉन कहा जाता है। और नेफ्रॉन जो है ये गुर्दे की संरचना, संरचनात्मक इकाई होती है। तो नेफ्रॉन जो है ये गुर्दे की संरचनात्मक इकाई होती है। मूत्र, मूत्र का जो पीला रंग होता है वो आपका यूरोक्रोम कारण होता है। और इसमें जो गंध होती है वो अमोनिया कारण गंध आती है। मूत्र में जो गंध आती है वो आपकी अमोनिया कारण आती है। बोन, हड्डियाँ जो है ये कैल्शियम और फास्फोरस से बनी होती हैं।
और हड्डियाँ कैल्शियम कार्बोनेट कारण जो है मोटी और मजबूत होती हैं और हड्डियों में ऑसिन नामक प्रोटीन पाया जाता है। शिशु में जो हड्डियों की संख्या होती है वह लगभग दो सत्तर होती है और वयस्क में जो हड्डियों की संख्या होती है आपके दो से छः होती है। ये काफ़ी ओवर रेटेड प्रश्न हो चुका है कि व्यक्ति में जो है हड्डियों की जो संख्या होती है आपके दो से छः होती है। आंवले में जो कसैलापन होता है वो आपका टैनिन कारण होता है। बादाम में कड़वाहट जो होती है वह एमाइलिडिन कारण होती है। पपीते में पीला रंग ये आपके करिजेंथिन कारण होता है और मिर्च में तीखापन आपके कैप्सेसिन कारण होता है। खीरे में कड़वाहट जो आपका कुकुर बिटेन बिटेसिन कारण होता है और लहसुन में गंध का जो कारण होता है वो आपका एलाइसिन कारण होता है। टमाटर में जो लाल रंग होता है वो आपका लाइकोपिन कारण होता है। हल्दी का जो पीला रंग होता है वो आपका कुरकुमिन कारण होता है और गाजर में नारंगी रंग जो होता है वो आपका कैरोटीन कारण होता है। आइए हम लोग कुछ गुणसूत्र को देख लेते हैं। मानव में टोटल छियालीस गुणसूत्र होते हैं और आपके तेईस जोड़ा होता है। इसी प्रकार से कुत्ते में अठहत्तर होता है, मटर में चौदह होता है, आलू में अड़तालीस होता है, खरगोश में आपका चवालीस होता है, गेहूँ में बयालीस होता है और घोड़े में आपका चौंसठ गुणसूत्र पाए जाते हैं। तो मानव में आपका छियालीस होता है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। थोड़ा सा इतिहास की इंपॉर्टेंट कुछ फैक्ट है उनको हम लोग देख लेते हैं। The Indian war of independence अठारह सत्तावन जो पुस्तक लिखी गई है वह वी डी सावरकर ने यह पुस्तक लिखी है और इन्होंने सर्वप्रथम जो है प्रथम स्वतंत्रता संग्राम कहा था अठारह सत्तावन को। लॉर्ड डलहौजी जो कार्यकाल है वो आपका अठारह सौ अड़तालीस से छप्पन तक रहा है और इसने जो है कुख्यात व्यपगत सिद्धांत जिसे राज्य हड़पने नीति के नाम से हम लोग जानते हैं। और सबसे पहले जो हड़प नीति का जो जो शिकार हुआ था आपका सतारा हुआ था अठारह सौ अड़तालीस में। इसके बाद संभलपुर अठारह सौ उनचास में, जैतपुर अठारह सौ उनचास में, बघाट आपका अठारह सौ पचास में, उदयपुर अठारह सौ बावन में, झांसी आपका हुआ था अठारह सौ तिरपन में और इसी प्रकार से नागपुर अठारह सौ चौवन में हुआ था। और यह जो है लॉर्ड डलहौजी ने शुरू की थी। अवध का जो विलय हुआ था वह अठारह सौ छप्पन में और यह जो है अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का कारण हुआ था और इस पे जो है कुशासन का आरोप लगाया था, गया था। कुशासन का आरोप लगा कर जो है अवध का विलय किया गया था। और भारत में जो रेलवे की नींव नींव आपका सोलह अप्रैल अठारह सौ तिरपन में रखी गई थी और यह जो ट्रेन चली पहली वो मुंबई से ठाणे के मध्य चलाई गई थी अठारह सौ तिरपन में। गवर्नर जनरल हार्डी कार्यकाल में जो है प्रथम आंग्ल सिख युद्ध हुआ था अठारह सौ छियालीस में और द्वितीय आंग्ल युद्ध आपका जो युद्ध हुआ था, द्वितीय आंग्ल सिख युद्ध, ये आपका अठारह सौ अड़तालीस से अठारह सौ उनचास के मध्य लड़ा गया था। उनतीस मार्च अठारह सौ सत्तावन को नए कारतूसों के प्रयोग के विरुद्ध में जो है मंगल पांडे ने सुअर और गाय की चर्बी के जो प्रयोग हुआ था उसी में विरोध किया गया था, सभी विरोध किए थे। और मंगल पांडे जी जो थे ये आपके चौंतीसवीं बंगाल नेटिव इन्फेंट्री के जो है एक सैनिक थे, चौंतीसवीं बंगाल नेटिव इन्फेंट्री के। और इन्हें जो है आठ अप्रैल उन्नीस सौ सत्तावन को जो है मंगल पांडे जी को फांसी दे दी गई थी।
कहाँ कहाँ से किसने विरोध किया था, जिसने लीडरशिप किया था, उसको हम लोग देख लेते हैं। दिल्ली में जो है जनरल बख्त खान ने जो है नेतृत्व किया था अठारह सौ सत्तावन का। इसी प्रकार से झांसी से रानी लक्ष्मीबाई, इलाहाबाद से लियाकत अली, ग्वालियर से तात्या टोपे, गोरखपुर से गजाधर सिंह, कानपुर से नाना साहब, लखनऊ से बेगम हजरत महल, बरेली से बहादुर खां, खान बहादुर, इसी प्रकार से बिहार से कुंवर सिंह और फैजाबाद से मौलवी अहमदुल्ला, यह जो सभी ने नेतृत्व किया था। यहाँ से प्रश्न आपकी परीक्षा में एक प्रश्न देखने को जरूर मिलेगा, तो आप लोग इसको जरूर ध्यान दीजिएगा। भारत में संविधान सभा के गठन का जो सबसे पहले विचार आया था, जिन्होंने विचार दिया था, वह एम एन रॉय थे और इन्होंने अपना जो विचार रखा था वह वर्ष 1934 में इन्होंने अपना विचार रखा था कि भारत में जो है एक संविधान सभा होनी चाहिए। भारत के संविधान ने अपने अधिकांश प्रावधानों को जो है विश्व के कई देशों के संविधानों से लिया है और साथ में जो है भारत सरकार अधिनियम 1935 के प्रावधानों से लिया है। वर्ष 1938 में पंडित जवाहरलाल नेहरू ने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की ओर से घोषणा की थी कि स्वतंत्र भारत की संविधान सभा के जो सदस्य होंगे वह वयस्क मताधिकार के आधार पर जो है चुने जाएंगे, निर्वाचित होंगे और इसमें जो है कोई बाहरी हस्तक्षेप नहीं होगा। तो प्रश्न आपकी परीक्षा में सीधे पूछा जाएगा कि स्वतंत्र भारत के संविधान सभा के जो सदस्य होंगे वह किसके आधार पर चुने गए थे, तो वह आपके वयस्क मताधिकार के आधार पर जो है चुने गए थे। कैबिनेट मिशन योजना के अंतर्गत जो योजना आई थी भारत, बैक सारी गलत सारे लिखा है को टाइम लगेगा, अब टाइम लगेगा। भारत में संविधान सभा के गठन का विचार सबसे पहले एम एन राय द्वारा वर्ष 1934 में रखा गया था कि भारत में जो है एक संविधान सभा होनी चाहिए और यह विचार सबसे पहले एम एन रॉय ने वर्ष 1934 में रखा था। भारत के संविधान ने अपने अधिकांश प्रावधानों को विश्व के कई देशों के संविधानों और साथ में जो है भारत सरकार अधिनियम 1935 के प्रावधानों से लिया है।
वर्ष 1938 में पंडित जवाहरलाल नेहरू ने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की ओर से घोषणा की थी कि स्वतंत्र भारत का संविधान वयस्क मताधिकार के आधार पर निर्वाचित संविधान सभा द्वारा तैयार किया जाएगा और इसमें कोई बाहरी हस्तक्षेप नहीं होगा। तो प्रश्न आपकी परीक्षा में सीधे पूछेगा कि स्वतंत्र भारत का संविधान जो तैयार किया गया है उसके जो सदस्य चुने जाएँगे वो किसके आधार पर चुने गए थे? तो वह आपके वयस्क मताधिकार के आधार पर जो है चुने गए थे। कैबिनेट मिशन योजना का जो गठन किया गया था वह नवंबर 1946 में इसका गठन किया गया था और इसमें तीन सदस्य थे और यह आपकी परीक्षा के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है और कई बार यहाँ से प्रश्न पूछा भी गया था। इसमें तीन सदस्य थे, एक आपके लॉर्ड पैथिक लॉरेंस थे, दूसरे सर स्टेफर्ड क्रिप्स थे और तीसरे आपके ए वी अलेक्जेंडर। तो यह तीन सदस्य थे कैबिनेट मिशन में। भारत संविधान में कई बड़े परिवर्तन होने के कारण बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर को जो है मिनी कॉन्स्टिट्यूशन कहा जाता है। तो मिनी कॉन्स्टिट्यूशन कहा जाता है बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर को। 9 दिसंबर 1946 को संविधान सभा ने अपनी पहली बैठक आयोजित की गई थी, आयोजित की थी और इसमें मुस्लिम लीग ने जो है इस बैठक का बहिष्कार किया था और साथ में जो है अलग पाकिस्तान की मांग भी उन्होंने रखी थी। राजेंद्र प्रसाद को जो है भारतीय संविधान सभा के अध्यक्ष बनाया गया था और इससे पूर्व जो है सच्चिदानंद सिन्हा को संविधान सभा का अस्थायी अध्यक्ष चुना गया था। तो अगर प्रश्न पूछता आपकी परीक्षा में संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष कौन थे, तो आपके राजेंद्र प्रसाद जी थे। अगर अस्थायी पूछता है तो आपके सच्चिदानंद सिन्हा जी थे। और पहली बैठक जो आयोजित की गई थी संविधान सभा की, वह 9 दिसंबर 1946 को आयोजित की गई थी। संविधान सभा में दो उपाध्यक्ष थे, एक आपके एस सी मुखर्जी जी थे, दूसरे आपके वी टी कृष्णमाचारी थे। दो उपाध्यक्ष थे संविधान सभा में। 13 दिसंबर 1946 को जवाहरलाल नेहरू ने उद्देश्य प्रस्ताव जो है वह पेश किया था। संविधान सभा में जो है उद्देश्य प्रस्ताव जवाहरलाल नेहरू ने 13 दिसंबर 1946 को पेश किया था। आप लोग ये डेट जरूर याद कर लीजिएगा, डायरेक्ट वह डेट ही पूछता है। जवाहरलाल नेहरू उद्देश्य प्रस्ताव को संविधान सभा में 13 दिसंबर 1946 को पेश किए थे। संविधान सभा द्वारा कब कौन सी चीज़ें जो है अपनाया गया था उसको हम लोग देख लेते हैं। कई बार परीक्षा में पूछा भी जाता है। राष्ट्रीय ध्वज को 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को जो है अपनाया गया था। राष्ट्र राष्ट्रीय गान को 24 जनवरी 1950 को अंगीकार किया गया था। राष्ट्रीय गीत को 24 जनवरी 1950 को अंगीकार किया गया था।
प्रारूप समिति में जैसा कि हम लोग जानते हैं टोटल सात सदस्य थे और जिसमें डॉक्टर भी भीमराव अंबेडकर जी जो, जो थे यह इसके अध्यक्ष थे। अन्य जो सदस्य थे उनको हम लोग देख लेते हैं। एन गोपाल स्वामी अयंगर, अल्लादी कृष्णम स्वामी अयंगर, अय्यर आपके डॉक्टर के एम मुंशी, सैयद मोहम्मद सादुल्ला, एन माधवराव, जिन्होंने जो है बी एल मित्र की जो है बी एल मित्र की जगह ली थी और उन्होंने जो है खराब स्वास्थ्य के कारण जो है इस्तीफा दे दिया था। और एक आपके टी टी कृष्णमाचारी थे जिन्होंने डी पी खेतान की जगह ली थी क्योंकि उनकी मृत्यु जो है 1948 में हो गई थी। तो इस प्रकार जो है प्रारूप समिति के सदस्य थे और इसके जो अध्यक्ष चुने गए थे वो भीमराव अंबेडकर जी थे। 2 सितंबर 1946 को अंतरिम सरकार गठन किया गया था और इसमें जो है मुस्लिम लीग के सदस्य जो है शामिल नहीं हुए थे। हालाँकि उनके शामिल न होने के लिए जो है विकल्प खुला रखा गया था और अंततः जो है 26 अक्टूबर 1946 को जब सरकार का पुनर्गठन किया गया था तो मुस्लिम लीग के पाँच प्रतिनिधियों को जो है कैबिनेट में शामिल किया गया था। कई बार प्रश्न आपकी परीक्षा में डायरेक्ट यहाँ से पूछता है कि कौन सा केस जो है कब हुआ था। तो मिनर्वा मिल्स केस जो है आपका 1980 में हुआ था और इसमें जो है सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि भारतीय संविधान की नींव मौलिक अधिकारों और नीति के निर्देशक सिद्धांतों के संतुलन पर रखी गई है। संविधान में कहीं भी जो है संघ शब्द का प्रयोग नहीं किया गया है। इसके स्थान पर जो है हमारे संविधान में अनुच्छेद एक में जो कहा गया है कि भारत जो है यह राज्यों का संघ है। आर्टिकल एक में जो भारत के बारे में बताया गया है कि भारत जो है यह राज्यों का एक संघ है और हमारे संविधान में कहीं पर जो है संघ शब्द का प्रयोग नहीं किया गया है, बल्कि इसको जो है परिभाषित किया गया है। संविधान के भाग एक के अंतर्गत जो है आर्टिकल एक से लेकर चार तक संघ और इसके क्षेत्रों की चर्चा की गई है। कुछ इंपॉर्टेंट आर्टिकल हैं उनको हम लोग देख लेते हैं, जिनमें आपका अनुच्छेद 21 ए है, प्रारंभिक शिक्षा का अधिकार। इसे जो है छियासीवें संविधान संशोधन जो 2002 में हुआ था इसके तहत जो है इसे इंक्लूड किया गया है और इस संविधान संशोधन के तहत जो है प्रारंभिक शिक्षा को मौलिक अधिकार बना दिया गया है और इसके तहत राज्य जो है छः से लेकर चौदह वर्ष की आयु के सभी बच्चों को राज्य द्वारा निर्धारित तरीके से मुफ्त और अनिवार्य शिक्षा जो है प्रदान करेगा। तो यह आयु आप लोग विशेष ध्यान दीजिएगा, प्रश्न यहाँ से भी पूछा सकता है कितने वर्ष से कितने वर्ष तक जो है मुफ्त और अनिवार्य शिक्षा की व्यवस्था करेगा राज्य, और इसे जो है आर्टिकल 21 ए के तहत जो है परिभाषित किया गया है।
आर्टिकल 40 जो है यह ग्राम पंचायतों गठन संबंधित है। आर्टिकल 280 आपका वित्त आयोग संबंधित है। आर्टिकल 312 अखिल भारतीय सेवाएँ। राज्यपाल की नियुक्ति संबंधित प्रावधान आपके आर्टिकल 155 में है। आर्टिकल तीन सौ बावन में आपातकालीन घोषणा की गई है। जैसा कि हम लोग जानते हैं, हमारे संविधान में तीन प्रकार के आपातकाल की चर्चा की गई है। वित्तीय आपातकाल, एक आपका राष्ट्रपति शासन जिसे हम लोग जानते हैं, तीसरा आपका राष्ट्रीय आपातकाल। आर्टिकल तीन सौ छप्पन में राष्ट्रपति शासन के संदर्भ में बताया गया है और आर्टिकल 360 में आपका वित्तीय आपातकाल के बारे में बताया गया है। बयानवेवें संविधान संशोधन जो 2003 में हुआ था, इसमें आठवीं अनुसूची में बोडो, डोंगरी, मैथिली और संथाली भाषा को जो है जोड़ा गया है। भारतीय संविधान के आठवीं अनुसूची में जो है भाषाओं का प्रावधान किया गया है और हमारे संविधान में टोटल 22 भाषाओं को जो है मान्यता दी गई है। आर्टिकल उन्यासी के अनुसार जो है संघ के लिए एक संसद होगी और संसद में राष्ट्रपति होंगे और दो सदन होते हैं, जैसा कि हम लोग जानते हैं, राज्यसभा होती है, दूसरी आपका लोकसभा होती है। संसद के तहत जो है राष्ट्रपति, लोकसभा और आपके राज्यसभा तीनों जो है सम्मिलित होते हैं। संसद के प्रत्येक प्रत्येक सदन को राष्ट्रपति जो है समय समय पर समन जारी करता है और संसद के सत्रों के बीच जो अधिकतम अंतराल होना चाहिए वह छः माह से अधिक नहीं होना चाहिए। यह परीक्षा में आपके कई बार पूछा गया है। दो सत्रों के बीच अधिकतम जो अंतराल होना चाहिए वह छः माह से अधिक का नहीं होना चाहिए। और संसद जो है, संसद में सामान्यतः जो है तीन सत्र आयोजित होते हैं। एक आपका बजट सत्र जो फरवरी से मई तक होता है, दूसरा आपका मानसून सत्र जो जुलाई से सितंबर होता है और तीसरा आपका शीतकालीन सत्र होता है जो नवंबर से दिसंबर तक होता है। तो इस प्रकार सामान्यतः जो है वर्ष में तीन सत्र होते हैं। लोकसभा में अधिकतम जो संख्या निर्धारित की गई है वह पाँच सौ बावन निर्धारित की गई है, जिनमें 530 जो है राज्यों के राज्यों से जो प्रतिनिधि चुने जाते हैं और 20 आपके केंद्र शासित प्रदेशों के प्रतिनिधि चुने जाते हैं। प्रोटेम स्पीकर आम चुनाव के बाद नवनिर्वाचित लोकसभा सदस्यों को शपथ दिलवाते हैं और नवनिर्वाचित सदन में लोकसभा अध्यक्ष के चुनाव से पहले लोकसभा के सामान्यतः सबसे वरिष्ठ सदस्य को जो है प्रोटेम स्पीकर के रूप में चुना जाता है। तो आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि जो 2019 में प्रोटेम स्पीकर किसे चुना गया था, इसका उत्तर आप लोग कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। इकसठवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ नवासी के द्वारा जन प्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन में संशोधित कर जो है मताधिकार की जो आयु है वह 21 वर्ष घटाकर 18 वर्ष कर दी गई है और यह संशोधन 28 मार्च उन्नीस सौ नवासी से प्रभावित प्रभावी जो है हुआ था।
पहले जो आयु थी मताधिकार की वह इक्कीस वर्ष थी और इसे जो है अट्ठारह वर्ष कर दी गई थी। और इस समय जो प्रधानमंत्री थे वह राजीव गांधी जी थे। 1946 में जो अंतरिम सरकार थी उसमें जो प्रमुख सदस्य थे और उन्हें कौन कौन सा विभाग दिया गया था उनको हम लोग देख लेते हैं। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी थे, इन्हें खाद्य और कृषि मंत्रालय दिया गया था। डॉक्टर जॉन मथाई, इन्हें उद्योग और आपूर्ति मंत्रालय दिया गया था। बल सरदार बलदेव सिंह थे, ये आपके रक्षा मंत्री थे। शिक्षा एवं कला जो है सी राजगोपालाचारी जी को दिया गया था। और विधि जो दिया गया था, विधि मंत्री जो थे वह जोगिंदर नाथ मंडल थे। इसके पश्चात स्वतंत्र भारत का जो पहला कैब, जो कैबिनेट बना था उन्नीस सैंतालीस में, उसके हम लोग प्रमुख सदस्यों को देख लेते हैं। वित्त मंत्री उस टाइम थे आर के षणमुखम शेट्टी थे, षणमुखम शेट्टी थे। यह जो है वित्त मंत्री थे और इन्होंने जो है स्वतंत्र भारत का पहला जो है बजट पेश किया था। और डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जो है यह कानून मंत्री थे। सरदार बलदेव सिंह यह रक्षा मंत्री थे और स्वास्थ्य मंत्री उस टाइम जो है राजकुमारी अमृत कौर थी। यह सभी जो है स्वतंत्र भारत के पहला जो मंत्रिमंडल बना गया था उसके सदस्य थे और उनके जो है विभाग थे। अब हम लोग देख लेते हैं भारतीय संविधान में जो है किस देश से क्या क्या लिया गया है। मौलिक अधिकार जो है ये आपके अमेरिकी संविधान से लिया गया है। द्विसदनात्मक जो व्यवस्था भारत में है वह आपके ब्रिटिश संविधान से ली गई है। मौलिक कर्तव्य यह रूसी संविधान से लिया गया है। ऑस्ट्रेलियाई संविधान से समवर्ती सूची और संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक, इसका जो प्रावधान है वह ऑस्ट्रेलियाई संविधान से लिया गया है। संयुक्त बैठक जो है यह राष्ट्रपति बुलाता है, राष्ट्रपति जो बुलाता है और इसकी जो अध्यक्षता है वह लोकसभा अध्यक्ष करता है, लोकसभा अध्यक्ष करता है। और इसका जो वर्णन है यह आर्टिकल 108 के तहत जो है इसका वर्णन किया गया है। दक्षिण अफ्रीका के संविधान से जो है राज्यसभा के सदस्यों का चुनाव का प्रावधान लिया गया है। और जर्मनी का जो बीमर संविधान है वहाँ से आपातकाल के दौरान मौलिक अधिकारों का निलंबन का जो है प्रावधान लिया गया है। और आयरिश संविधान से राज्य के नीति निदेशक तत्व से तत्व जो है यह लिया गया है। इस प्रकार जो है भारतीय संविधान में किस देश से कौन कौन सी चीज़ें ली गई हैं वह हम लोग कवर कर लिए हैं। केशवानंद भारती जो केस हुआ था बनाम केरल राज्य, यह आपका 1973 में हुआ था। और इस मामले में सर्वोच्च न्यायालय ने गोलकनाथ के अपने फैसले को खारिज कर दिया और घोषणा की थी कि संसद संविधान के किसी भी हिस्से में संशोधन कर सकती है, लेकिन वह संविधान के मूल ढांचे में मूल ढांचे को जो है बदल नहीं सकती है। तो यह आपका केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य जो 1973 में यह केस हुआ था उसमें कहा था।
और इसके पश्चात जो संपत्ति का जो अधिकार है वह मौलिक अधिकारों की सूची से हटा दिया गया था और यह पहले अनुच्छेद इकतीस के तहत था और इसे वर्तमान में जो है एक कानूनी अधिकार बना दिया गया है तीस ए के तहत। मूल रूप से जो है भारत के संविधान में, संविधान के भाग तीन में सात मौलिक अधिकारों को शामिल किया गया था। बाद में जो है चवालीसवां संविधान संशोधन जो संशोधन जो 1978 में हुआ था, इसमें जो है संपत्ति के अधिकार को हटा दिया गया और यह एक कानूनी अधिकार बना दिया गया तीन सौ एक के तहत। और भारत के संविधान के भाग तीन को जो है भारत का मैग्ना कार्टा भी कहा जाता है और इस भाग में एक लंबी एवं विस्तृत सूची है और यह न्यायोचित है। मूल अधिकारों को जो है इसमें उल्लेख किया गया है। संविधान के भाग तीन जो आर्टिकल बारह से लेकर पैंतीस तक है, इसके तहत जो है प्रत्येक नागरिक को छह मौलिक अधिकार प्रदान किया गया है। आइए हम लोग वे सभी छह मौलिक अधिकार को देख लेते हैं। इनमें आपका समानता का अधिकार है, ये आर्टिकल चौदह से अट्ठारह के मध्य है। दूसरा आपका स्वतंत्रता का अधिकार आर्टिकल उन्नीस से बाईस है। तीसरा आपका शोषण के खिलाफ अधिकार है, यह आर्टिकल तेईस चौबीस है। धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार यह आर्टिकल पच्चीस से अट्ठाईस के मध्य है। सांस्कृतिक और शैक्षिक अधिकार आर्टिकल उनतीस और तीस के मध्य है। और संवैधानिक उपचारों का अधिकार जो है ये आपके आर्टिकल बत्तीस के तहत है। तो इस प्रकार जो है भारत के संविधान में टोटल जो है प्रत्येक नागरिक को छह मौलिक अधिकार प्रदान किया गया है। चवालीसवें संशोधन जो आर्टिकल सॉरी चवालीसवें संविधान संशोधन जो 1978 में हुआ था, इसके तहत जो है राष्ट्रीय आपातकाल के दौरान जो है आर्टिकल 19 और आर्टिकल 21 द्वारा गारंटीकृत मौलिक अधिकारों को जो है निलंबन नहीं किया सकता है। तो यह सिर्फ दो अनुच्छेद हैं जिनका राष्ट्रीय आपातकाल के दौरान जो है निलंबन नहीं किया सकता है। स्वतंत्रता के पश्चात नए राज्यों के निर्माण के लिए 1973 में फजल अली की अध्यक्षता में राज्य पुनर्गठन आयोग का जो है गठन किया गया था और इसमें जो है तीन सदस्य थे टोटल, एक आपके फजल अली जो चेयरमैन थे, दो अन्य जो सदस्य थे वह के एम पणिकर थे और दूसरे आपके हृदयनाथ कुंजरू थे। तो इस प्रकार जो है 1973 में राज्य पुनर्गठन का आयोग का जो है गठन किया गया था और इसमें फजल अली जो है आपके चेयरमैन होते हैं, अन्य सदस्य में पणिकर और हृदयनाथ कुंजरू थे। आर्टिक अक्टूबर उन्नीस सौ तिरपन में भारत सरकार को भाषा के आधार पर जो बनने वाला जो पहला राज्य बना था वह तेलुगु भाषा क्षेत्रों को पृथक कर जो है आंध्र प्रदेश का गठन किया गया था। तो पहला जो राज्य बना था 1973 में वह आंध्र प्रदेश बना था तेलुगु भाषा के क्षेत्र के आधार पर। और बाद में जो है वर्ष 1956 में राज्य पुनर्गठन अधिनियम द्वारा चौदह राज्यों की स्थापना की गई थी और साथ में जो है छः केंद्र शासित प्रदेश की स्थापना की गई थी। तो ये इफेक्ट काफ़ी इंपॉर्टेंट है। टोटल जो है चौदह राज्य और छः केंद्र शासित प्रदेश बनाए गए थे वर्ष 1956 में राज्य पुनर्गठन अधिनियम द्वारा। भारत के संविधान में टोटल तीन सूचियों का वर्णन किया गया है। एक आपकी संघ सूची है, दूसरी समवर्ती सूची और तीसरी आपकी राज्य सूची है। आइए हम लोग कुछ विषय देख लेते हैं। संघ सूची के अंतर्गत कौन कौन से विषय हैं? संघ सूची में रक्षा, रेलवे, पोस्ट, टेलीग्राफ, आयकर, कस्टम ड्यूटी, बैंकिंग, बीमा, ये सभी जो है संघ सूची के अंतर्गत आते हैं। समवर्ती सूची में शिक्षा है, विद्युत है, वन है, ये सभी आपके समवर्ती सूची के अंतर्गत आते हैं। राज्य सूची में वाणिज्य, पुलिस, कृषि और सिंचाई और लोक स्वास्थ्य, ये सभी जो है आपके राज्य सूची के अंतर्गत आते हैं। भारत में सर्वप्रथम नगर निगम वर्ष सोलह सौ सतासी अठासी में मद्रास में स्थापित किया गया था और राजस्थान देश का पहला राज्य था जहां पर पंचायती राज की स्थापना की गई थी और इसका जो उद्घाटन है वह 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को राजस्थान के नागौर जिले में उस समय जो प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू जी थे उन्होंने इसका उद्घाटन किया गया, उद्घाटन किया था। तो पंचायती राज की जो स्थापना है वह 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को राजस्थान के नागौर जिले में की गई थी और इसका जो उद्घाटन है वो प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू जी ने की थी। वर्तमान संविधान में हमारे कुल 25 भाग हैं, 22 भाषाओं को मान्यता दी गई है और 22 अनुसूचियां हैं। तो टोटल हमारे संविधान में वर्तमान में 25 भाग, 22 भाषाओं को मान्यता दी गई है और साथ में जो है 12 अनुसूचियां हमारे संविधान में वर्तमान में हैं। कुछ विशेष अनुसूची उनको हम लोग देख लेते हैं। ग्यारहवीं अनुसूची जो थे ये आपकी पंचायतों की शक्तियों, अधिकार और जिम्मेदारियों को जो है निर्दिष्ट करती है और इसमें टोटल उनतीस मामले हैं। इस अनुसूची को उन्नीस सौ बहत्तर के उन्नीस सौ बयानवे के तिहत्तरवें संविधान संशोधन द्वारा जो है इसे जोड़ा गया था। ग्यारहवीं अनुसूची को वर्ष उन्नीस सौ बयानवे के तिहत्तरवें संविधान संशोधन हुआ था उसके द्वारा इसे जोड़ा गया था। अगली आपकी बारहवीं अनुसूची है। यह नगर पालिकाओं की शक्तियों, अधिकारों और जिम्मेदारियों को निर्दिष्ट करती है और इसमें टोटल 18 मामले आते हैं और इसे उन्नीस सौ बयानवे के चौहत्तरवें संविधान संशोधन द्वारा जो है इसे जोड़ा गया था। दसवीं अनुसूची को जो है वर्ष उन्नीस सौ पचासी के बावनवें संविधान संशोधन द्वारा जोड़ा गया था और जिसे जो है दल दल बदल विरोधी कानून के नाम से भी जाना जाता है।
तो इस प्रकार जो है ग्यारहवीं उन्नीस सौ बयानवे में, बारहवीं आपके यह भी आपका उन्नीस सौ बयानवे में, दसवीं आपकी उन्नीस सौ पचासी में जोड़ा गया था। वर्तमान में भारत के कुल छह राज्यों में जो है दो सदन की व्यवस्था है, अर्थात वहाँ पर विधानसभा और विधान परिषद दोनों है। वह कौन से राज्य उनको हम लोग देख लेते हैं। एक आपका आंध्र प्रदेश है, दूसरा तेलंगाना, तीसरा उत्तर प्रदेश, चौथा बिहार, पांचवा महाराष्ट्र और छठवां आपका कर्नाटक है। इन छह राज्यों में जो है विधानसभा और विधान परिषद है। वर्तमान में भारत कुल जो है उच्च न्यायालय की जो संख्या आपकी पच्चीस है। गुवाहाटी उच्च न्यायालय की जो स्थापना है वर्ष उन्नीस सौ अड़तालीस की गई थी। इसके अंतर्गत जो न्याय क्षेत्र है वह असम आता है, नागालैंड है, मिजोरम है, अरुणाचल प्रदेश। इन सभी चारों राज्यों का जो है न्याय क्षेत्र जो है वह गुवाहाटी उच्च न्यायालय के अंतर्गत आता है। गोवा जो है पुर्तगालियों कब्जे से वर्ष उन्नीस सौ इकसठ में जो है मुक्त हुआ था। और जीएसटी अधिनियम जो आपका आया है वह एक सौ एक सौ एक में संविधान संशोधन जो 2016 में हुआ था उसके तहत आया था प्रावधान। जीएसटी अधिनियम आपका 101 है। भारतीय गणतंत्र की स्थापना के समय जो पहला बजट जारी किया गया था वह 28 फरवरी 1950 को जॉन मथाई ने पेश किया था। इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया का 1955 में भारतीय स्टेट बैंक के रूप में राष्ट्रीयकरण किया गया था। तो भारतीय स्टेट बैंक के रूप में जो राष्ट्रीयकरण किया गया था वह वर्ष, वर्ष आपका 1955 में किया गया था। नाबार्ड की जो स्थापना की गई है वो 12 जुलाई उन्नीस सौ बयासी में इसकी स्थापना की गई थी और यह बी शिवरामन समिति की सिफारिश पर इसकी स्थापना की गई है और इसका जो वर्तमान मुख्यालय वर्तमान में जो है इसका मुख्यालय आपका मुंबई में है। इसका फुल फॉर्म कई बार पूछा गया है, national bank bank for agriculture and rural development इसका फुल फॉर्म है। और वर्तमान जो इसके जो चेयरमैन है वह है के वी साजी, इसके जो है वर्तमान चेयरमैन है नाबार्ड के। चौदह बैंकों को जो राष्ट्रीयकरण किया गया था वह 19 जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर को किया गया था और उस समय जो है भारत के प्रधानमंत्री थी वह आपकी इंदिरा गांधी जी थी। और इसके बाद दूसरी बार जो राष्ट्रीयकरण किया गया था वह आपका 1980 में, उस टाइम टोटल छः बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया था। प्रमुख क्रांति और भारत में जो है उस क्रांति के जनक कौन थे उनको हम लोग देख लेते हैं। पीली क्रांति के जनक सैम पित्रो पित्रोदा को माना जाता है। श्वेत क्रांति के जनक वर्गीज कुरियन को माना जाता है। स्वर्ण क्रांति के जनक निरपक टुटेजो को माना जाता है और लाल क्रांति के जनक विशाल तिवारी को माना जाता है। तो इस प्रकार जो है प्रमुख क्रांति और भारत में जो है उसके जनक को हम लोग कवर कर लिए हैं। तृतीय पंचवर्षीय योजना के दौरान उन्नीस में सोवियत संघ के सहयोग से Bokaro iron and steel company की स्थापना की गई थी और इसके अलावा राउरकेला स्टील प्लांट की जो स्थापना है वह जर्मनी के सहयोग से की गई थी और यह आपके उड़ीसा में है।
राउरकेला। भिलाई स्टील प्लांट यह रूस की मदद से यह आपके छत्तीसगढ़ में है। और Durgapur steel plant United Kingdom की मदद से ये आपके पश्चिम बंगाल में है। इसकी स्थापना की गई थी। कहाँ पर स्थित है, किस देश के सहयोग से है, यह फैक्ट आप लोग नोट कर लीजिएगा। भारत ने 18 मई 1974 को राजस्थान के पोखरण में पहला भूमिगत परीक्षण किया था और इसका जो नाम है वह है स्माइलिंग बुद्धा रखा गया था। जैसा कि हम लोग जानते हैं, भगवान बुद्ध हिंसा के हमेशा अहिंसा की बात किए हैं, हिंसा के नहीं अहिंसा की बात किए हैं। और जो पहला भारत ने परीक्षण किया था परमाणु का, उनका नाम ही जो है स्माइलिंग बुद्धा रखा गया था, जो एक प्रकार से कह सकते हैं आप लोग अनुचित है। पांचवी पंचवर्षीय योजना के दौरान 1975 में बीस सूत्री कार्यक्रम की शुरुआत की गई थी। राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम 2005 में आया था और जिसे हम लोग नरेगा के नाम जानते हैं पहले, और बाद में जो इसका नामकरण है वर्ष 2009 में महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम, अर्थात जिसे शॉर्ट रूप में हम लोग मनरेगा से नाम जानते हैं, तो इसका जो नामकरण है वह 2009 में इसे मनरेगा किया गया था। और इसके तहत जो है एक साल में 100 दिन का रोजगार दिया जाता है ग्रामीण क्षेत्रों में। आइए अगले फैक्ट को हम लोग देखते हैं। 1 जनवरी 2015 को योजना आयोग को ख़त्म करके जो है नीति आयोग की स्थापना की गई है। नीति आयोग के जो वर्तमान चेयरमैन हैं वो आपके मोदी जी हैं। नीति आयोग के जो चेयरमैन होते हैं वह प्रधानमंत्री हैं, तो इस पद पर इस टाइम मोदी जी हैं। और उपाध्यक्ष जो हैं नीति आयोग के वो डॉक्टर सुमन के बेरी हैं। और इसके जो सीईओ हैं आपके बी वी आर सुब्रमण्यम जो है ये नीति आयोग के सीईओ हैं। असम वस्तु एवं सेवा कर, जिसे हम लोग जीएसटी के नाम जानते हैं, इसे लागू करने वाला पहला देश बना था। और भारत सरकार द्वारा 1 जुलाई 2017 को पूरे देश में वस्तु एवं सेवा कर जो है लागू किया गया था। 1 जनवरी 2017 को जो है जीएसटी लागू की गई थी पूरे भारत में। और सबसे पहला जो राज्य बना था वो आपका असम बना था। 2022 में जो रिपोर्ट जारी की गई थी मानव विकास सूचकांक रैंकिंग, और इसमें जो है भारत की जो रैंकिंग वो आपकी 131वें स्थान पर है भारत, जो काफ़ी ख़राब है। भारत में पहली बार विमुद्रीकरण जो है वह वर्ष 1946 में किया गया था, दूसरी बार उन्नीस सौ उन्नीस सौ अठहत्तर में, और तीसरी बार आप लोग जानते ही हैं 8 नवंबर 2016 को जो मोदी जी ने किया था। पहली बार विमुद्रीकरण 1946 में स्वतंत्रता से पहले, दूसरी बार आपका 1978 में और तीसरी बार 8 नवंबर 2016 को। उन्नीस सौ उनचास में पहली बार भारतीय रुपए का अवमूल्यन किया गया था और अब तक टोटल जो है तीन बार किया गया है भारतीय रुपए का अवमूल्यन। पहली बार उन्नीस सौ उनचास में, दूसरी बार उन्नीस सौ छाछठ में और तीसरी बार आपका उन्नीस सौ इक्यानवे में भारतीय भारतीय रुपए का जो है अवमूल्यन किया गया था। भारत में आर्थिक उदारीकरण को जो है वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे में अपनाई गई थी। जो नीति है उदारीकरण की वो वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे में अपनाई गई थी। भारत की उदारीकरण नीति के क्षेत्र में जो है जो काफ़ी योगदान रहा है वह मनमोहन सिंह जी का रहा और वह जो है उस समय केंद्र सरकार के वित्त मंत्री थे। आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि उस समय प्रधानमंत्री आरबीआई भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना जो है यह रॉयल कमीशन की सिफारिश पर की गई थी 1 अप्रैल 1935 को और बाद में जो है 1 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को इसका राष्ट्रीयकरण किया गया था। आरबीआई जो राष्ट्रीयकरण है वह 1 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को किया गया था। आरबीआई जो पहले गवर्नर बने थे वह सर ओसबोर्न स्मिथ बने थे और पहले भारतीय गवर्नर जो बने थे बने थे वह सी डी देशमुख बने थे। आरबीआई के पहले जो भारतीय गवर्नर हैं वह सी डी देशमुख बने थे। वर्तमान जो गवर्नर हैं वह शक्तिकांत कांत जी हैं। शक्तिकांत दास जो है यह आरबीआई के पच्चीसवें गवर्नर हैं। वर्तमान में रेपो रेट जो भारत में है आरबीआई द्वारा जारी किया जाता है ये आपका साढ़े छः परसेंट है और रिवर्स रेपो रेट आपका तीन दशमलव तीन पाँच परसेंट है। इस प्रकार जो है हम लोग सामान्य अध्ययन के जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट थे उनको हम लोग कवर कर लिए हैं। आप लोग इस वीडियो को एक बार दो या दो बार जो है स्पीड बढ़ा कर देख लीजिएगा, जरूर देख लीजिएगा और परीक्षा में आपके प्रश्न यहाँ से अक्सर देखने को मिलेंगे। वीडियो को पूरा देखें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।